हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज के लेक्चर में मैं आप लोगों को Interest Rate Risk Management, जिसे हम IRRM भी बोलते हैं, इस चैप्टर के सारे कंसेप्ट्स डिटेल में रिवाइज करवाने वाला हूं। देखिए, इस चैप्टर को अपन ने रेगुलर क्लास में टोटल फाइव पार्ट्स में कवर किया था, जिसमें अराउंड इलेवन टॉपिक्स पढ़े थे। तो सारे कंसेप्ट्स करके हमने सारे क्वेश्चंस भी पूरे डिटेल में सॉल्व किए हुए हैं, जिसमें आपको कोई दिक्कत आई भी नहीं होगी। बहुत ही आसान सा ये चैप्टर है। तो आज अपन इसके सारे कंसेप्ट वापस से एक बार डिटेल में रिवाइज कर लेते हैं, तो आपको इस पर पूरा एग्जाम के लिए प्रिपरेशन आराम से हो जाएगी और कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। देखिए, इस चैप्टर को जब मैंने आपको पढ़ाया था तब भी एक बात बताई थी, वही बात यहाँ पे भी वापस से बता रहा हूँ कि ये जो चैप्टर है अपने आप में कोई सेपरेट एग्जिस्टेंस नहीं रखता है। ये जो चैप्टर है ये डेरिवेटिव चैप्टर का ही एक्सटेंशन है। डेरिवेटिव जो चैप्टर ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं उसी का एक्सटेंशन है, उसी के आगे का पार्ट है। इस चैप्टर के अंदर सारे लॉजिक, सारे कंसेप्ट वही लगेंगे जो डेरिवेटिव चैप्टर में मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूं। कोई नए कंसेप्ट या नए लॉजिक्स नहीं है, बस उनका इंटरप्रिटेशन अलग पॉइंट ऑफ व्यू से होगा, लेकिन कंसेप्ट या लॉजिक्स वही लगेंगे, ditto same as it is. तो क्लास में भी यही बोला था कि डेरिवेटिव्स के अंदर मैंने आपको डिटेल में लॉजिक कंसेप्ट समझाए हुए हैं, उनकी एप्लीकेबिलिटी यहाँ पर लगाएंगे। तो यहाँ पे अपन ज़्यादा डिटेल में उनकी बात नहीं करने वाले हैं। वैसे भी ये तो रिविजन वीडियो है, तो इसके अंदर तो वैसे भी अपन ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते, फिर भी मैं पूरी कोशिश करता हूँ सारे कंसेप्ट बताने की। लेकिन इस चैप्टर के अंदर तो सारा derivatives as it is apply होगा, तो जिसने भी डेरिवेटिव्स को नहीं पढ़ा या रिवाइज नहीं किया है तो पहले वो रिवाइज करके बैठना, क्योंकि इस चैप्टर में कुछ भी नया नहीं है। ये डेरिवेटिव चैप्टर का ही आगे का पार्ट है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मूवीज मार्केट में जब आप देखते हो तो पार्ट्स में आती है ना, जैसे के जी एफ वन, के जी एफ टू, तो अगर आप किसी मूवी का सेकंड पार्ट देखते हो तो पूरी क्लैरिटी आपको नहीं आती है। सेम ऐसा ही इस चैप्टर के साथ है, कोई नया चैप्टर अपने आप में एग्जिस्टेंस में नहीं है, डेरिवेटिव्स का ही आगे का पार्ट है। तो डेरिवेटिव्स को समझ लीजिए किसी मूवी का पार्ट वन है तो IRRM उस मूवी का सेकंड पार्ट है। तो इस पार्ट को समझने से पहले डेरिवेटिव समझ में आना चाहिए, तो डेरिवेटिव्स को अच्छे से आप समझ के बैठना, तभी ये समझ में आएगा, अदरवाइज इसे छोड़ देना। अगर डेरिवेटिव्स अभी तक पढ़ा नहीं है, रिवाइज नहीं किया, ये ऊपर से जाने वाला है फिर आपके। और अगर डेरिवेटिव्स पढ़ लिया तो इसमें कुछ भी नहीं है, बहुत ही आसान सा छोटा सा चैप्टर है, फटाफट से आपके सारे कंसेप्ट रिवाइज हो जाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखिए, अब इस चैप्टर में अपन ने क्या सीखा, क्या पढ़ा, उसके लिए मैंने सबसे पहले पार्ट फर्स्ट बनाया था आपका introduction to interest rate risk management, यानी ये चैप्टर किस बारे में है, क्या सिखाता है आप लोगों को, इस चैप्टर में हमने क्या सीखा था। तो इस चैप्टर में मैं बात कर रहा हूं कि डेरिवेटिव्स के ही आगे का पार्ट है, तो सर डेरिवेटिव्स के बारे में कुछ थोड़ा सा तो बता दीजिए कि उसका आगे का पार्ट कैसे है, तो हम वहीं से समझ जाएंगे कि इस चैप्टर में क्या सीखना है। तो देखिए, डेरिवेटिव्स में मैंने आपको बताया था कि डेरिवेटिव्स बहुत तरीके के हो सकते हैं, उनको क्लासीफाई अलग अलग तरीके से किया जा सकता है। एक कॉन्ट्रैक्ट मैं सामने वाली पार्टी के साथ करता हूँ फ्यूचर डेट पे ट्रांजेक्शन करने के लिए या किसी चीज की प्राइस पे बैटिंग वगैरह करने के लिए, तो वो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है। उस कॉन्ट्रैक्ट में अंडरलाइंग असेट कई वैरायटीज की हो सकती हैं, जिसमें हम सिलेबस के अकॉर्डिंग चार चीजों की बात करते हैं। अगर उस डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में अंडरलाइंग असेट इक्विटी है, यानी इक्विटी शेयर वगैरह है, तो वो इक्विटी डेरिवेटिव्स है, उसके रिगार्डिंग सब कुछ डिटेल में हमने डेरिवेटिव चैप्टर में पढ़ा है।
लेकिन अगर उस कॉन्ट्रैक्ट में डेरी अंडरलाइंग असेट कमोडिटी है तो उसको हम बोलते हैं कमोडिटी डेरिवेटिव्स, और उसको भी हमने डेरिवेटिव्स चैप्टर में पूरा कवर किया है। इसके अलावा मैंने दो और अंडरलाइंग असेट आपको बताई थी। एक तो अंडरलाइंग असेट करेंसी, जिसको हम बोलते थे करेंसी डेरिवेटिव, जिसके लिए आपके पास एक सेपरेट फॉरेक्स चैप्टर है। और एक मैंने बताया था डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट जो हमने किया है उसमें अंडरलाइंग असेट अगर इंटरेस्ट रेट हो तो उसे हम बोलते हैं इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स, जो कि मैंने आपको बताया था IRRM चैप्टर में कवर होगा और वही ये चैप्टर है। तो इस चैप्टर के अंदर आपको ऐसे डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट के बारे में पढ़ना है जिनकी अंडरलाइंग असेट क्या है, इंटरेस्ट रेट। ऐसे डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट जिनकी अंडरलाइंग असेट इंटरेस्ट रेट है उन्हें हम बोलते हैं इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव, और उसी का कंसेप्ट इस चैप्टर में दिया हुआ है। इसके अलावा इस चैप्टर में कुछ भी नहीं है, यानी ये डेरिवेटिव्स का ही आगे का पार्ट है। डेरिवेटिव्स काफी फैला हुआ है, ठीक है, वो एक चैप्टर तक लिमिटेड नहीं है, इसलिए हम समझते हैं उस चैप्टर को बहुत वास्ट, लेकिन बहुत ही आसान सा छोटा सा है ये ये जो पोर्शन इस चैप्टर के अंदर है। जो मेन पोर्शन था वो डेरिवेटिव्स में हो चुका है, लेकिन इस चैप्टर का पोर्शन छोटा मोटा सा पोर्शन है, तो हम फटाफट से इसको कंप्लीट कर लेंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी अगर डेरिवेटिव्स आपने अच्छे से समझा है तो। देखिए, तो इस चैप्टर में हमें इंटरेस्ट रेट के डेरिवेटिव्स पढ़ने हैं, यानी ऐसा डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट जिसमें अंडरलाइंग असेट क्या है हमारे लिए इंटरेस्ट रेट, वो कंसेप्ट हम इसमें पढ़ेंगे। और बाकी ये जो चैप्टर है ना मेजरली फोकस करता है इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स का हम यूज कैसे करेंगे इंटरेस्ट रेट रिस्क को हैज करने के लिए। मेरे ऊपर कोई इंटरेस्ट रेट की रिस्क है तो मैं उसे हैज कैसे करूं, उसे खत्म कैसे करूं या उसे कम कैसे करूं, उसे मैनेज कैसे करूं, उसके बारे में ज्यादा फोकस करता है। जैसा कि मैंने बताया था ना, डेरिवेटिव्स के पर्पस अलग अलग हो सकते हैं, तो डेरिवेटिव्स हेजिंग के पर्पस से जो यूज में लेना है इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स को, उस पर फोकस है इस चैप्टर के अंदर। बाकी पार्ट भी थोड़े बहुत होंगे, लेकिन मेन फोकस इस चैप्टर का हेजिंग वाले पार्ट पे होगा कि इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स को यूज करके हम हेजिंग कैसे कर सकते हैं, अपने इंटरेस्ट रेट को कैसे कम कर सकते हैं। तो वो सारा डिस्कशन अपन करेंगे कि किस तरीके से क्या क्या होने वाला है। तभी इस चैप्टर का नाम है इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट। आपके ऊपर कोई इंटरेस्ट रेट के रिस्क है, आप उसे मैनेज कैसे करोगे, यानी उसे हेजिंग करने की बात करता है। तो चैप्टर का फोकस उसी चीज पे जिस पे चैप्टर का नाम है। तो इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स हम पढ़ेंगे जिसमें भी हेजिंग वाले पार्ट पे अपना मेन फोकस होगा। तो ये इस चैप्टर में आपको सीखना है। तो उसके लिए मैंने कुछ बेसिक बात बताई थी। सबसे पहले अब आप डेरिवेटिव से बाहर निकलिए, कुछ बेसिक बात क्या बताई थी, मार्केट में टाइप्स ऑफ इंटरेस्ट रेट क्या क्या पॉसिबल हो सकती है। मार्केट में दो तरीके की इंटरेस्ट रेट होती है जो मैंने आपको समझाया था। अभी डेरिवेटिव्स की बात नहीं करें, कुछ बेसिक बातें बता रहा हूं जो इस चैप्टर के लिए जानना जरूरी है। देखिए, ये चैप्टर में इंटरेस्ट रेट की बात होगी। इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स पढ़ रहे हो तो सारी बातें इंटरेस्ट रेट की होने वाली है। अंडरलाइंग असेट आपके डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में इंटरेस्ट रेट होगी। तो इंटरेस्ट रेट कैसी कैसी होती है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए, वरना ये चैप्टर आपके लिए कोई काम का नहीं रहेगा। तो इंटरेस्ट रेट मार्केट में दो तरीके की होती है, एक होती है फिक्स इंटरेस्ट रेट, दूसरी फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट। अब सर ये होती क्या है, ये नाम से आप समझते हुए बेसिक बातें हैं, कोई सिलेबस में नहीं दे रखी, लेकिन मैं बता रहा हूं ताकि क्वेश्चन में देख के आप घबराओ नहीं, इसलिए मैंने आपको समझाया था। देखिए फिक्स इंटरेस्ट रेट यानी अब जब भी आप इंटरेस्ट रेट की बात करोगे तो इंटरेस्ट रेट अकेली कभी भी नहीं रहती। इंटरेस्ट रेट जहां जहां आएगी वहां साथ में क्या रहेगा, लोन। लोन की बात ऑटोमेटिकली होने लगेगी, लोन की बात ऑटोमेटिकली होने लगेगी। तो जब हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे ना तो आपके दिमाग में लोन हमेशा साथ में पैरेलली चलेगा। हम इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव पढ़ रहे हैं, यानी ऐसा डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट जिसमें अंडरलाइंग एसेट इंटरेस्ट रेट है, पर इंटरेस्ट रेट अकेले में कोई मीनिंग नहीं निकालती। मैं मान लो बोल दूं इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट है, अब किस चीज का टेन परसेंट, किसका क्या, तो इंटरेस्ट रेट अकेले में कुछ मीनिंग नहीं निकालती, उसके साथ क्या होना जरूरी है, लोन। ठीक है, तो लोन हमेशा इस चैप्टर में साथ में वर्डिंग पैरेलली चलेगी, लोन के बिना इस चैप्टर की एग्जिस्टेंस नहीं है। जैसे इक्विटी डेरिवेटिव्स में तो हम बोल देते थे प्राइस ऑफ रिलायंस का शेयर, तो वहां कोई सेकंड या थर्ड पार्टी की जरूरत नहीं होती थी, पर यहाँ इंटरेस्ट रेट के साथ हमेशा एक चीज हमेशा रहेगी लोन। लोन के बिना इंटरेस्ट रेट कोई काम की नहीं है, तो लोन वर्डिंग हमेशा अपने साथ चलेगी, वर्डिंग पूरी कैलकुलेशन उसी के अकॉर्डिंग चलने वाली है। वो कैसे क्या होगी वो सब अपन समझेंगे। देखिए तो फिक्स इंटरेस्ट रेट क्या है, मान लीजिए मैं एक लोन लेके आता हूं बैंक वाले के पास, बैंक वाले के पास जाता हूं और मैं बोलता हूं मुझे लोन चाहिए फाइव इयर्स का टेन लाख रुपीस का। तो बैंक वाला मुझे दो ऑफर देता है, भैया फिक्स इंटरेस्ट पे लोगे कि फ्लोटिंग इंटरेस्ट पे लोगे। सर ऐसा होता है? बिल्कुल ऐसा होता है, प्रैक्टिकल लाइफ में आप जाके देख लेना, अगर आप लोन लेने जाओगे आपको बोलेगा बैंक वाला फिक्स इंटरेस्ट पे चाहिए कि फ्लोटिंग पे चाहिए। तो अब सर ये होता क्या है, तो फिक्स इंटरेस्ट का मतलब है ऐसा इंटरेस्ट रेट जो during the tenure of loan, whole life of loan, loan का जितना भी टेन्योर रहेगा उसमें सेम रहने वाली है। सपोज बैंक वाले ने इंटरेस्ट रेट बता दी टेन परसेंट, यानी फिक्स इंटरेस्ट रेट अगर टेन परसेंट है ना तो मुझे टेन परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अगर फाइव ईयर्स का लोन है तो five years ten percent per annum. फिर मार्केट में कुछ भी इंटरेस्ट रेट हो कोई लेना देना नहीं है, मेरी इंटरेस्ट रेट फिक्स हो चुकी है। तो बैंक वाला जो भी बताएगा एट परसेंट, टेन, ट्वेल्व कुछ भी हो सकता है, मतलब बेसिक बातें सोचो ये भी बतानी पड़ रही है, पर जरूरी है, इनमें भी डाउट आ जाते हैं। दूसरी चीज फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट। मैंने बैंक वाले को बोला कि भैया फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे लोन चाहिए, तो अब बताओ तो सही फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट होती क्या है। फ्लोटिंग इसके नाम से आपको समझ में आएगा, फ्लोटिंग यानी जो इंटरेस्ट रेट फ्लोट करती है, चेंज होती है, वेरिएबल इंटरेस्ट रेट जो टाइम टू टाइम चेंज होती रहेगी, जो टाइम टू टाइम चेंज होती रहेगी, मतलब लोन का जो टेन्योर है उसमें सेम नहीं रहने वाली वो interest rate time to time change होती रहेगी, टाइम टू टाइम चेंज होती रहेगी। तो सर इसका मतलब क्या है, फॉर एग्जांपल मैं एक एग्जांपल आपको सामने रखता हूं कि मैं बैंक वाले के पास गया और मैंने बोला कि मुझे टू इयर्स का लोन चाहिए, टू इयर्स का लोन चाहिए, तो अब आप बताओ कि फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे कैसे दोगे। तो इसका मतलब सर ये हुआ कि टू इयर्स में इंटरेस्ट रेट तो डेली चेंज होती है, मार्केट में इंटरेस्ट रेट तो डेली चेंज हो सकती है। तो क्या आज के दिन का, सपोज आज इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट है तो आज के दिन का इंटरेस्ट टेन परसेंट से मैं पे करूंगा। कल के दिन का मान लो कल मार्केट में रेट होगी ten point one percent interest rate, तो टेन पॉइंट वन परसेंट से इंटरेस्ट पे करूंगा। परसों सपोज इंटरेस्ट रेट मार्केट में नाइन पॉइंट फाइव परसेंट होगी तो उससे पे करूंगा। फिर अगले दिन नाइन पॉइंट एट परसेंट होगी तो उससे पे करूंगा। मतलब डेली जो मार्केट में इंटरेस्ट रेट होगी क्या उससे इंटरेस्ट पे होगा फ्लोटिंग के केस में? नहीं भाई, ऐसा नहीं होगा। बैंक वाला पागल हो जाएगा, डेली आपका इंटरेस्ट कर, कैलकुलेट करते थोड़ी बैठेगा, उसके तो हजारों कस्टमर है।
ऐसा नहीं होता। फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट में इंटरेस्ट रेट चेंज तो होगी, वेरी तो करेगी, ठीक है, इंटरेस्ट रेट चेंज तो होगी लोन के अंदर, लेकिन वो एक फिक्स टाइम पीरियड डिसाइड किया जाएगा कि इस टाइम पीरियड पे जो भी मार्केट में इंटरेस्ट रेट होगी वो लगा दी जाएगी लोन पर इस टाइम पीरियड के अंदर। अब वो क्या चीज़ है, किस तरीके से वो वर्किंग में एक बार आपको दिखाता हूँ जो मैंने एग्जांपल से आपको क्लास में समझाई थी। देखिएगा देखिएगा क्या वर्किंग थी। मैंने एक टाइमलाइन बनाई थी, हमारा दो साल का लोन है, देखो दो साल का मेरा लोन है, तो दो साल में मैंने बैंक वाले के साथ डिसाइड किया बैठ के, दो साल में मैंने बैंक वाले के साथ क्या बैठ के डिसाइड किया कि मैं जो मेरा फ्लोटिंग इंटरेस्ट है वो कब कब चेंज होगा, मार्केट में कब कब मेरा फ्लोटिंग इंटरेस्ट चेंज होगा, वो मैंने डिसाइड किया बैठ के। तो फ्लोटिंग इंटरेस्ट मेरा कब कब चेंज होगा, हमने रीसेट पीरियड डिसाइड कर लिया सिक्स मंथ्स का। सिक्स मंथ्स का रीसेट पीरियड, इसे हम बोलते हैं रीसेट पीरियड। रीसेट पीरियड मतलब वो पीरियड जिसमें फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट चेंज कर दी जाएगी, मतलब मार्केट इंटरेस्ट रेट के अकॉर्डिंग मेरे लोन पे इंटरेस्ट लगा दिया जाएगा। तो सपोज मैंने बैंक वाले के साथ मिलकर सिक्स मंथ्स का रीसेट पीरियड डिसाइड कर लिया, तो अब पता है क्या होगा, सपोज टेन लाख का लोन लिया है टू इयर्स का, तो टू इयर्स में देखो सिक्स सिक्स मंथ्स के कितने पीरियड आएंगे। मैंने टाइमलाइन में बनाया पहला सिक्स मंथ्स, फिर ट्वेल्थ मंथ के एंड में, फिर एटीन्थ मंथ के एंड में, और फिर लास्ट ट्वेंटी फोर्थ मंथ के एंड में लोन खत्म। क्लियर। तो अब क्या होगा, देखो जीरो टाइम पे मार्केट में सपोज आज के दिन तो टेन परसेंट इंटरेस्ट रेट चल रही है जब मैं लोन ले रहा हूँ, तो पहला इंटरेस्ट बताओ कब पे होगा, सिक्स सिक्स मंथ्स का पीरियड है तो हर सिक्स मंथ्स के एंड में पे होगा, तो पहला इंटरेस्ट यहाँ पे होगा सिक्स मंथ के एंड में, किस रेट से, टेन परसेंट। अरे भाई जीरो टाइम पे तो टेन परसेंट मार्केट में रेट थी, इससे पे हो जाएगा, बस बात खत्म, पहला इंटरेस्ट तो ये। इसके बाद सेकंड इंटरेस्ट कब पे होगा, ट्वेल्थ मंथ के एंड में, कौन सी रेट से, जो सिक्स्थ मंथ के एंड में हो गई। क्यों? क्योंकि अब की बार है फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट, जिसमें हमने बोला था रीसेट पीरियड है सिक्स मंथ्स का, यानी सिक्स्थ मंथ के एंड में जो भी मार्केट में इंटरेस्ट रेट हो गई ना, अब वो लग जाएगी नेक्स्ट सिक्स मंथ्स के लिए। इसके बाद ट्वेल्थ मंथ के एंड में ये इंटरेस्ट रेट हो गई, छह महीने बीत गए, छह महीनों का हर सिक्स मंथ का हमारा रीसेट पीरियड है, इंटरेस्ट रेट रीसेट कर रही है मार्केट के अकॉर्डिंग, तो ट्वेल्थ मंथ के एंड में मार्केट में रेट ये हो गई, तो अब बताओ नेक्स्ट सिक्स मंथ का इंटरेस्ट किस रेट से पे होगा, नाइन पॉइंट फाइव परसेंट से। फिर एटीन्थ मंथ के एंड में ये इंटरेस्ट रेट हो गई, तो यहां से लेकर ट्वेंटी फोर्थ मंथ यानी सिक्स मंथ के एंड का पीरियड का इंटरेस्ट किस रेट से पे होगा, ये इलेवन परसेंट से। तो ट्वेंटी फोर्थ मंथ के एंड में जो इंटरेस्ट रेट है उसका क्या रोल, अरे उसका कोई रोल नहीं है, अब तो लोन खत्म हो गया ना, अगर लोन मान लो आगे कंटिन्यू होता तो इसका फिर रोल होता आगे का इंटरेस्ट पे करने के लिए। समझ में आई बात? ये ध्यान से रखना, सिंपल सा दिमाग में इतना रखना, रीसेट पीरियड डिसाइड होगा फ्लोटिंग इंटरेस्ट के केस में। तो आज के दिन जो मार्केट में इंटरेस्ट रेट होगी, सपोज सिक्स मंथ्स का रीसेट पीरियड है तो नेक्स्ट सिक्स मंथ्स का इंटरेस्ट आज की रेट पे, फिर सिक्स मंथ के एंड में जो इंटरेस्ट रेट मार्केट में होगी नेक्स्ट सिक्स मंथ का इंटरेस्ट उस रेट पे, फिर उसके बाद जो मार्केट में इंटरेस्ट रेट होगी उससे नेक्स्ट सिक्स मंथ्स का इंटरेस्ट, ऐसे साइकिल चलती रहेगी जो भी रीसेट पीरियड होगा। रीसेट पीरियड सर सिक्स मंथ्स का होता है क्या? रीसेट पीरियड कितना भी हो सकता है, वो बैंक वाला और कस्टमर म्यूचुअली डिसाइड करेंगे, क्वेश्चन में गिवन होगा। थ्री मंथ्स का भी हो सकता है कि हर थ्री मंथ्स में हम रीसेट करेंगे। अरे नाम से समझो ना, इंटरेस्ट रेट रीसेट हो रही है, रीसेट हो रही है। अगर आप कैलकुलेट करके देखना चाहो इंटरेस्ट तो देखो टेन लाख कब। अब सर ये जो इंटरेस्ट रेट बताई ये सिक्स मंथ का रीसेट पीरियड है, तो ये टेन परसेंट नाइन परसेंट ये जो इंटरेस्ट रेट है क्या ये सिक्स सिक्स मंथ्स की नहीं। इंटरेस्ट रेट कभी भी कुछ भी नहीं बोला हो तो पर एनम होती है। ये मैं बेसिक्स ऑफ AFM से पढ़ाता आ रहा हूं आपको, इनको गलती से भी छह महीनों की मत ले लेना। इंटरेस्ट छह महीने का लगेगा लेकिन रेट पर एनम है। देखो इंटरेस्ट चार्ज करना कितने टाइम का वो अलग चीज है और इंटरेस्ट रेट पर एनम होती है वो अलग चीज है, दोनों को मिक्स मत किया करो, इसी की वजह से आपको बेसिक बेसिक चीजें टफ लगने लगती है। ठीक है, ये दोनों सेपरेट काम करती है। तो जीरो टाइम पे कोई इंटरेस्ट पे हुआ क्या नहीं? कुछ लोग पता है क्या बोलते हैं, सर जीरो टाइम पे इंटरेस्ट क्यों नहीं पे हुआ? अरे भाई जीरो टाइम पे आज लोन लेके आए हो, आज ही थोड़ी ना इंटरेस्ट भरोगे। पहला इंटरेस्ट कब भरना है? छह महीने के एंड में, सिक्स मंथ के एंड में। बताओ किस रेट से भरा जाएगा? टेन परसेंट से। तो टेन लाख का ten percent into six by twelve, छह महीने का ये आ जाएगा। दूसरा इंटरेस्ट कब पे होगा? ट्वेल्थ मंथ के एंड में। अब कौन सी रेट से सर? इस वाली रेट से नाइन परसेंट, सिक्स मंथ के एंड में ये हो गई थी ना, ये रेट से तो पे होगा यहाँ से यहाँ तक का इंटरेस्ट, समझ रहे हो आप। तो अब नाइन परसेंट से टेन लाख का निकालिए, ninety thousand into six by twelve यानी फोर्टी फाइव थाउजेंड यहाँ पे पे हो जाएगा। ऐसे ही नाइन पॉइंट फाइव परसेंट से यहाँ पे हो जाएगा और इलेवन परसेंट से यहाँ इंटरेस्ट पे हो जाएगा। समझ गए होगे आप। बाकी और भी आगे अपन समझते चलेंगे, क्लास में आपको डिटेल में और समझाया हुआ है ही ऑलरेडी। तो ये है फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट, यानी इंटरेस्ट रेट जो है वो वेरी करेगी, चेंज करेगी according to benchmark rate. Benchmark rate क्या होता है? मार्केट इंटरेस्ट रेट को एक तरीके से बेंचमार्क रेट बोलते हैं। ऑन ईच रीसेट डेट, हर रीसेट डेट पे बेंचमार्क रेट जो यानी मार्केट रेट, बेंचमार्क रेट का मतलब आप इतना समझो market interest rate, market interest rate पे ले जाया जाएगा। हर रीसेट डेट पे जो भी मार्केट इंटरेस्ट रेट होगी वो अप्लाई हो जाएगी अपकमिंग पीरियड के लिए। अब रीसेट डेट का मतलब क्या है? रीसेट डेट का मतलब वो डेट जिस दिन इंटरेस्ट रेट रिवाइज हो जाएगी अपकमिंग पीरियड के लिए, बेंचमार्क रेट पे रिवाइज हो जाएगी अपकमिंग पीरियड के लिए। समझ गए? बेंचमार्क रेट के ब्रैकेट में मैंने लिखा है बीपीएलआर, माइबोर, लाइबोर, ये सब बेंचमार्क रेट होती है। देखो बेंचमार्क रेट जो है ना, मार्केट इंटरेस्ट उसके नाम रखे गए हैं। देखो जो मार्केट में इंटरेस्ट रेट है वो आएगी कहाँ से? बैंक वाले ही मार्केट में इंटरेस्ट रेट इशू करते हैं डेली बेसिस पे। तो बैंक वालों जो है ना, बैंक वाले लोग आपस में कमेटी बना के रखते हैं और वो कमिटीज जो है डेली बेसिस पे एक मार्केट में इंटरेस्ट रेट इशू कर देती है। तो बहुत सारे बैंक्स के ग्रुप बने हुए हैं मार्केट के अंदर, तो हर ग्रुप अपनी अपनी मार्केट इंटरेस्ट रेट मार्केट में डेली इशू करता है और उनमें वेरिएशन भी होता है। तो सर फिर कौन सी मार्केट इंटरेस्ट रेट ली जाए, इसलिए कॉन्ट्रैक्ट में लिख दिया जाता है उस बेंचमार्क रेट का नाम। उनका नाम कुछ भी हो सकता है, बीपीएलआर यानी bank primary lending rate, MIBOR Mumbai interbank offer rate, Mumbai के कुछ बैंकों का ग्रुप है वो डेली इशू करते हैं उसे माइबोर बोलते हैं। ऐसे London interbank offer rate LIBOR, ये लंदन के कुछ बैंकों का ग्रुप है जो डेली इशू करते हैं। समझ गए? तो कुछ भी हो सकता है क्वेश्चन में, जो भी हो वो उठा लेना बेंचमार्क रेट, समझो बस इनका इतना सा समझना, ऐसा नहीं इनमें ज्यादा डिटेल में घुस जाओ आप, बस इतना सा ही समझने का था। तो बस ये आपको ध्यान रखना है। अब और बाकी प्रैक्टिकल लाइफ में जैसे मैंने बताया लाइबोर आज के टाइम पे बंद हो चुका है, पर हमारा इंस्टीट्यूट महान है, क्वेश्चंस में अभी भी दे देता है, तो अपने अभी भी चलता है। कोई प्रैक्टिकल लाइफ में समझता हो वो बोले सर ये क्या पढ़ा रहे हो, मैं इंस्टीट्यूट के अकॉर्डिंग पढ़ा रहा हूँ। <coughs> देखिए एग्जाम्पल मैंने वही लिखा, loan for two years at six months LIBOR. Six months LIBOR का मतलब क्या है, हर सिक्स मंथ्स में हमारा रीसेट पीरियड है। तो मैंने टाइमलाइन बना दी टू इयर्स के सिक्स सिक्स मंथ्स के अकॉर्डिंग, तो सिक्स मंथ्स के लाइबोर हर रीसेट डेट पे, तो पेमेंट एट ड्यू डेट। तो सर यहाँ सिक्स मंथ लाइबोर लिखा हुआ है तो वो इंटरेस्ट रेट क्या सिक्स मंथ के नहीं, इंटरेस्ट रेट तो पर एनम ही है, लेकिन रीसेट पीरियड इंटरेस्ट जो है वो सिक्स मंथ्स का चार्ज करना है अपने को। समझ गए आप बात, बस इतना सा ध्यान रखना है। बेसिक्स के टाइम पे भी बात हुई थी, यहाँ पे अपन ने डिटेल में और समझ लिया। कई बार क्वेश्चन में इंटरेस्ट रेट आपको ऐसे भी दे सकता है, लाइबोर प्लस थ्री परसेंट या LIBOR plus five percent, LIBOR plus one percent, LIBOR plus point half percent. Sir इसका क्या मीनिंग निकाले आप? देखो ये इंटरेस्ट रेट क्या है, मिक्स इंटरेस्ट रेट है, मतलब बैंक वाले ने कस्टमर को फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे बोल दिया कि मार्केट में जो इंटरेस्ट रेट है वो तो लगेगी, साथ में मैं एक फिक्स कंपोनेंट भी चार्ज करूंगा। मतलब लाइबोर प्लस थ्री परसेंट बोला ना, तो यानी मार्केट में देखो अगर इंटरेस्ट रेट मार्केट में टेन परसेंट इंटरेस्ट रेट है तो पहले पीरियड के एंड में पता है कितना पे करना पड़ेगा कस्टमर को, टेन प्लस थ्री, क्योंकि बैंक वाले ने कोट क्या करी है रेट लाइबोर प्लस थ्री यानी थर्टीन परसेंट। यहाँ पे अगर मार्केट में नाइन परसेंट हो गई लाइबोर, तो बताओ यहाँ से यहाँ तक का इंटरेस्ट कितना पे होगा, नाइन प्लस थ्री यानी ट्वेल्व परसेंट। समझ गए होगे आप जो मैंने आपको मीनिंग समझाया। ये कुछ भी हो सकता है, plus three plus five plus one plus point five, ये कुछ भी हो सकता है, इसलिए मैंने दो एग्जाम्पल लिखे एटसेट्रा करके, ठीक है। तो ये आप समझ गए, ये होता है फिक्स इंटरेस्ट कंपोनेंट, मतलब फ्लोटिंग और फिक्स दोनों की मिक्स करके इंटरेस्ट रेट बताइए कस्टमर को। ये आपका बेसिक्स वाला पार्ट कंप्लीट है इस चैप्टर का। सेकंड पार्ट पे आइए इस चैप्टर के, Forward Rate Agreements FRA। मैंने बेसिक बातें आपको समझाई जो अपने क्लास में भी समझी थी। अब सेकंड पार्ट है Forward Rate Agreements FRA। अब हमारा इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव वाला पार्ट चालू हो रहा है, तो अब आपको सारी डेरिवेटिव्स में जो भी बातें मैंने समझाई थी वो याद आ जानी चाहिए, रिवाइज करके बैठना। जो लोग डायरेक्टली इस रिवीजन से रेफर कर रहे हैं इस चैप्टर को, जिन्होंने पूरा रेगुलर बैच नहीं देखा है या नहीं सुना है, कुछ भी नहीं किया है, वो रिवीजन से अटेंड कर रहे हैं, तो आप लोग फिर डेरिवेटिव्स का रिवीजन जरूर सुना, वो ऑलरेडी आपको मिल गया है, तो उसको आप पहले रेफर करना, फिर इस चैप्टर पे आना। ज़्यादा स्मार्ट ऐसा मत बनना कि पहले मैं ये चैप्टर कर लूँ छोटा है तो नहीं होगा ऐसे। कुछ चीज़ों के सिक्वेंस होते हैं और मैं क्लास में भी सिक्वेंस में ही पढ़ाता हूँ, उसी अकॉर्डिंग हर चीज़ को लिंक करवाता हुआ स्ट्रक्चर तरीके से चलते हैं अपन। ऐसे नहीं कि कोई भी चीज़ ऊपर नीचे कर दी, अपने तरीके से पूरा स्ट्रक्चर तरीके से समझते हुए चलना पड़ेगा, तो ही आपको चीज़ें आसान लगेंगी। ऐसे बिना स्ट्रक्चर के पढ़ोगे तो सिंपल चीज़ें भी टफ लगेंगी। तो बस ये चीज़ ध्यान रखना, डेरिवेटिव्स का पूरा लिंकेज है, जिसने डेरिवेटिव नहीं समझा ना उसके ऊपर से जाने वाला है ये चैप्टर, उसको दुनिया का सबसे टफ चैप्टर ये लगेगा क्योंकि उसने इसका बेस ही नहीं समझा। तो डेरिवेटिव्स ही है, तो डेरिवेटिव्स की फीलिंग को समझना, वो लॉजिक दिल में वापस से बैठा लेना। क्या एक कॉन्ट्रैक्ट जो कि हम फ्यूचर डेट पे ट्रांजेक्शन करने के लिए आज कर रहे हैं, या फिर किसी चीज के ऊपर बैटिंग करनी है हमें फ्यूचर में उसकी प्राइस वगैरह पे, तो उसके लिए जो कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है वो डेरिवेटिव मैंने शॉर्ट समराइज्ड वे में बताया, बाकी डेरिवेटिव्स रिवाइज करना। तो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में चार टाइप के डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट होते थे, मैंने आपको बताया था, थोड़ा सा एक बार याद करने की कोशिश करिए। Nature of derivative contract, डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट किया, अंडरलाइंग असेट सपोज अब इंटरेस्ट रेट है तो ये इंटरेस्ट रेट का डेरिवेटिव बन गया। बट अब ये भी है ना, चार तरीके के हो सकते हैं कोई भी derivative contract, forward, future, option और स्वैप्स। याद आ रहा हो तो इक्विटी डेरिवेटिव में भी इसी तरीके से अपन ने पढ़ा था डेरिवेटिव चैप्टर में। ऐसे ही इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव में भी वही चार नेचर पॉसिबल है, forward contract, future contract, option contract और स्वैप कॉन्ट्रैक्ट। तो चारों ही आपको पढ़ने हैं, पर बहुत ही आसान से, छोटे छोटे से, फटाफट से हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम इसमें पढ़ेंगे forward contract, interest rate derivatives का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। अब दिमाग से सारे इक्विटी डेरिवेटिव वगैरह निकाल के बैठना, अब आप अंडरलाइन में प्राइस ऑफ इक्विटी शेयर वगैरह मत सोचने बैठना। अब यहाँ पे इंटरेस्ट रेट आपके दिमाग में चलनी चाहिए, बेसिक कंसेप्ट, बेसिक फीलिंग वही डेरिवेटिव चैप्टर वाली, पर अंडरलाइंग असेट बस इंटरेस्ट रेट। तो इतना आपको दिमाग में अपना माइंडसेट बना के बैठना पड़ेगा इस चैप्टर को समझने के लिए। तो सबसे पहले फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की बात करेंगे इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स के। तो सर इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स के आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा रहे हो, पर हमारा सर एक छोटा सा डाउट आ रहा है, फटाफट से क्लियर करिए। जब आपने इक्विटी डेरिवेटिव डेरिवेटिव चैप्टर में पढ़ाया तो वहां तो फॉरवर्ड और फ्यूचर एक साथ ही पढ़ा दिया था, यहाँ आप बोल रहे हो पहले फॉरवर्ड पढ़ेंगे यानी फ्यूचर्स आप अलग से पढ़ाओगे। बिल्कुल, तो सर ऐसा भेदभाव क्यों उस चैप्टर में? तो आपने बोला फॉरवर्ड फ्यूचर एक ही एक बार में कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखो उसका एक रीजन है। इक्विटी डेरिवेटिव्स में क्या था, अंडरलाइंग शेयर इक्विटी थे, तो उसका फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कहीं पे भी लीगलाइज्ड या रेगुलेटरी तरीके से मार्केट में अवेलेबल नहीं होता। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू अवेलेबल होते हैं इक्विटी शेयर वगैरह पे, लेकिन उसका फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट लीगलाइज्ड तरीके से मार्केट में रेगुलेटरी तरीके से अवेलेबल नहीं है। वो तो मान लो मैं मेरे दोस्त के साथ बैठा हूं तो उसके साथ कर लिया यार इस शेयर की प्राइस बढ़ेगी गिरेगी, बैटिंग लगा ली, तो वो तो मेरे घर पे कैसे भी कर सकता हूँ, तो उसका फॉरवर्ड कुछ अलग से होता ही नहीं है। इसलिए उसको फ्यूचर के साथ ही पढ़ लिया जाता है, क्योंकि अल्टीमेटली क्रक्स तो वही निकलता है और कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन interest rate derivatives, interest rate derivatives हम इस चैप्टर की बात करें तो इस चैप्टर में जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स का, वो एक्चुअल में प्रैक्टिकल लाइफ में लीगल रेगुलेटरी तरीके से मार्केट में अवेलेबल है, गवर्नमेंट ने अवेलेबल करवाया हुआ है। Forward contract over the counter होते हैं, तो over the counter forward contract जो इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव का है वो बैंक के साथ किया जा सकता है। आप किसी भी बैंक के साथ जाके किसी भी बैंक के पास चले जाइएगा और बोलिएगा मुझे इंटरेस्ट रेट का डेरिवेटिव का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना है, वो आपको करवाएगा। लीगल रेगुलेटरी तरीके से अवेलेबल है, तो इसे हमें सेपरेटली पढ़ना पड़ेगा, इसलिए यहाँ सेपरेटली पढ़ रहे हैं। अल्टीमेट क्रक्स वही निकलेगा, जैसे इसके फॉरवर्ड और फ्यूचर में कैलकुलेशन वगैरह क्रक्स लॉजिक सब कुछ वही रहेंगे, पर सेपरेटली पढ़ना पड़ेगा। रीजन मैंने आपको बताया, बाकी डिटेल में बात रेगुलर बैच की है। तो यहाँ पे आप देखिए, इसका नाम सर Forward Rate Agreements है, जिसे शॉर्ट में अपन FRA बोलते हैं, इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव के फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को। तो सर इसका नाम Forward Rate Agreement ऐसे क्यों है? नॉर्मली लिख देते forward contract interest rate derivatives, तो इसका नाम क्यों है वो नाम से आपको समझ में आएगा। देखिए Forward Rate Agreement, रेट यानी इंटरेस्ट रेट की बात हो रही है, इंटरेस्ट रेट का फॉरवर्ड एग्रीमेंट यानी कॉन्ट्रैक्ट, इंटरेस्ट रेट का सॉरी, इंटरेस्ट रेट का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, इंटरेस्ट रेट का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जिसे हम क्या बोल रहे हैं, Forward Rate Agreement, FRA. समझ में आया? तो नाम से अब आपको क्लिक हो जाना चाहिए कि ये इंटरेस्ट रेट का डेरिवेटिव्स है, इंटरेस्ट रेट का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है। क्लियर? अब इसका मीनिंग देखिए, FRA का मीनिंग है, मीनिंग वही है जो डेरिवेटिव चैप्टर में पढ़ा था। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है इंटरेस्ट रेट का, यानी हम क्या कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं किसके साथ, बैंक के साथ। ये डायरेक्टली बैंक के साथ होता है, ओवर द काउंटर यानी आमने सामने पार्टी मिलकर करती है, यानी बैंक, बैंक हमारे लिए पार्टी होती है जो लीगल तरीके से मार्केट में अवेलेबल होता है, ये FRA का कॉन्ट्रैक्ट। अब बैंक के पास जाइए और उसके साथ आप कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं for betting on interest rate for a loan of certain maturity after a specified period. आप इंटरेस्ट रेट पे बैटिंग लगा रहे हैं, आप इंटरेस्ट रेट पे बैटिंग कर रहे हैं, शर्त लगा रहे हैं, बैटिंग यानी शर्त लगा रहे हैं। तो सर केवल बैटिंग करना, एक्चुअल में वो कॉन्ट्रैक्ट टू बाय सेल होता था, फिजिकल डिलीवरी वाला सेटलमेंट। देखो अब वो वाले सिनेरियो में नहीं जाना इतना डिटेल में, मैंने वहां पे भी आपको बताया था सेटलमेंट बाय डिलीवरी जो है ना, उसमें भी हम कैश सेटलमेंट ही करते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में, और क्वेश्चन सॉल्विंग के पर्पज से भी हम वही करते हैं। अल्टीमेटली तो बैटिंग ही हो रही होती है उसमें भी, बस वो प्रोफेशनल लैंग्वेज में लिख दिया जाता है कॉन्ट्रैक्ट टू बाय या contract to sell. Ultimately betting ही करनी है, डेरिवेटिव चैप्टर में पूरा वही समझाया, तो यहाँ डिटेल में फिर वापस अपने को वो सब लिखने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हमें वही कैश सेटलमेंट करते हुए चलना है, तो डायरेक्टली हम बैटिंग वाले पॉइंट से स्टार्ट कर रहे हैं कि बैटिंग करने का कॉन्ट्रैक्ट, बस ये दिमाग में आपके आना चाहिए। तो अब यहाँ पे बैटिंग किस तरीके से कैसे क्या वर्किंग करती है, बहुत सिंपल सा देखिए, समझिए आप लोग। <coughs> देखिए मिस्टर ए जो है, मिस्टर ए एक पर्सन है और वो बैंक वाले के पास जाता है, बैंक के पास जाता है और बैंक को क्या बोलता है, देखो भाई साहब मुझे ऐसा लग रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है कि आज से सिक्स मंथ बाद, आज से सिक्स मंथ बाद मार्केट में इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट से ऊपर चली जाएगी, आज से सिक्स मंथ बाद मार्केट में इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट से ऊपर चली जाएगी, ऐसा मिस्टर ए ने बैंक वाले को बोला। यानी क्या कि अपसाइड बैटिंग करी, अपसाइड बैटिंग, इंटरेस्ट रेट बढ़ने की बैटिंग। अब देखिए आफ्टर सिक्स मंथ क्या हुआ, आफ्टर सिक्स मंथ मार्केट में इंटरेस्ट रेट क्या होगी, ट्वेल्व परसेंट। तो बताओ मिस्टर ए, ये बैटिंग, ये शर्त जो मिस्टर ए ने लगाई थी बैंक के साथ, वो जीता की हारा, गेन लॉस वगैरह की बात नहीं, जीता की हारा, बस ये बताओ शर्त क्या लगाई थी, इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी, आज बढ़ गई तो बैट जीत गया, और जीत गया यानी मुझे गेन मिला। अरे भाई मैं शर्त जीतूंगा तभी तो पैसा मिलेगा, शर्त हारूंगा तो पैसा जाएगा लॉस, तो शर्त जीत गया तो यानी मेरा गेन, गेन कितना हुआ, सिंपल सी बात है, शर्त में कितनी जीता, देखो टेन परसेंट से ऊपर जाएगी तो कितना ऊपर चली गई, आज ट्वेल्व परसेंट हो गई, यानी टू परसेंट का मुझे गेन हो गया, मुझे गेन हो गया। यही तो है बेसिक। अरे यही तो इक्विटी डेरिवेटिव्स में कर रहे थे, वहां डिटेल में अपन इस चीज पे कितना टाइम दिया था, यहाँ फटाफट से क्रक्स में देखा है, क्यों, क्योंकि वहां डिटेल में पड़ा हुआ है, इसलिए मैंने बोला कि पहले वहां रिवाइज करके बैठना, वरना यहाँ सब ऊपर से जाएगा, यहाँ उतना डिटेल में मैं बात नहीं कर रहा। समझ में आई बात, सब कुछ लॉजिक्स वही है। वहां पे हम बोलते थे कि भाई रिलायंस का शेयर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के ऊपर चला जाएगा, सपोज मैंने बैट लगाई ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड पे मैच्योरिटी पे चला जाता तो हंड्रेड रुपीज का मेरे को गेन मिल जाता था। सेम वही चीज है, मैं बैटिंग लगा रहा हूं इंटरेस्ट रेट के ऊपर बस, और कुछ भी नहीं है, बैट कर रहा हूं, शर्त लगा रहा हूं इंटरेस्ट रेट के ऊपर। सर सब समझ में आया, सब कुछ ठीक है, इंटरेस्ट रेट पे शर्त लगाई, सब कुछ काम हो गया, गेन निकाल लिया, पर ये तो टू परसेंट आया गेन, गेन क्या है टू परसेंट, सर अमाउंट के टर्म्स में होगा गेन तभी तो मेरे को मिलेगा, अरे भाई टू परसेंट को मतलब सामने वाला देगा कैसे? मतलब गेन या लॉस अमाउंट के टर्म्स में होना चाहिए। अगर मुझे लॉस हुआ या गेन हुआ, जो भी हुआ वो अमाउंट के टर्म्स में नहीं होगा तो हम सेटलमेंट कैसे करेंगे? कैश सेटलमेंट होगा कैसे हमारे बीच? समझ रहे हो ये बात आप? थोड़ा अगर दिमाग से सोचो तो ये गेन या लॉस हमें अमाउंट के टर्म्स में चाहिए। इसलिए जो इंटरेस्ट रेट के डेरिवेटिव्स कॉन्ट्रैक्ट है उनमें इंटरेस्ट रेट के साथ हमेशा एक चीज साथ में चलेगी। क्या चीज? लोन। लोन हमेशा साथ में चलेगा। एक फिक्स अमाउंट का लोन भी कॉन्ट्रैक्ट में बताया जाएगा और कितने टाइम का लोन है वो भी बताया जाएगा कि भाई इंटरेस्ट रेट किस पे अप्लाई करें, तो उसके लिए एक लोन बोल दिया जाएगा कि इस अमाउंट के लोन पे इतने टाइम का लोन, उस पे इंटरेस्ट रेट, उस पे इंटरेस्ट रेट। फॉर एग्जाम्पल, अब मैं इस एग्जाम्पल को थोड़ा सा मॉडिफाई कर रहा हूं। मैंने बैंक वाले को क्या बोला, आफ्टर सिक्स मंथ, आज से छह महीने बाद थ्री मंथ्स का जो लोन है टेन लाख रुपीस का मार्केट में, उसकी इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट से ऊपर चली जाएगी। सुनना मेरी वर्डिंग, मैंने सिर्फ इतना तो चेंज किया, आज से सिक्स मंथ बाद इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट से ऊपर चली जाएगी, ये तो मैं वही बात बोल रहा हूँ सेम, बस मैंने क्या ऐड किया, आज से सिक्स मंथ बाद इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट से ऊपर चली जाएगी, किसके लिए? थ्री मंथ्स के टेन लाख रुपीज वाले लोन के लिए। थ्री मंथ्स का टेन लाख रुपीज वाले लोन के लिए इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट से ऊपर चली जाएगी, ताकि हम गेन लॉस की कैलकुलेशन कर सके। इसलिए हमेशा ध्यान रखना है इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स में इंटरेस्ट रेट पे बैटिंग लगेगी, पर हमेशा कॉन्ट्रैक्ट में लोन और उसकी मैच्योरिटी भी डिसाइड करी जाएगी, जीरो टाइम पे कॉन्ट्रैक्ट में लिखी जाएगी, वरना उसके बिना गेन लॉस की कैलकुलेशन पॉसिबल नहीं है। समझ में आया? तो बस मैंने इतना बोला। अब बहुत आसान है, <clears throat> अब कैलकुलेशन बिल्कुल आसान है। देखो मैंने बोला सिक्स मंथ बाद मार्केट में थ्री मंथ्स वाला लोन अगर किसी को लेना हो तो उसकी इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट से ऊपर चली जाएगी। सिक्स मंथ बाद क्या हुआ, ये रेट मार्केट में ट्वेल्व परसेंट हो गई, तो थ्री मंथ्स वाला लोन टेन लाख की मैंने बोला टेन परसेंट से ऊपर चली जाएगी, ट्वेल्व परसेंट हो गई, मुझे टू परसेंट का फायदा हुआ। अब टू परसेंट का मुझे इंटरेस्ट रेट पे फायदा हुआ है, तो इंटरेस्ट रेट किस पे अमाउंट किस पे अप्लाई होगी, लोन के अमाउंट पे, टेन लाख का टू परसेंट, बस। इंटरेस्ट रेट क्या होती है, पर एनम होती है हमेशा, तो टू परसेंट का इंटरेस्ट रेट में पर एनम में फायदा हुआ है। पर हमने किसकी बात करी थी, थ्री मंथ्स के लोन की बात करी थी, थ्री मंथ वाले लोन के लिए बैटिंग करी थी, तो three into three by twelve, तो यानी आपको गेन हुआ है फाइव थाउजेंड का। समझ में आया? मैंने पूरा फॉरवर्ड पढ़ा दिया आपको, पूरा FRA, बस अल्टीमेटली यही सीखना था, गेन लॉस वगैरह निकालना, वो भी अभी कैलकुलेट करना सिखा दिया। इतना आसान सा टॉपिक है और ये लोगों को टफ लगता है कि FRA वगैरह पता नहीं अजीब चीज है, कुछ अजीब नहीं है। आप फीलिंग को समझो, इस चैप्टर में फीलिंग है और कुछ भी नहीं है। ये फीलिंग वाला चैप्टर है, लॉजिक वाला, डेरिवेटिव्स में और कुछ नहीं होता स्पेशल, बस यही चीज लिखी है। It is a contract with bank for betting on interest rate after a specified period. मैंने एक वर्ड बीच में छोड़ दिया, लेकिन मैं अभी आपको समझाऊंगा क्यों। मैंने क्या किया, बैंक के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया इंटरेस्ट रेट पे शर्त लगाने का एक स्पेसिफाइड पीरियड के बाद, जो कि मेरे एग्जांपल में था सिक्स मंथ बाद। यहां तक मेरी बात हो गई थी, लेकिन इसमें क्या है, मैच्योरिटी पे हम कैश में सेटल ही नहीं कर पा रहे थे, मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि गेन लॉस कितने अमाउंट का है। इसके लिए कॉन्ट्रैक्ट में एक चीज और डाली गई, ये जो बैटिंग है जिस पे इंटरेस्ट रेट पे बैटिंग लगा रहे हो वो होगी for a loan of certain maturity, for a loan of certain maturity, यानी it is a contract with bank for betting on interest rate for a loan of certain maturity, यानी आज से सिक्स मंथ बाद जो इंटरेस्ट रेट थ्री मंथ्स के टेन लाख रुपीज वाला लोन है उसकी टेन परसेंट से ऊपर चली जाएगी। समझ में आया? इतना पॉइंट ऐड हो जाता है, बस इंटरेस्ट रेट के अकॉर्डिंग सोचना है। कंसेप्ट वही है डेरिवेटिव वाले, बस इंटरेस्ट रेट के अकॉर्डिंग सोचना है। सोचे बिना ये चैप्टर नहीं हो सकते, बिना लॉजिक के। कोई सोचे मैं रट के कर लूं तो रट के आप जो स्टेप्स हैं नोट्स में लिखे हुए वो फॉलो कर लेना, मार्क्स तो मिल जाएंगे, पर कभी कॉन्फिडेंस नहीं आएगा इस चैप्टर में, ये वाली चीज है। देखिए अब आगे, अब आगे तो नॉर्मल है, सिंपल सा। <coughs> अब इसे मैं आपको कैश सेटलमेंट तो बताया, पर मैं इसे ना नॉर्मल तरीके से भी बता सकता हूँ, जो आप फिजिकल डिलीवरी सेटलमेंट के अकॉर्डिंग। मैं बैंक वाले के साथ ऐसा भी बोल सकता था कि मैं आपसे सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स का टेन लाख रुपीस का लोन टेन परसेंट पे ले लूंगा। मैं सिक्स मंथ्स का से सिक्स मंथ बाद टेन लाख रुपीस का लोन थ्री मंथ्स के लिए आपसे टेन परसेंट पे ले लूंगा। ये भी मैं कॉन्ट्रैक्ट कर सकता हूँ। ये मेरा अपसाइड बैटिंग का ही कॉन्ट्रैक्ट है, अपसाइड बैटिंग का ही कॉन्ट्रैक्ट है। क्योंकि देखो मैं लोन लेने की बात कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि जीरो टाइम पे मुझे लग रहा है यार आज से सिक्स मंथ बाद मुझे टेन लाख रुपीस के लोन की जरूरत पड़ेगी। टेन लाख रुपीस का थ्री मंथ्स के लिए मुझे लोन चाहिएगा सिक्स मंथ बाद, पर मुझे मनी मन डर क्या लग रहा है मार्केट में सिक्स मंथ बाद अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ गई तो उसी रेट पे लोन मिलेगा। तो आपने बोला कि सर उसका तो कोई सोल्यूशन नहीं है, लोन तो तभी मिलेगा, लेकिन मुझे डर लग रहा है मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगी। तो आपने मुझे एक सजेशन दिया सर आज ही लोन लेके बैठ जाओ। तो भाई मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ जो आज ही लोन लेके बैठ जाऊँ। लोन की जरूरत कब है? सिक्स मंथ बाद। सिक्स मंथ का बिना बात में इंटरेस्ट भरना पड़ेगा भाई मुझे, बेवकूफ़ नहीं हूँ जो आज ही लोन लेके बैठ जाऊँ इस डर से कि इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी। तो इसका बस एक ही सोल्यूशन है, आप डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो जाइए, अपने आप को हेज कर लीजिए। इस चैप्टर का मेन फोकस हेजिंग वाले पार्ट पे, तो वो साथ ही साथ बता रहा हूँ कि ऐसे भी आप सोच सकते हो। अब इसमें मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ, पर प्रैक्टिकल लाइफ में कैश सेटलमेंट ही होता है, इसलिए हम उसी की बात करेंगे। एग्जाम में भी उसी तरीके से क्वेश्चन होंगे, पर मैं आपको समझा रहा हूँ। अल्टीमेटली क्रक्स वही आएगा, भी वेरीफाई भी करवा दूंगा आपको, क्लास में वेरीफाई भी करवाया था। तो मैं बैंक को बोल सकता हूँ मुझे डर क्या लग रहा है इंटरेस्ट रेट बढ़ने का, तो यार मैं आज ही कॉन्ट्रैक्ट कर लूँ कि टेन परसेंट पे आपसे लोन ले लूंगा, फिर मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ गई तो मुझे कोई दिक्कत नहीं। तो ये अपसाइड बैटिंग का ही कॉन्ट्रैक्ट है, जिसे हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट टू बाय। ठीक है, प्रोफेशनल लैंग्वेज में contract to buy, contract to sell होता था ना। कॉन्ट्रैक्ट टू बाय का मतलब upside betting, contract to sell मतलब डाउनसाइड बैटिंग, याद आ रहा होगा डेरिवेटिव चैप्टर में। तो बस अब आगे वही लिखा है, if as per our expectations. अब अगर हमारी एक्सपेक्टेशंस, हमें फीलिंग आ रही है, हमें लग रहा है, डर लग रहा है या फीलिंग आ रही है कि इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में बढ़ने वाली है, तो हमें बताओ FRA में क्या करनी चाहिए? अपसाइड बैटिंग। अरे भाई मुझे लग रहा है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में बढ़ेगी तो क्या करूं? अपसाइड बैटिंग, यानी कॉन्ट्रैक्ट टू बाय। याद आ रहा है डेरिवेटिव्स में कॉन्ट्रैक्ट टू बाय का मतलब क्या होता है? अपसाइड बैटिंग प्रोफेशनल लैंग्वेज में, तो बाय FRA. ऐसे ही अगर मुझे लग रहा है फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट गिरने वाली है, यानी जो चीज होने वाली है, जिस चीज का डर है वही मैं कर लूंगा, उसी पे मैं शर्त लगा लूंगा, यानी डाउनसाइड बैटिंग कर लूंगा इंटरेस्ट रेट पे। यानी डाउनसाइड बैटिंग का मतलब कॉन्ट्रैक्ट टू सेल, यानी FRA सेल करने का।
तो क्वेश्चन में टेक्निकल लैंग्वेज में बोले बाय FRA तो घबराना नहीं, अपसाइड बैटिंग करें। अरे ये बेसिक बात है, डेरिवेटिव्स में सिखा चुका हूँ, यहाँ वापस से रिवाइज कराइए। अगर किसी का इसमें अभी भी डाउट रहता है ना तो आपने डेरिवेटिव्स को समझा ही नहीं है, आपके ऊपर से गया है या फिर आपने पढ़ा ही नहीं है। बहुत आसान चैप्टर है, फीलिंग से समझो। तो आपको बस कुछ नहीं करना होता, जिस बात का डर है उसी पे शर्त लगानी होती है। जैसा कि मैंने आपको बताया था, एक मूवी का सॉन्ग है, जिस बात का डर है वही करके दिखा दूंगा, तो आपको वही करना होता है। अब वो वहां पे किस रेफरेंस में बोलता है वो रेफरेंस आपको सोचना नहीं है, और उस मूवी के सॉन्ग को वीडियो के साथ प्ले नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पे फोकस करना, वरना आप बहक जाओगे। देखिए अब आगे एग्जाम्पल देखिए, अब मैंने जो चीज आपको बोली वही इस एग्जाम्पल में लिखी है। A bank is offering FRA for a loan of three months after six months from now at ten percent per annum. एक बैंक जो है वो FRA दे रहा है थ्री मंथ्स का loan after six month from now, आज से छह महीने बाद थ्री मंथ्स के लोन के ऊपर FRA दे रहा है किस रेट पे, टेन परसेंट पर एनम। जो मैं अभी मैं एग्जांपल दे रहा था उसी को लिखा है मैंने क्वेश्चन फॉर्मेट में। इसे हम six by nine F R A भी बोलते हैं, मल्टी ब्रैकेट में देख रहा होगा आपको। अब इसको एक्सप्लेन करूंगा क्या चीज है, उसको एक बार इग्नोर करना। तो अगर हमें लगता है हमारी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग Interest RATE सिक्स मंथ बाद बढ़ने वाली है, तो हम FRA बाय करने का कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे टेन परसेंट पे, यानी अपसाइड बैटिंग। और अगर हमें लग रहा है Interest RATE गिरने वाली है तो हम FRA सेल करने का यानी डाउन साइड बैटिंग कर देंगे टेन परसेंट के ऊपर। समझ में आ गया? बस सिंपल सा कंसेप्ट है। FRA की कोटेशन अब आप समझ लीजिए, जो ऊपर मैंने ब्रैकेट में लिखा था ना six by nine F R A, जो भी मैं एग्जांपल दे रहा था आपको, आज से सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स के लोन के लिए Interest RATE पे बैटिंग, तो उसका मतलब क्या था, उसे हम बोलते हैं कोटेशन, FRA की quotation six by nine F R A. अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है FRA for a loan of three months after six months from now. देखो FRA की कुछ कोटेशन है जो प्रैक्टिकल लाइफ में लिखी जाती है। अगर मान लीजिए आपके सामने लिखा आ रहा है six by nine F R A, देखिए six by nine F R A, इसका मतलब क्या है, देखो इसमें जो मल्टीप्लाई का साइन है ना, इसे बाय की तरह रीड किया जाता है, B Y by six by nine F R A. Practical life में बैंक आपको ऐसे ही कोट करके देता है, तो एग्जाम में भी देखने को मिले तो घबराना नहीं है, नॉर्मल बातें हैं, बस समझ लो एक बार के लिए, कोई काम का नहीं है। बस क्वेश्चन देख के ऐसे घबराओ ना, आपको समझ में आए क्या लिखा हुआ है इसलिए बता रहा हूँ। तो इसका मतलब है कि आज से सिक्स मंथ बाद पहला जो सिक्स है वो रिफ्लेक्ट करेगा आज से सिक्स मंथ बाद, यानी सिक्स मंथ के एंड से सिक्स मंथ बाद, आज से सिक्स मंथ बाद, ठीक है, आज से सिक्स मंथ बाद के लिए हम बैटिंग लगा रहे हैं। किस चीज के ऊपर, थ्री मंथ्स के लोन के लिए। यहाँ से देखो सिक्स से नाइन के बीच में गैप कितना है, यानी सिक्स मंथ बाद नाइन्थ मंथ के एंड तक, सिक्स मंथ एंड से लेके ninth month end, six month end से लेके नाइन्थ मंथ एंड, यानी तीन महीने के लिए जो लोन चलेगा। आज से सिक्स मंथ बाद जो थ्री मंथ्स के लिए लोन चलने वाला है उस पर बैटिंग लगा रहे हैं। इसका मतलब ये है, यानी यहां से तो लोन स्टार्ट होगा सिक्स मंथ बाद से और चलेगा कहां तक, आज से नाइन्थ मंथ, यानी सिक्स मंथ से काउंट करेंगे तो थ्री मंथ। समझ में आ रहा है, यानी आज से सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स के लोन के लिए बैटिंग हो रही है, इसका मीनिंग ये है। समझ में आएगा, बहुत सिंपल सा है। तो इन दोनों के बीच का गैप यानी कितने टाइम का लोन, और ये पहला वाला सिक्स रिफ्लेक्ट कर रहा है, आज से सिक्स मंथ बाद की बैटिंग हो रही है। समझ में आया? तो कई बार क्वेश्चन में ऐसा देगा कि हमने एक six by nine F R A ten percent पे बाय कर लिया। सर ये क्या बता दिया आपने, तो हमें upside down side betting normally समझाया एग्जाम में, तो ऐसा आ रहा है आपको तो पढ़ाना ही नहीं आता, क्या पढ़ा रहे हो आप लोग, कुछ नहीं है, बस अब बेसिक आप समझ लो।
मैंने टेन परसेंट पे FRA बाय किया, पहली चीज तो ये देखो, तो बाय करने का मतलब है, FRA बाय करने का मतलब अपसाइड बैटिंग करिए टेन परसेंट पे। अब सिक्स बाई नाइन का मतलब क्या है, आज से सिक्स मंथ बाद टेन परसेंट से इंटरेस्ट रेट ऊपर चली जाएगी, किसके लिए, थ्री मंथ्स वाले लोन के लिए। उसी चीज को बस क्वेश्चन में इतना शॉर्ट में लिख सकता है, आपको इंटरप्रिटेशन करना आना चाहिए। ऐसे ही three by nine F R A, three by nine F R A यानी आज से थ्री मंथ्स बाद सिक्स मंथ्स का लोन, थ्री और नाइन के बीच में गैप कितना है, सिक्स, आज से थ्री मंथ्स बाद सिक्स मंथ्स का लोन खत्म। ऐसे ही आपका देखो यहाँ पे मैंने लिखा है three by six F R A, आज से थ्री मंथ्स बाद थ्री मंथ्स का लोन, पहला थ्री किसको रिफ्लेक्ट कर रहा है, आज से थ्री मंथ्स बाद, और थ्री और सिक्स के बीच में गैप कितना है, थ्री मंथ्स, यानी आज से थ्री मंथ्स बाद थ्री मंथ्स के लोन के लिए बैटिंग। इस बार two V three F R A, ये एक स्पेशल चीज क्या है सर, अगर एक्स की जगह बीच में वी आ जाए तो इसका मतलब ये ईयर्स को रिफ्लेक्ट करेगा, बाकी इंटरप्रिटेशन वही है। अभी तक हम मंथ्स की बात कर रहे थे, अब क्या हो जाएगा, आज से टू ईयर्स बाद, आज से टू ईयर्स बाद वन ईयर का लोन, आज से टू ईयर्स बाद वन ईयर का लोन, टू और थ्री के बीच में गैप कितना है, वन का ना। अगर यहाँ पे मल्टीप्लाई का साइन होता है, एक्स, एक्स का साइन होता तो हम क्या बोलते हैं, आज से टू मंथ्स बाद वन मंथ का लोन। अगर बीच में वी का साइन आ गया तो मंथ की जगह आप क्या बोलना चालू कर दोगे, ईयर्स। तो आज से दो साल बाद एक साल के लोन के लिए बैटिंग, आज से दो साल बाद एक साल के लोन के लिए, लोन के इंटरेस्ट के लिए बैटिंग, बस खत्म। इतना सिंपल सा है, ये आपको इंटरप्रिटेशन समझने हैं। इसके बाद एक interpretation of F R A rates आपको पता होना चाहिए। कई बार दो रेट्स क्वेश्चन में गिवन हो सकते हैं, एक आध क्वेश्चन में, ये फालतू पॉइंट है, बस आपको ये भी पता होना चाहिए, एक बार ध्यान से देख लीजिए ये क्या चीज है। Six by nine F R A, देखो सपोज आपको ये दिया हुआ है six by nine F R A, आप बैंक के पास गए, आप बैंक के पास चले गए और बैंक को बोला कि मुझे FRA में एंटर करना है सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स के लोन के लिए, तो यानी वो six by nine F R A की कोटेशन देगा, आपको मेन्यू कार्ड पकड़ाएगा, जैसे रेस्टोरेंट में जाते हो तो मेन्यू कार्ड में आइटम का नाम है six by nine F R A, सामने होगी उसकी प्राइस। अब प्राइस में दो प्राइस दिख रही है, नाइन परसेंट और टेन परसेंट। सर बैटिंग किस पे लगाऊं, मेरी मर्जी से किसी पे भी लगा दूं क्या, नाइन परसेंट टेन परसेंट, ये है क्या इसका मीनिंग? ये नहीं है, इन दोनों में से एक ही परसेंटेज पे बैटिंग लगेगी। तो सर बैंक वाला पागल है क्या, फिर दो दो रेट क्यों दिया, दो परसेंटेज क्यों दिया? उसका लॉजिक है, समझिएगा। अगर आपको अपसाइड बैटिंग करनी है, अपसाइड बैटिंग करनी है नहीं FRA बाय करना है तो हाई रेट पे लगेगा, हमेशा याद रखना हाई रेट पे। अगर मुझे अपसाइड बैटिंग का कॉन्ट्रैक्ट करना है ना तो टेन परसेंट पे होगा, बस बात खत्म, ये ध्यान रखना। और अगर मुझे डाउन साइड बैटिंग का कॉन्ट्रैक्ट करना है यानी FRA में सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट करना है तो नाइन परसेंट पे होगा। तो किस पे होगा, नाइन परसेंट पे होगा, बस इतना सा पॉइंट है। यानी अपसाइड बैटिंग का कॉन्ट्रैक्ट टेन परसेंट पे होगा और डाउन साइड बैटिंग का करना है तो नाइन परसेंट पे। सर इसका और कोई भी लॉजिक है क्या? बिल्कुल है, बहुत सारे लॉजिक है जो क्लास में बताए थे, थोड़ा बहुत यहाँ पे वापस बता रहा हूँ। देखिए अपसाइड बैटिंग का मतलब है कॉन्ट्रैक्ट टू बाय और डाउन साइड बैटिंग का मतलब है कॉन्ट्रैक्ट टू सेल। तो हम एज अ कस्टमर बैंक के पास जाते हैं, तो अगर आप एज अ कस्टमर किसी भी दुकानदार के पास जाते हो तो जो कस्टमर है ना वो हमेशा एडवर्स सिचुएशन में रहता है। यानी कस्टमर दुकानदार से कोई चीज़ खरीदता है ना तो वो उसे महंगी मिलती है, और दुकानदार को कोई चीज़ बेचता है ना तो सस्ते में बिकती है। तो मैं खरीदूंगा तो महंगी रेट लगेगी और बेचूंगा तो सस्ती रेट। इसको एक और तरीके से समझ सकते हो। देखो ये FRA रेट क्या एक तरीके से लोन लेने की रेट ही तो है। भाई मैंने क्या बोला, आज से सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स का लोन लूंगा तो बताओ रेट, या फिर आज से सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स के लिए मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा। अरे भाई यहाँ पे मैंने ऊपर इंटरप्रिटेशन दिया था एक और कि इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में गिरने का हमें डर लग रहा है, वो कब लगेगा? आज से सिक्स मंथ बाद मुझे मान लो इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा क्योंकि मेरे पास कोई पैसा आएगा थ्री मंथ्स के लिए, उसको इन्वेस्ट करना है आज से सिक्स मंथ बाद, तो मुझे डर क्या लगेगा इंटरेस्ट रेट गिरने का, ना कि बढ़ने का। तो उस केस में मैं डाउन साइड बैटिंग करूंगा, समझ गए। तो उसके लिए मैं FRA कॉन्ट्रैक्ट कर सकता हूँ, FRA कर सकता हूँ बिल्कुल। तो मैं इन्वेस्टर भी हो सकता हूँ और बोरोवर भी हो सकता हूँ। तो आज बैंक के पास अगर आप जाते हो नॉर्मली, FRA वगैरह भूल जाओ, आप बोलो बैंक को कि मुझे लोन चाहिए, बैंक ने बोला टेन परसेंट इंटरेस्ट, मैंने बोला मैं आपको लोन देना चाहता हूँ, यानी मैं बैंक में पैसा इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, बैंक बोलेगा सेवन परसेंट इंटरेस्ट। ये तो आप समझते हो ना, ये तो आप जानते हो, बैंक से जब भी आप लोन लेते हो बैंक ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज करता है, पर बैंक में पैसा जमा कराते हो तो कम इंटरेस्ट मिलता है आपको। सेम वही चीज है, टेन परसेंट की रेट कब लग रही है? क्योंकि मैं अपसाइड बैटिंग कर रहा हूं जब, ठीक है, जब मैं लोन लेने जाऊंगा, ठीक है, मैं लोन लेने जाऊंगा, मैं बोरोवर हूंगा, मुझे मान लो फ्यूचर में पैसा लोन लेना है बैंक से, तो मुझे डर लगेगा किस चीज का, इंटरेस्ट रेट बढ़ने का, यानी अपसाइड बैटिंग करनी है। तो बोरोवर करता है अपसाइड बैटिंग, तो बोरोवर को कौन सी रेट लगती है, ज्यादा वाली। और अगर मान लो फ्यूचर में मुझे डर लग रहा है, हाँ मुझे फ्यूचर में पैसा इन्वेस्ट करना है आज से सिक्स मंथ बाद, तो मुझे डर लगेगा इंटरेस्ट रेट गिरने का, तो मैं क्या करूंगा, डाउन साइड बैटिंग। तो इन्वेस्टर जो होता है उसको क्या करनी होती है, डाउन साइड बैटिंग। तो इन्वेस्टर का जो इंटरेस्ट रेट होती है वो कौन सी होती है, कम वाली। तो डाउन साइड बैटिंग के लिए कम वाली रेट। बहुत सारे लॉजिक्स और भी हैं, बट मैंने कुछ मेन मेन आपको बता दिए हैं, ध्यान रख लेना, फालतू सा पॉइंट है। कम वाली interest rate F R A sell यानी डाउन साइड बैटिंग के लिए होती है, ज्यादा वाली रेट FRA बाय यानी अपसाइड बैटिंग। बस इतना सा ध्यान रख लेना, कोई काम का नहीं है आगे। अब देखिए FRA में फाइनल सेटलमेंट ऑलरेडी समझा चुका हूँ, FRA आपने पूरा पढ़ लिया। अब FRA मैंने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया बैंक के साथ, सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स के लोन पे मैंने बैटिंग लगा ली, ठीक है, थ्री मंथ्स के टेन लाख के लोन पे मैंने बोला टेन परसेंट से ऊपर चला जाएगा इंटरेस्ट सिक्स मंथ बाद। अब इसका सेटलमेंट करना है, यानी प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट और लॉस ऑन FRA जिसे हम बोलते हैं फाइनल सेटलमेंट। इसका फॉर्मूला है अमाउंट निकालने का, प्रॉफिट और लॉस का अमाउंट कितना है, ठीक है सर, अमाउंट निकाल लेंगे। पर डेरिवेटिव्स में जैसे मैंने बताया था, अमाउंट निकालने पे कैसे पता चलेगा कि वो प्रॉफिट है कि लॉस, वो अमाउंट से पता नहीं चलता। वो कैसे पता चलता है, एक चार्ट से, एक लॉजिक से। तो हाँ, हम आप देखिए जो अमाउंट आप कैलकुलेट करोगे वो मैंने सिखाया है, बाकी इस फॉर्मूला से वापस सिखाऊंगा। पहले आप समझो कि जो अमाउंट आप निकालोगे मैच्योरिटी पे, आपको प्रॉफिट हुआ कि लॉस, पहले वो तो जज कर लो। आप कैश सेटलमेंट करोगे तो आपको प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ वो आप जज करो। वो कैसे जज करोगे, बिल्कुल सिंपल सा। इनिशियली मैंने FRA बाय करने का कॉन्ट्रैक्ट किया था, यानी अपसाइड बैटिंग करी थी, तो मैच्योरिटी पे अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट ज्यादा हो गई होगी, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जिस रेट पे किया था FRA की जो रेट थी, तो यानी मैं जीत गया, प्रॉफिट। यहाँ पे आरआर का मतलब क्या है, reference rate, market interest rate, ठीक है। अब इसको अपन देखेंगे, मार्केट इंटरेस्ट रेट को आरआर बोलते हैं, रेफरेंस रेट बोलते हैं। एफआर का मतलब Forward Rate Agreements के अंदर जो रेट बताई गई है, एफआर का मतलब फॉरवर्ड रेट FRA के अंदर जो कॉन्ट्रैक्ट वाली रेट थी टेन परसेंट अपने एग्जांपल में। तो अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट मैच्योरिटी पे ज्यादा हो गई और कॉन्ट्रैक्ट वाली रेट कम थी तो मैं जीत गया अपसाइड बैटिंग में, प्रॉफिट। अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट कम हो गई और कॉन्ट्रैक्टेड रेट ज्यादा थी तो मैं हार गया, लॉस। ऐसे ही इनिशियली अगर मैंने FRA सेल किया था यानी डाउन साइड बैटिंग, तो मैच्योरिटी पे अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट ज्यादा हो गई और FRA की रेट कम है तो यानी मैं हार गया। और अगर मार्केट में रेट कम हो गई और मैंने FRA की जो रेट करी थी वो ज़्यादा है तो मैं जीत गया, क्योंकि मैंने डाउन साइड बैटिंग ही बोली थी। सिंपल सा है, वही लॉजिक है, कुछ स्पेशल नहीं है। अब सर अमाउंट कैसे कैलकुलेट करेंगे, उसका आपने एक फॉर्मूला लिख रखा है, सर ये रटना पड़ेगा क्या, याद करना पड़ेगा? अरे कोई फॉर्मूला नहीं है, बेसिक कंसेप्ट है, बचपन से सीख रहे हो, अभी सिखाया है, ठीक है। अभी देख लो ये क्या है फॉर्मूला, अपने आप याद हो जाएगा। मैंने अभी कैलकुलेशन करी थी, देखिए आज से सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स के लोन के लिए, तो मैंने एक टाइमलाइन बनाई पूरी नाइन मंथ्स की। तो आज से सिक्स मंथ बाद देखो यहाँ पे, आज से सिक्स मंथ बाद, आज से सिक्स मंथ बाद हम बात कर रहे हैं थ्री मंथ्स का लोन, ठीक है। तो वो जो थ्री मंथ्स का लोन है टेन लाख रुपीस का, उस पर हम बैटिंग कर रहे हैं कि इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट से ऊपर चली जाएगी, यानी FRA के अंदर जो एफ आर वाली रेट है, कॉन्ट्रैक्टेड रेट है, वो कितनी है, टेन परसेंट। इस पर अपसाइड बैटिंग करी है हमने। सिक्स मंथ्स के एंड में आज के दिन पता चल जाएगा कि हम बैट जीते हैं कि आ रहे हैं। तो आज के दिन मार्केट में इंटरेस्ट रेट होगी ट्वेल्व परसेंट, इसे हम बोल देंगे आर आर रेफरेंस रेट। समझ में आया? तो मैंने क्या करी थी, अपसाइड बैटिंग में जीत गया, टू परसेंट का मुझे फायदा हो गया, बैंक वाला मुझे टू परसेंट पे करेगा। किसका, टेन लाख का टू परसेंट इंटू थ्री मंथ्स का लोन था, थ्री बाई ट्वेल्व आपको सेटलमेंट आता है। पर मैं आपको देखो लॉजिकली इसको कैलकुलेट करके बताता हूँ कैसे होगा। अगर हम कैश सेटलमेंट छोड़े, एक बार सोचना, सिक्स मंथ के एंड में मुझे लोन चाहिए था नाइन्थ मंथ के एंड तक, यानी थ्री मंथ्स का। अगर मैं ये FRA नहीं करता, कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता, तो आज के दिन मार्केट में इंटरेस्ट रेट, आज का दिन जब मैं बोल रहा हूँ, आप इसका मतलब क्या है, सिक्स मंथ के एंड में जब मुझे लोन चाहिए तो उस दिन मैं ट्वेल्व परसेंट पे लेता, जो भी मार्केट में रेट अगर कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता तो टेन लाख पे ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट लगता, थ्री मंथ्स का इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, यानी थर्टी थाउजेंड मुझे इंटरेस्ट पे करना पड़ता मैच्योरिटी पर। समझ में आई? लेकिन FRA कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से अगर मैं मानूं फिजिकल डिलीवरी सेटलमेंट हो रहा है, बैंक वाले से मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया कि मैं आपसे लोन ले लूंगा सिक्स मंथ बाद टेन परसेंट की रेट पे थ्री मंथ्स का, तो यानी मुझे टेन लाख का लोन टेन परसेंट पे पड़ गया, थ्री मंथ्स का इंटरेस्ट यानी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड इंटरेस्ट देना पड़ा। यानी कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड इंटरेस्ट देना पड़ा, वरना थर्टी थाउजेंड देना पड़ता है, यानी फाइव थाउजेंड का मुझे गेन नजर आ रहा है। अब मैं इसे कैश सेटलमेंट में दिखा देता हूँ, ठीक है। फाइव थाउजेंड का गेन नजर आ रहा है ना अब कैश सेटलमेंट में। टेन लाख का लोन की हमने कॉन्ट्रैक्ट किया था, ट्वेल्व परसेंट रेट हो गई, टेन परसेंट पे लगाई थी अपसाइड बैटिंग, यानी टू परसेंट का फायदा। थ्री मंथ्स के लोन पे बैटिंग करी थी, यानी फाइव थाउजेंड का गेन, वही सेम अमाउंट आएगा। ये आपका गेन है, बस यही है FRA में गेन लॉस। तो सर यही गेन लॉस है फाइनल, यही गेन लॉस है, पर इसमें एक छोटा सा ट्विस्ट है जो हमारा इंस्टीट्यूट करता है, लॉजिकली इस टॉपिक के लिए करता है। जनरली इंस्टीट्यूट कहीं नहीं करता, बस इस टॉपिक में करता है, तो हमें भी इसमें ध्यान रखना क्योंकि इसमें प्रैक्टिकल लाइफ में भी ऐसा ही होता है। अब इसको प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे होता है, क्यों होता है, वो थोड़ा सा रीजन बता देता हूँ, देखिएगा क्या चीज़ हो रही है। देखो <clears throat> प्रैक्टिकली अगर मैं बात करूँ तो मैं लोन मार्केट रेट पे लेता या FRA की रेट पे लेता, तो लोन के इंटरेस्ट का सेटलमेंट कब होता, नाइन्थ मंथ के एंड में, यानी सिक्स मंथ से थ्री मंथ्स बाद जब लोन कंप्लीट होता तभी तो इंटरेस्ट पे करता। लोन लेते से ही सिक्स मंथ के एंड में थोड़ी ना इंटरेस्ट में पे कर देता। तो ये जो फाइव थाउजेंड का जो गेन है, फाइव थाउजेंड का जो गेन है मुझे कहाँ होना चाहिए, नाइन्थ मंथ के एंड में हो रहा है ये गेन। ये फाइव थाउजेंड का गेन मुझे नाइन्थ मंथ के एंड में हो रहा है, नाइन्थ मंथ के एंड में हो रहा है। एक्चुअल अगर मैं फिजिकल डिलीवरी के रूट से जाऊँ तो नाइन्थ मंथ के एंड में मुझे फाइव थाउजेंड का गेन नजर आ रहा है।
पर मैं बैंक वाले के साथ सिक्स मंथ के एंड में मुझे मार्केट इंटरेस्ट रेट पता चल गई तो मैं डायरेक्टली यहाँ कैश सेटलमेंट कर सकता हूँ और प्रैक्टिकल लाइफ में यहीं पे यहीं पे कैश सेटलमेंट कर लिया जाता है। सिक्स मंथ के एंड में यहीं पे कैश सेटलमेंट कर लिया जाता है। मैं बैंक वाले को बोलूंगा देख यार ट्वेल्व परसेंट मार्केट में हो गई, साफ साफ पता चल रहा है मुझे टू परसेंट का फायदा है, मैं तुझे एक्चुअल मतलब अपन मैच्योरिटी तक का वेट कर रहे हैं और उस दिन मैं एक्चुअल में लोन वगैरह लूँ, उस अकॉर्डिंग गेन निकालें, कोई सेंस नहीं बनता, यहीं पे अपन कैश में सेटल कर लेते हैं। बैंक वाले से ये बात हुई और प्रैक्टिकल लाइफ में भी यही होता है, कैश सेटलमेंट। एक्चुअल में अगर मुझे लोन चाहिए तो मार्केट रेट पे मैं ले लूंगा, लेकिन FRA जो किया था उसका मैं कैश सेटलमेंट कर लूंगा, तो अल्टीमेटली मेरे को उतना ही इंटरेस्ट पड़ जाता है। मैं भी वेरीफाई वो भी करवा दूंगा। तो कैश सेटलमेंट यहाँ होगा। गेन कहाँ हो रहा है? गेन हो रहा है नाइन्थ मंथ के एंड में, कैश सेटलमेंट हो रहा है सिक्स मंथ के एंड में। तो यार थ्री मंथ्स उसको पुल करके लाओ ना, पीवी करके लाओ, पीवी करके लाओ, सिंपल सा कंसेप्ट है। तो ये जो गेन आया ना आपका फाइव थाउजेंड का, इसका पीवी भी आपको करना पड़ेगा। पीवी कैसे करोगे, इसका लॉजिक है, सिंपल सी बात। अब बैंक वाला क्या बोलेगा, देख भाई तेरा गेन नाइन्थ मंथ के एंड में बनता है, आज क्या है सिक्स मंथ का एंड, यानी आज से थ्री मंथ बाद तेरा गेन बनता है। अब तू आज ही मांग रहा है तो भाई मैं तुझे पूरा पैसा नहीं दूंगा फाइव थाउजेंड। तू सोच ना, अगर मैं तुझे आज ये पैसा दे दूं तू तो मार्केट इंटरेस्ट रेट पे कहीं पे भी इन्वेस्ट करके रिटर्न कमाएगा इस पे, सिंपल सी बात है। तो आज मैं तुझे वो मार्केट इंटरेस्ट रेट से पैसा काट के दूंगा, क्योंकि भाई अगर मैं एक्चुअल में तेरा गेन नाइन्थ मंथ के एंड का है ये, तो मेरा मेरे पास ये राइट है कि मैं तुझे नाइन्थ मंथ के एंड में ये पैसा दूं, क्योंकि नाइन्थ मंथ के एंड का गेन है। तो यानी मैं थ्री मंथ्स के लिए मैं भी तो कहीं पे इन्वेस्ट कर सकता हूँ एज अ बैंक, लेकिन अगर मैंने तुझे आज ही दे दिया तो मेरे को ये अपॉर्चुनिटी लॉस हो रहा है ना। कितने का मार्केट इंटरेस्ट रेट क्या है ट्वेल्व परसेंट, तो इसको पीवी किससे करते हैं, मार्केट इंटरेस्ट रेट से। क्यों? क्योंकि ये पैसा तो मार्केट इंटरेस्ट रेट पे इन्वेस्ट होगा ना अब तो। तो यानी फाइव थाउजेंड रुपीज का गेन है, ये सिक्स नाइन्थ मंथ के एंड में होगा, सिक्स मंथ का एंड है, यानी थ्री मंथ्स बाद होगा ये गेन। तो थ्री मंथ पहले पीवी करके लाना है तो वन प्लस आर, यही तो पीवी करने का तरीका होता है। आर क्या है, twelve percent market interest rate, R R reference rate. लेकिन पूरे ट्वेल्व मंथ्स बाद पुल नहीं करना, हमें थ्री मंथ्स बाद पुल करना है। देखो यहाँ पे थ्री मंथ से पुल करना है, नाइन्थ मंथ के एंड से सिक्स मंथ के एंड में लाना है। देखो पुल कहाँ से कहाँ तक करना है, बेसिक्स ऑफ पीवी आपको पता होनी चाहिए। बेसिक्स ऑफ AFM में पढ़ाया था पीवी का कंसेप्ट, अगर वो नहीं आता तो आप नहीं समझोगे पीवी करना। हम यहाँ पे पीवी करके नहीं ला रहे हैं, आज हम यहाँ खड़े हैं, यहाँ कैश सेटलमेंट कर रहे हैं। तो यहाँ से यहाँ के बीच में गैप कितना है, थ्री मंथ्स का। तो सर थ्री मंथ्स का पीवी लेना है ना हमें, तो थ्री मंथ्स का पीवी करना है, बस हो गया। तो ये आ गया फोर एट फाइव फोर। आप वेरीफाई कर लो, अगर फोर एट फाइव फोर को ट्वेल्व परसेंट थ्री मंथ्स के लिए इन्वेस्ट किया जाना तो ये फाइव थाउजेंड ही बनेगा। तो यानी four eight five four final cash settlement है जो आज के दिन मुझे मिल जाएगा बैंक की तरफ से। समझ में आया? यही मेरा FRA है, बस कंप्लीट है, ये गेन लॉस कंप्लीट हो चुका है, यही फॉर्मूला है। अब प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होता है ना, FRA का कैश सेटलमेंट ही होता है। अब आपको एक्चुअल में अगर मान लो मुझे लोन की जरूरत थी आज के दिन, तो मैं मार्केट इंटरेस्ट रेट पे ले लूंगा लोन। फिर सर FRA का फायदा क्या हुआ, देखो तो सही, मार्केट इंटरेस्ट रेट पे लूंगा तो थर्टी थाउजेंड का थ्री मंथ बाद इंटरेस्ट भरना पड़ेगा।
लेकिन आज के दिन FRA कर लिया था तो 4854 का गेन भी हुआ है, इसको मार्केट में इन्वेस्ट करूंगा तो 3 मंथ बाद ये 5000 का बेनिफिट नजर आएगा। 30,000 माइनस 5,000 यानी 25,000, वही FRA की रेट पड़ी कि नहीं पड़ी। तो आप कैश सेटलमेंट करो या फिजिकल करो एक ही बात है। तो प्रैक्टिकल लाइफ में कैश सेटलमेंट होता है और एग्जाम में भी वही करेंगे, ठीक है। एक्चुअल में तो लोन आपको जो मार्केट रेट है उसी पे मिलेगा, लेकिन आप FRA वगैरह जो भी करोगे उसमें गेन लॉस आपको कैश सेटल हो जाएगा। ये प्रैक्टिकल लाइफ की बातें हैं। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। फाइनल सेटलमेंट का अब अमाउंट देखो, वही फॉर्मूला एन यानी नोशनल प्रिंसिपल अमाउंट, यानी आपने कॉन्ट्रैक्ट कितने अमाउंट के लिए किया, लोन का अमाउंट नोशनल प्रिंसिपल होता है वो मैं, मैं बोल रहा हूँ ना कैश सेटलमेंट होता है, एक्चुअल में तो लोन लेना ही नहीं, तो आप कितने भी अमाउंट के लिए कर सकते हो। Into R R minus F R, R R यानी reference rate, market interest rate minus contracted rate, वही तो डिफरेंस ले रहे थे। Multiply by time of loan, number of days या months of FRA loan divide by 365 या 12, डिवाइड में 1 प्लस आर आर यानी मार्केट रेट से पीवी करना है, लेकिन मल्टीप्लाई बाय टाइम, कितने टाइम का, क्योंकि लोन का कितना टाइम था उसी अकॉर्डिंग तो पीवी करके लाना था आपको, FRA लोन का पीरियड जो भी बताया गया था। बस ये फॉर्मूला है, गेन लॉस का मीनिंग समझा दिया, कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए नेक्स्ट इसमें टॉपिक है FRA के अंदर ही थियोरेटिकल या फेयर FRA रेट, बिल्कुल फालतू टॉपिक है ये, मैं आपको बता दूं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम कचरा, ना सिलेबस का पार्ट बनता है, एक आध क्वेश्चन में बहुत पहले कभी आया हुआ है जो कि मॉड्यूल में भी नहीं है, ठीक है, वो बहुत पहले के फालतू कचरा क्वेश्चन ही है, तो उसकी वजह से बस मैंने थोड़ा सा बताया हुआ है, बाकी कोई काम का नहीं, तो इसको आप स्किप भी कर सकते हो, पर एक बार देख लो फटाफट से, मेरी तो रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है पढ़ाना, तो क्लास में डिटेल में पढ़ाया था, यहाँ फटाफट से थोड़ा सा बता देता हूँ। देखो क्या होता है, हम FRA में एंटर करते हैं, मैंने बैंक को बोला कि आज से 6 मंथ बाद 3 मंथ्स का जो लोन है उस पर आप 10% के ऊपर जाएगा, इस पर हम बैटिंग लगा रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट हमने म्यूचुअली डिसाइड कर लिया। तो सर वो 10% की इंटरेस्ट रेट आई कहाँ से, मतलब जिस पे हम बेट कर रहे थे जिस इंटरेस्ट रेट पे, वो वो कैसे डिसाइड हुई? प्रैक्टिकल लाइफ में तो बैंक के ऊपर डिसाइडेड है, वो जो रेट कोट करेगा उस पर बैटिंग लगेगी, बात सिंपल सी है। प्रैक्टिकल लाइफ में तो बैंक कुछ भी बता सकता है, प्रैक्टिकल लाइफ में कुछ भी रेट दे सकता है, वो एक अलग मैटर है, लेकिन वो थियोरेटिकली फेयर रेट होनी क्या चाहिए, थियोरेटिकली फेयर FRA रेट होनी क्या चाहिए, थियोरेटिकल रेट क्या होनी चाहिए। वो जैसे हम डेरिवेटिव्स, इक्विटी डेरिवेटिव्स में पढ़ते थे pricing of forwards and futures में फेयर फ्यूचर की प्राइस होनी कितनी चाहिए, सेम वैसे ही यहाँ पे फेयर FRA की रेट होनी क्या चाहिए। तो सर फेयर का मतलब वाजिब रेट, जिससे किसी के साथ भेदभाव ना हो, यानी एज ए कस्टमर मेरे साथ कोई भेदभाव ना हो, ना बैंक को कोई दिक्कत हो। फेयर रेट थियोरेटिकली होनी क्या चाहिए, तो थियोरेटिकल फेयर FRA रेट वो रेट होती है जिसमें कंपनी यानी मैं इनडिफरेंट रहूं between two short period borrowing and full long period borrowing at once. Sir ये क्या बोल दिया, ये मैंने अपने कंसेप्ट के अकॉर्डिंग लिखा है, इसकी कोई डेफिनेशन नहीं है, अभी मैं एग्जाम्पल से आपको समझाऊंगा, समझ आ जाएगा। देखिए मैंने आपको समझाया था इसका एक एग्जाम्पल से। आज से 6 मंथ बाद मैं 3 मंथ्स के लोन की बात कर रहा हूँ, आज से 6 मंथ बाद 3 मंथ्स के लोन की बात कर रहा हूँ। तो मैंने एक टाइमलाइन बनाई, देखो यहाँ पे पूरे 9 मंथ्स की, जिसमें 6 मंथ्स का बीच में एक पीरियड रखा, ठीक है, 6 मंथ बाद 3 मंथ्स का लोन, इसी तरीके से अपन टाइमलाइन बना के समझते हैं।
अब यहाँ पे अगर देखो, अब नॉर्मली अगर अपन बात करें, मान लो एज ए कस्टमर मुझे नाइन मंथ्स का लोन चाहिए, टोटल नाइन मंथ्स का, आज ही नाइन मंथ्स का लोन चाहिए, टोटल आज ही नाइन मंथ्स का लोन चाहिए। तो मैं बैंक के पास गया, बताओ आज के दिन अगर मैं नाइन मंथ्स का लोन लूँ तो क्या रेट लोगे? उसने बोला eleven point five zero percent per annum की इंटरेस्ट रेट लगेगी, ठीक है, पर एनम है, नाइन मंथ्स के अकॉर्डिंग एडजस्ट हो जाएगा। फिर मैंने बोला आज से अगर मुझे सिक्स मंथ्स का लोन चाहिए जीरो टाइम से, तो क्या इंटरेस्ट रेट लोगे? उसने बोला ट्वेल्व परसेंट पर एनम। तो सर इंटरेस्ट रेट अलग अलग क्यों? ऐसा होता है प्रैक्टिकल लाइफ में। सर ये इंटरेस्ट रेट है तो पहली बात तो पर एनम है, ऐसा नहीं कि सिक्स मंथ्स के लिए ट्वेल्व परसेंट पे कर रहा हूँ और नाइन मंथ्स के लिए इलेवन पॉइंट फाइव, ये पर एनम की रेट है, एडजस्ट होगी। पर सर ऐसा क्यों सिक्स मंथ्स के लिए ले रहा हूँ तो ट्वेल्व परसेंट पर एनम बताई बैंक वाले ने और नाइन मंथ्स के लिए इतना? ये मार्केट की दुनिया में यही रूल है, ठीक है, प्रैक्टिकल लाइफ में हर जगह ऐसा चलता है। अरे भाई आप किसी दुकानदार का दुकानदार के पास जाते हो और बोलते हो कि मेरे को एक पेन चाहिए, तो बोलेगा दस रुपए का। मैं बोलूँ भैया हंड्रेड पेन्स लूंगा आपसे, तो बोलेगा हंड्रेड पेन लोगे तो आपको नाइन पॉइंट फाइव की रेट लगा दूंगा। समझ रहे हो ना आप? अगर किसी को ज्यादा बिजनेस देते हो तो वो आपको कुछ डिस्काउंट देता है। सेम बैंक क्या है, दुकानदार है भाई, आप उसके लिए कस्टमर हो, तो बैंक से अगर आप लोन लेते हो तो उसकी इंटरेस्ट की कमाई है। तो अगर मैं नाइन मंथ्स का लोन लूंगा तो उसने मुझे eleven point five percent interest quote किया, और अगर मैं सिक्स मंथ्स का लोन ले रहा हूँ तो उसने मुझे ट्वेल्व परसेंट का इंटरेस्ट कोट किया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे उसे सिक्स मंथ्स की इंटरेस्ट की कमाई होगी, यहाँ नाइन मंथ्स की कमाई होगी, तो यहाँ मैं उसे ज़्यादा बिजनेस दे रहा हूँ बैंक वाले को, इसलिए उसने मुझे इंटरेस्ट रेट में डिस्काउंट दिया। और ये प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा होता ही होता है, आप चाहे जाके चेक कर लेना। बात खत्म, बस इतना सा पॉइंट था अभी तक। तो। अब देखिए यहाँ पे अब अपने को थियोरेटिकल फेयर फॉरवर्ड रेट निकालने के लिए ये सब बातें क्यों कर रहा हूँ मैं, क्योंकि मैंने बोला फेयर रेट का मतलब जो वाजिब रेट हो जिससे किसी का नुकसान नहीं हो। अब हम बात करें आज से सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स के लोन के लिए, आज से सिक्स मंथ बाद के थ्री मंथ्स के लोन के लिए क्या रेट होनी चाहिए जो बैंक वाला आज के दिन कोट करे, यानी six by nine F R A की रेट क्या होनी चाहिए, theoretical fair fair interest rate क्या होनी चाहिए। तो भाई इसका मतलब पता है क्या, इस थ्री मंथ्स के लोन के लिए, इस थ्री मंथ्स के लोन के लिए बैंक को कितनी इंटरेस्ट रेट चार्ज करनी चाहिए, कितनी चार्ज करनी चाहिए सर? बैंक वाले को इतनी चार्ज करनी चाहिए ताकि इन्वेस्टर इनडिफरेंट रहे, इन्वेस्टर को कोई फर्क ना पड़े। इन्वेस्टर चाहे आज ही के दिन पूरे नौ महीने की बोरोइंग एक साथ कर ले, या आज एक बार सिक्स मंथ्स की बोरोइंग कर ले और फिर थ्री मंथ्स की बोरोइंग करे, तो इन्वेस्टर को ओवरऑल कोई इफेक्ट ना आए, ओवरऑल उसे यही रेट पड़े नाइन मंथ्स की बोरोइंग के लिए। सर क्या बोले समझ नहीं आया, दोबारा सुनो थोड़ा सा। देखो एज एन इन्वेस्टर मुझे लग रहा है कि यार मेरे को है ना आज के दिन पैसे की जरूरत है, एक बार सोचना, अब ये फॉरवर्ड वगैरह दिमाग से निकालना, एक बार नॉर्मली सोचना, मुझे आज के दिन पैसे की जरूरत है, पर मुझे समझ नहीं आ रहा कि मुझे सिक्स मंथ्स पैसे की जरूरत पड़ेगी कि नाइन मंथ्स। मुझे लग रहा है यार पैसे की जरूरत हो सकता है कि सिक्स मंथ बाद ना पड़े, सिक्स मंथ तक की पैसे की जरूरत है, सिक्स मंथ बाद मैं रीपे कर दूंगा। पर कोई ऐसा सिनेरियो भी बन सकता है जिसमें मुझे नाइन मंथ्स नाइन मंथ्स की बोरोइंग भी लेनी पड़ सकती है, मतलब बाद में थ्री मंथ्स के लिए वापस लोन की जरूरत पड़ सकती है अगर कुछ फ्यूचर में सिनेरियो हो गया तो। मतलब मैं अभी कंफ्यूज हूँ कि छह महीने के लिए लोन लूँ कि नाइन मंथ्स के लिए। तो यहाँ पे मैं बैंक वाले के पास जाता हूँ, मैं बोलता हूँ कि मैं नाइन मंथ्स का इकट्ठा लोन लूँ या फिर मैं एक बार सिक्स मंथ्स का लोन ले लूँ और फिर मुझे जरूरत पड़ेगी तो थ्री मंथ्स का और लोन ले लूंगा। तो बस यही बात हो रही है कि कस्टमर एक पूरे टोटल फुल लॉन्ग पीरियड का लोन एक बार में ले ले नाइन मंथ्स का, या उसी लोन को दो टुकड़ों में ले, पहले सिक्स मंथ्स के लिए ले ले, फिर जरूरत पड़े तो थ्री मंथ्स के लिए ले ले। तो दो छोटे टुकड़ों में ले या एक बार पूरे बड़े टुकड़े में लोन ले, तो कस्टमर को कोई इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए, उसके साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए। यानी अल्टीमेटली उसे यही रेट लगनी चाहिए जो फुल लॉन्ग पीरियड लोन में लग रही है, अल्टीमेटली उसको कोई इंपैक्ट ना पड़े। ऐसी इंटरेस्ट रेट, ऐसी जो भी इंटरेस्ट रेट होगी वो इस पीरियड की forward rate, fair forward rate होगी। बस ये फालतू टॉपिक है, इतना सा समझो। अब इसका लॉजिक क्या है, कैलकुलेशन का कोई फॉर्मूला नहीं होता, लॉजिकल है। तो देखो एक बार अगर मैं पूरे लॉन्ग पीरियड की एक बार में बोरोइंग ले लेता हूँ नाइन मंथ्स की, तो मेरे को कितना इंटरेस्ट, टोटल अमाउंट कितना रिपेबल बनेगा मैच्योरिटी पे। वन मान लेते हैं प्रिंसिपल अमाउंट है, तो इंटरेस्ट कितना होगा इलेवन पॉइंट फाइव के अकॉर्डिंग पॉइंट वन वन फाइव डेसिमल्स में अपन ने लिखा, ये पर एनम है तो नाइन मंथ्स का नाइन बाई ट्वेल्व, समझ गए। तो इतना टोटल रीपेबल अमाउंट होगा मेरा मैच्योरिटी पे। समझ में आई बात आपको? अगर मैं पूरे नाइन मंथ्स की बोरिंग एक बार में ले लेता हूँ, लेकिन मैं इसी बोरिंग को दो छोटे टुकड़ों में लेना चाहता हूँ, पहले सिक्स मंथ्स के लिए लेना चाहता हूँ, फिर मुझे जरूरत लगेगी तो थ्री मंथ्स की और ले लूंगा भाई। तो आज अगर मैं सिक्स मंथ्स की बोरोइंग लेता हूँ वन रुपीज की, तो ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट लगेगा सिक्स मंथ्स के लिए, ठीक है। सिक्स मंथ्स के बाद ये अमाउंट मुझे रीपे करना ही पड़ेगा क्योंकि मैं सिक्स मंथ्स की बोरोइंग लेके बैठा हूँ, ये अमाउंट टोटल रीपे होगा वन प्लस जो भी इंटरेस्ट है। लेकिन अब मान लो सिक्स मंथ बाद मुझे थ्री मंथ्स के लोन की वापस जरूरत पड़ गई, क्योंकि हम तो मैच करना चाहते हैं ना इन दो छोटे पीरियड के लोन को बड़े पीरियड के लोन के साथ, कि बड़े पीरियड में एक साथ लोन लेते हैं तो रीपेबल एट मैच्योरिटी जितना बनेगा वही रीपेबल एट मैच्योरिटी होना चाहिए दो छोटे पीरियड के लोन में। तो सिक्स मंथ के बाद ये रिपेमेंट होगा मेरा, लेकिन सिक्स मंथ के बाद मुझे अब थ्री मंथ्स के लिए वापस लोन चाहिए, तो सर क्या करूं, ये लोन तो रीपे करना ही करना पड़ेगा, तो ये टोटल अमाउंट रीपे करना है अब, तो इतना ही अमाउंट बोरो करना पड़ेगा। इसलिए यहाँ पे मल्टीप्लाई किया इस अमाउंट को वन से कि भाई इतना अमाउंट मुझे अब चाहिए और अब इस अमाउंट पे इंटरेस्ट लगेगा, तो अब इस अमाउंट पे मेरा इंटरेस्ट लगेगा, इसलिए मल्टीप्लाई में वन प्लस जो अब ये सिक्स मंथ के बाद जो थ्री मंथ्स आने वाले हैं उसकी इंटरेस्ट रेट वो हमें पता नहीं, वही तो निकालनी है फेयर FRA रेट कितने टाइम की, थ्री बाई ट्वेल्व पर एनम में रेट होगी, तो थ्री बाई ट्वेल्व। तो ये टोटल रीपेमेंट एट मैच्योरिटी होगा अगर मैं दो छोटे पीरियड में बोरिंग करूं या फिर एक बार में नाइन मंथ्स की बोरिंग करूं, तो ये ये दोनों बराबर होने चाहिए रिपेमेंट के अमाउंट, फेयर रेट ये बोलती है, ताकि किसी के साथ भेदभाव ना हो। बस बात खत्म। अब इसमें से आर आप कैलकुलेट कर लीजिए, इक्वेशन बन चुकी है मैथमेटिक्स की, आपको आपकी फेयर FRA रेट मिल गई, खत्म। यही फालतू सा टॉपिक था। तो टोटल नाइन मंथ्स का लोन एट वंस ले लूं या नाइन मंथ्स के लोन को मैं दो टुकड़ों में लूं, पहले सिक्स मंथ्स का फिर थ्री मंथ्स का। अब मैं इस इक्वेशन को सॉल्व करूं तो one plus R three by twelve, ये मल्टीप्लाई में है तो सामने डिवाइड में चल जाएगा, तो ये यही है, ये डिवाइड में जाके ऐसा बन गया। इसके बाद आर थ्री बाई ट्वेल्व यहाँ रखा, वन सामने माइनस में चला गया, तो ये मेरी इक्वेशन बन गई। इसको मैंने सॉल्व किया तो ये आ गया टू पॉइंट फोर एट परसेंट। तो अब ये टू पॉइंट फोर एट परसेंट क्या है, वो थ्री मंथ आज से सिक्स मंथ बाद जो थ्री मंथ्स है ना, उस थ्री मंथ्स की एडजस्टेड रेट है, क्योंकि ये देखो मल्टीप्लाई में थ्री बाई ट्वेल्व आर के साथ ही रखा हुआ है, एडजस्टेड है ये।
पर एनम में चाहिए तो twelve by three by twelve सामने है, ट्वेल्व बाई थ्री बन जाएगा, तो पर एनम में nine point nine two percent. तो सर यहाँ की जो FRA रेट है ना nine point nine two percent per annum में फेयर FRA रेट बनती है। समझ गए होगे, बस बेसिक मैथमेटिक्स है, इतना ही ध्यान रखना, ज़्यादा दिमाग लगाना मत। समझाया हुआ है। कैलकुलेट कैसे होगी, theoretical fair FRA rate कौन सी होगी, सेकंड शॉर्ट पीरियड के लिए। देखो मैंने बोला एक बड़ा लॉन्ग पीरियड, उसमें दो शॉर्ट पीरियड, पहला और दूसरा। तो theoretical fair FRA rate, FRA rate किसके लिए, सेकंड शॉर्ट पीरियड के लिए। कैसे कैलकुलेट होगी, one plus interest rate applicable for full long period borrowing divide by one plus interest rate for first short period borrowing minus one. Sir ये क्या किया, देखो इस फॉर्मूला में मैंने ये जो इक्वेशन बनाई ना इसको और शॉर्ट आउट कर दिया। इस इक्वेशन में अगर आप नोटिस करोगे इधर R three by twelve adjusted जो उस पीरियड की रेट है FRA रेट एडजस्टेड, ठीक है, पर एनम नहीं एडजस्टेड, वो कैसे आ रही है, one plus interest rate applicable for long period divide by one plus interest rate applicable for first short period borrowing minus one. ठीक है, यहाँ से ये फॉर्मूला बना के लिख दिया डायरेक्टली, आपको बस एग्जाम में कभी गलती से आ जाए तो आंसर डेसिमल्स में आएगा, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करोगे तो परसेंटेज में मिलेगा, क्योंकि सारी कैलकुलेशन में इंटरेस्ट डेसिमल्स में लिया था अपन ने। ठीक है, ये बेसिक ऑफ मैथमेटिक्स में बताए हुए हैं मैंने AFM के बेसिक्स के टाइम, तो ये तो आपको सबको क्लास वालों को पता है। बस ये कंप्लीट है। ये जो रेट आएगी आपकी आ, उस पर्टिकुलर पीरियड की होगी, पर एनम के लिए आप एडजस्ट कर दोगे। तो एक और एग्जांपल देख लो, थ्री मंथ्स की बोरिंग ट्वेल्व परसेंट पे मिल रही है आज के दिन, सिक्स मंथ्स की बोरिंग इलेवन पॉइंट फाइव परसेंट पे। तो बताओ क्या INTEREST RATE होनी चाहिए आफ्टर थ्री मंथ्स, ताकि कंपनी इनडिफरेंट रहे थ्री मंथ्स की बोरिंग लेने में और सिक्स मंथ्स की बोरिंग लेने में। तो पूरा पीरियड सिक्स मंथ्स का, पहला शॉर्ट पीरियड थ्री मंथ्स, दूसरा शॉर्ट पीरियड थ्री मंथ्स, यानी three by six F R A की थियोरेटिकल रेट निकालनी है। तो बस सेम वही one plus full long period की बोरोइंग की interest rate applicable, short period की first short period minus one, ये आ गई, पर एनम में मल्टीप्लाई कर दिया आपने ट्वेल्व बाई थ्री करके, तो पर एनम में आ गई। ऐसे ही टू इयर्स की बोरिंग आज फोर पॉइंट टू परसेंट पे मिल रही है, थ्री इयर्स की बोरिंग four point four eight percent पे मिल रही है। तो क्या INTEREST RATE होनी चाहिए दो साल बाद ताकि कंपनी इंडिफरेंट रहे दो साल की बोरिंग और थ्री इयर्स की बोरिंग में, यानी two V three F R A की थियोरेटिकल रेट निकालनी है। तो बड़ा पीरियड थ्री इयर्स, पहला छोटा पीरियड टू इयर्स और फिर वन ईयर। समझ में आया? तो वन प्लस बड़ा पीरियड क्या थ्री इयर्स, थ्री इयर्स के लिए एप्लीकेबल रेट four point four eight percent वो ली, लेकिन अब ये थ्री इयर्स के लिए चाहिए रेट तो पर एनम है, तो जब ईयर्स में बात आती है ना पावर में चलोगे, फिर आप पावर में चलोगे जो इंस्टीट्यूट करता है, ये मेरे को समझाना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा आपको, एग्जाम में कुछ नहीं कर सकता इसका मैं, इसलिए मैंने ये भी एग्जाम्पल लिया। तो पावर में मैंने थ्री कर दिया, डिवाइड में वन प्लस पहला छोटा पीरियड टू ईयर्स का, तो one plus four point two zero percent power में टू, क्योंकि दो साल का इंटरेस्ट, क्योंकि पहला छोटा पीरियड दो साल का है, माइनस वन, ये डायरेक्टली आपको एक साल की रेट मिलेगी, टू वी थ्री है ना, तो दो साल बाद एक साल का लोन, तो एक साल का ही तो है सेकंड शॉर्ट पीरियड, तो डायरेक्टली पर एनम रेट मिल रही है। चलिए यहाँ पे आपके मन में कुछ ज़्यादा दिमाग चलाओगे तो एक डाउट ये भी हो सकता है, सर दो साल का लोन 4.2 परसेंट पर एनम पे मिल रहा है और थ्री इयर्स का 4.48 परसेंट पर एनम, आपने बोला था जितने लंबे टाइम का लोन लोगे तो सस्ती रेट में मिलता है। पहली बात तो एग्जाम के क्वेश्चंस में कुछ भी हो सकता है, दूसरी चीज प्रैक्टिकल लाइफ में भी ऐसा सिनेरियो पॉसिबल है, लॉन्ग टाइम का लोन महंगी रेट में मिल रहा है, क्यों? वो डिपेंड करता है फिर कंपनी की पोजीशन पे, कंपनी की क्रेडिट रेटिंग खराब है, बैंक वाले को लग रहा है ज़्यादा टाइम के लिए लोन दे दिया तो ये कंपनी फरार हो जाएगी, पैसा लेगी, समझ रहे हो, बहुत सारे फैक्टर्स डिपेंड करते हैं इन सब चीज़ों पर, तो एक बार में ही आपको जजमेंट नहीं बनाना होता, प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत फैक्टर्स होते हैं।
ये कंप्लीट हो चुका है आपका FRA का पूरा टॉपिक इस चैप्टर का। अब इस चैप्टर में थर्ड पार्ट में हमने देखा था Interest Rate Futures, जिसे हम शॉर्ट में IRF बोलते हैं। IRF यानी इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स का future contract, interest rate derivatives का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। इसको हम फटाफट से कंप्लीट करते हैं। छोटा सा पार्ट होता है ये, एग्जाम के लिए बहुत आसान सा है, पर स्टूडेंट्स को ये कभी समझ में आता ही नहीं है कि इसमें हो क्या रहा है। तो एग्जाम के लिए तो बहुत ईजी है, मैं बताऊंगा वर्किंग आपको, पर जो कंसेप्ट समझने का ना वो क्लास में आपको डिटेल में समझाया था मैंने, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स इसमें हमेशा कंफ्यूज रहते हैं, गलत कर देते हैं फालतू की चीज़ें। तो वो थोड़ा सा मैं वापस से यहाँ पे बता दूंगा आपको, ताकि कभी भी आपको इससे डर लगे ही ना। देखिए अब आप लोग Interest Rate Futures के अंदर, यानी सर वही चीज़ होगी ये भी, अभी यहाँ पे कुछ भी रीड मत करो, सिर्फ फोकस करो मुझ पे, सुनो आप। आपके मन में ये चीज़ आती होगी तो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स का, यानी सर इसमें भी अंडरलाइंग एसेट इंटरेस्ट रेट होगी, बैटिंग लगा रहे हैं इंटरेस्ट रेट के ऊपर कि आज से सिक्स मंथ बाद टेन परसेंट से इंटरेस्ट रेट ऊपर जाएगी, ये शर्त लगा रहा हूँ, बस बीच में स्टॉक एक्सचेंज आ गया होगा सर क्योंकि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है। आपके मन में यही आएगा, तो मैं आपको बता दूं ऐसा नहीं है। इस इंटरेस्ट रेट फ्यूचर वाले डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में अंडरलाइंग असेट कभी भी इंटरेस्ट रेट होती ही नहीं है। Interest Rate Futures के अंदर कभी भी अंडरलाइंग असेट इंटरेस्ट रेट होती ही नहीं है, ये दिमाग में फिट बैठा लेना। ये इकलौता ऐसा डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है जिसके अंदर जिस चीज का ये डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है वो चीज इसमें अंडरलाइंग है ही नहीं। सर नाम है इसका interest rate future, interest rate derivative से नाम से पता चल रहा है, पर अंडरलाइंग असेट इंटरेस्ट रेट ही नहीं है। तो सर किस बात का इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव, वो मैं अब आपको समझाऊंगा। देखो इसमें अंडरलाइंग असेट इंटरेस्ट रेट नहीं होती, ये मैंने आपको क्लैरिफाई कर दिया। अंडरलाइंग असेट आपकी इंटरेस्ट रेट नहीं होगी, इंटरेस्ट रेट इसमें कभी भी अंडरलाइंग असेट नहीं होती इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में। ये इसका स्पेशल प्रोविजन है जिसकी वजह से सबको ये दिक्कत करता है, टॉपिक समझ में नहीं आता और बच्चे समझते हैं पता नहीं क्या पढ़ लेते हैं, तो वो इसमें कंफ्यूज ही होते रहते हैं। तो इसमें इंटरेस्ट रेट अंडरलाइंग नहीं होती। तो सर किस बात का इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव, इससे हमारी इंटरेस्ट रेट रिस्क कैसे हैच कर पाएंगे, फिर हम क्यों पढ़ रहे हैं इस टॉपिक को इस हेडिंग के अंदर, इंटरेस्ट रेट का डेरिवेटिव ही नहीं हुआ अगर ये अंडरलाइंग नहीं है तो। तो देखो वो मैं आपको बताऊं, अल्टीमेटली इसके अंदर इंटरेस्ट रेट पे ही शर्त लगेगी, मतलब इसके अंदर अंडरलाइंग असेट इंटरेस्ट रेट नहीं है। मैंने ये कॉन्टैक्ट किया स्टॉक एक्सचेंज के साथ कि मैं कोई फलाना चीज पे शर्त लगाना चाहता हूं, इसमें इंटरेस्ट रेट के अलावा किसी और चीज पे शर्त लगेगी, वो चीज क्या अभी बताऊंगा थोड़ी देर में मैं। अंडरलाइंग असेट कुछ और होगी, शर्त किसी और चीज पे लगेगी। देखो शर्त लगेगी किसी और चीज पे, पर अल्टीमेटली जाके आप यही समझिएगा इनडायरेक्टली आपकी शर्त इंटरेस्ट रेट पे ही लग रही है, इनडायरेक्टली आपकी शर्त इंटरेस्ट रेट पे ही लगेगी। आपको गेन लॉस इंटरेस्ट रेट में चेंज जितना होगा ना उतना ही गेन लॉस होने वाला है। मतलब आप डायरेक्टली इंटरेस्ट रेट पे शर्त नहीं लगाओगे इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में, आप लगा रहे होगे शर्त किसी और चीज पे, सामने कुछ और चीज दिख रही होगी पर अंदर कुछ और चल रहा होगा। ठीक है, जैसे आपके टीवी में ऐड आते हैं ना वो विमल पान मसाला वाले जो आजकल बड़े बड़े स्टार्स ऐड करते रहते हैं, वो पान मसाला के ऐड अलग अलग कंपनीज के पान मसाला आते हैं, पता नहीं कमला पसंद, विमल, क्या क्या पान मसाला। तो वो पान मसाला नाम से कभी भी ऐड नहीं करते, वो सुपा वो आपके अपना जो ऐड करते हैं वो कुछ ही मतलब जो तंबाकू जो तंबाकू है उसके नाम से ऐड नहीं करते, वो कुछ ऐसी चीज़ के नाम से ऐड करते हैं जो एकदम नॉर्मल हो, जैसे इलायची के नाम से कर दिया, ठीक है, तो वो इलायची के नाम से ऐड कर देते हैं अपना कि विमल इलायची। वहाँ पे अगर आप छोट छोटे में पढ़ोगे तो, तो उसकी इलायची किसी ने आज तक खाई नहीं होगी, जिसको भी जो पैकेट देखता है उसको मालूम है कि अल्टीमेटली ये क्या चीज़ है। जैसे एक और ऐड आता है रॉयल स्टैग या किस चीज़ का आता है, ऐसा कुछ एक ऐड आता है, मुझे इसमें ज़्यादा नॉलेज नहीं है इन सब चीज़ों के बारे में आपको बता दूँ, ठीक है, इन सब चीज़ों से मैं दूर ही रहता हूँ। तो वो जो रॉयल स्टैग का कुछ ऐड आता है, अगर आप उसको देखोगे तो वो ऐड जो भी बंदा देखता है उसको मालूम है कि क्या बेच रहा है, वो शायद दारू होती है, जितना मुझे पता है, वो देख के पता भी चल जाता है, किसी को ऐड देख के भी पता चल जाता है। पर वो जब भी ऐड करते हैं ना, वहाँ लिखते हैं बहुत छोटे से वर्ड में रॉयल स्टैग का वाटर, पानी का ऐड कर रहे हैं। आपने कभी देखा है कि ये कंपनी पानी बेच रही है? कभी मिलेगा भी नहीं बाजार में उसका पानी, बस ऐड उस नाम से कर देते हैं, उसको बोलते हैं सरोगेट एड्स, ठीक है, जिसमें आपके सामने दिख कुछ हो रहा होता है आपको, ठीक है, लेकिन आपको अल्टीमेटली पता है कि इसके पीछे है क्या, इसके पीछे है क्या। वो सामने जो चीज़ दिख रही है ना, वो नाम की चीज़ दिख रही है। सेम वही चीज़ इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में है। इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में मान लो सामने आपको एक कैलकुलेटर दिखा रखा है कि आप इस पर शर्त लगा लो, ये सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए कैलकुलेटर पे शर्त लग रही है, वरना पीछे ही पीछे शर्त इंटरेस्ट रेट पे लग रही होती है। बस इतना समझो आप, इसको आम भाषा में समझोगे तो समझ में आएगा। तो अंडरलाइंग असेट इंटरेस्ट रेट नहीं है, फिर भी शर्त इंटरेस्ट रेट पे ही लगेगी इनडायरेक्टली, ठीक है। आप दुनिया के सामने ये नहीं बोलोगे कि मैं इंटरेस्ट रेट पे शर्त लगा रहा हूं, मैं इंटरेस्ट रेट पे बैटिंग कर रहा हूं इंटरेस्ट रेट फ्यूचर के थ्रू। आप बोलोगे कि मैं इस पर्टिकुलर असेट पे बैटिंग कर रहा हूं, पर अल्टीमेटली आपको मालूम है कि आप इंटरेस्ट रेट के ऊपर शर्त लगा रहे हो। ये होता है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। समझ में आया? तो बैटिंग इंटरेस्ट रेट पे ही हो रही है, लेकिन अंडरलाइंग असेट दुनिया को दिखाने के लिए और कुछ होती है। अब दुनिया को दिखाने के लिए underlying asset interest rate future में क्या होती है? इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में अंडरलाइंग असेट होती है बॉन्ड्स। बॉन्ड्स आप समझते हो ना, बॉन्ड्स, बॉन्ड होते हैं इसके अंदर अंडरलाइंग असेट। बॉन्ड कैसे होते हैं? जीरो कूपन बॉन्ड या ऐसे बॉन्ड जिनमें कूपन हो। बॉन्ड दो तरीके के हो सकते हैं मार्केट में, वो बॉन्ड जिसमें कूपन हो, कूपन आप समझते हो ना, सेवन परसेंट कूपन वाला बॉन्ड, यानी फेस वैल्यू का वो सेवन परसेंट हर साल या हर छह महीने जो भी बताया उस पर पे करता रहेगा वो बॉन्ड। कंपनी पैसा रेस करती है बॉन्ड के थ्रू, वो कूपन पे करती है और मैच्योरिटी पे फेस वैल्यू पे या जो भी अमाउंट उन्होंने बोला उस पर रिडीम कर देती है। जीरो कूपन बॉन्ड क्या होता है? कंपनी डिस्काउंट पे इशू करती है और फेस वैल्यू पे रिडीम कर देती है। सर ये कहाँ कैसे क्या बता रहे हो? ये सिक्योरिटी वैल्यूएशन में ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, सीक्वेंस में अगर आप चैप्टर्स पढ़ते हो तो दिक्कत नहीं आएगी, वरना सब ऊपर से जाएगा। तो बॉन्ड्स के बारे में डिटेल में यहाँ बात नहीं करेंगे, ऑलरेडी सब पढ़ाया हुआ है। तो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में अंडरलाइंग असेट बॉन्ड्स होते हैं, पर इनडायरेक्टली शर्त इंटरेस्ट रेट पे ही लगती है। इसमें अंडरलाइंग असेट बॉन्ड्स होते हैं। सर ऐसा क्यों, अंडरलाइंग असेट बॉन्ड्स ही क्यों होते हैं और इस पे इनडायरेक्टली इंटरेस्ट रेट पे शर्त क्यों लगती है, ये भी बता दो ना। ये थोड़ी डिटेल की बातें हैं, फिर भी मैं थोड़ा ही समराइज वे में आपको यहाँ बता दूंगा, वरना रेगुलर में बैच में आपको बताया हुआ है। तो समराइज वे में फटाफट से यहाँ देख लेते हैं। पहली चीज तो आपके मन में आएगी सर बॉन्ड्स अंडरलाइंग है तो इसको बॉन्ड डेरिवेटिव बोलना चाहिए था, बॉन्ड डेरिवेटिव करके पढ़ाते। जैसे इक्विटी शेयर अंडरलाइंग थे तो हम उसे इक्विटी डेरिवेटिव बोल रहे थे, तो इसे बॉन्ड डेरिवेटिव बोलो नहीं, ये बॉन्ड डेरिवेटिव नहीं होगा, ये इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव ही है, क्योंकि अल्टीमेटली इंटरेस्ट रेट पे ही शर्त लगेगी।
अब वो कैसे लगेगी, क्यों लगेगी, क्या हो रहा है रीजन, वो अब अपन बात कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़ तो इंटरेस्ट रेट को अंडरलाइन क्यों नहीं बनाया गया, तो यहाँ पे ऐसा छुपाया क्यों गया कि बॉन्ड्स को अंडरलाइन बनाया, इंटरेस्ट रेट को नहीं बनाया, जबकि अल्टीमेटली शर्त इंटरेस्ट रेट पे लग रही है। उसका रीजन है, आप स्टॉक एक्सचेंज पे जाते हो, स्टॉक एक्सचेंज पे कभी देखा है इंटरेस्ट रेट पे ट्रेडिंग हो रही है? अरे भाई अभी इंटरेस्ट रेट एट परसेंट है, अभी एट पॉइंट वन हो गई, एट पॉइंट टू हो गई, सेवन पॉइंट एट हो गई। जैसे शेयर वगैरह की प्राइस फ्लक्चुएट करती रहती है, ऐसे शर्त लगाते हो तो इंटरेस्ट रेट पे कभी देखा है नहीं? कभी भी इंटरेस्ट रेट पे ट्रेडिंग नहीं हो सकती स्टॉक एक्सचेंज पे, क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज पे उन आइटम्स पे ट्रेडिंग होती है जिनकी प्राइस हो। इंटरेस्ट रेट प्राइस के टर्म्स में नहीं होती कभी भी, वो तो परसेंटेज होती है। आपने उस पर ट्रेडिंग करी तो उसका गेन लॉस कैसे सेटल क्या करोगे, तो उसका अमाउंट वहां पे तो लोन अमाउंट वगैरह बोलेगा नहीं, ठीक है। जो आपका स्टॉक एक्सचेंज वाले बंदे हैं वो तो इंटरेस्ट रेट पे बोलेंगे तो इंटरेस्ट रेट पे ही ट्रेडिंग करवाना चालू कर देंगे, पर गेन लॉस कैसे सेटल करेंगे? यानी स्टॉक एक्सचेंज पे कभी भी ऐसी चीज़ की ट्रेडिंग नहीं हो सकती जिसकी प्राइस नहीं है। तो इंटरेस्ट रेट प्राइस के टर्म्स में नहीं होती, परसेंटेज के टर्म्स में होती है, तो इसकी कभी भी ट्रेडिंग नहीं होती है। उसकी ट्रेडिंग नहीं है तो उसका कोई भी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट भी अवेलेबल नहीं होगा स्टॉक एक्सचेंज पे। तो स्टॉक एक्सचेंज कभी भी इंटरेस्ट रेट पे डायरेक्टली बैटिंग नहीं लगवाएगा। तो अब मान लो मुझे सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स का लोन चाहिए, पर मुझे डर लग रहा है मार्केट में यार इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगी, तो सर हेजिंग कर लो आप। हेजिंग सर कैसे करें? फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं सर मुझे तो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर करना है। मैं स्टॉक एक्सचेंज के पास गया, मैंने बोला यार करा दो इंटरेस्ट रेट पे बैटिंग लगवा दो। इंटरेस्ट स्टॉक एक्सचेंज ने मना कर दिया कि भाई हमारे यहाँ इंटरेस्ट रेट पे बैटिंग नहीं लगती, आप FRA कर लो बैंक के पास जाके। मैं बोला नहीं, मेरे को करना तो आप ही के साथ कॉन्ट्रैक्ट है। तो स्टॉक एक्सचेंज ने मुझे बोला देखो अब मैं फिर आपको एक तरीका देता हूँ, मेरे पास एक कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें अंडरलाइंग असेट तो है बॉन्ड, बॉन्ड अंडरलाइंग असेट है, आप उस पर बैटिंग लगा लो। मैंने बोला फिर मेरी इंटरेस्ट रेट की रिस्क कैसे हैज होगी? स्टॉक एक्सचेंज ने बोला भाई आप नाम के लिए बॉन्ड पे बैटिंग लगा रहे हो, पर अल्टीमेटली जितना मार्केट में इंटरेस्ट रेट पे इफेक्ट आएगा ना उतना ही आपको गेन लॉस होगा, उतना ही आपको गेन लॉस होने वाला है, क्योंकि बॉन्ड का खुद का अमाउंट भी होता है, बॉन्ड की खुद की प्राइस भी होती है, और बॉन्ड में परसेंटेज भी चलेगा, इंटरेस्ट रेट वगैरह भी चलेगी, वो अभी बताऊंगा कैसे। तो ऑटोमेटिकली इंटरेस्ट रेट में जितना फ्लक्चुएशन होगा ना उतनी ही आपकी बैटिंग हो जाएगी, आपका काम भी हो जाएगा और कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। तो अंडरलाइंग असेट बॉन्ड होती है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में। अब कैसे होती है, किस तरीके से होती है, वो मैं आपको समझाता हूँ। देखिए अंडरलाइंग असेट बॉन्ड होते हैं, बॉन्ड दो तरीके के होते हैं, जीरो कूपन बॉन्ड या ऐसे बॉन्ड जिनमें कूपन हो। तो सबसे पहले इंटरेस्ट रेट फ्यूचर जिनमें zero coupon bond underlying asset है, तो उस केस में कैसे वर्किंग होगी, पहले मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करूं तो बहुत आसान है। यानी आप क्या कर रहे हो, जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस पे बैटिंग कर रहे हो, तो it is a contract on stock exchange for betting on price of zero coupon bond on specified future date at a prefixed price, cash settlement. यानी मैं बोलूंगा जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस आफ्टर सिक्स मंथ्स ऊपर चली जाएगी या नीचे चली जाएगी, अपसाइड या डाउन साइड बैटिंग कर लूंगा। मान लो आज से ऊपर चली गई तो मान लो अपसाइड बैटिंग करी, ऊपर चली गई तो जीत गया और नीचे चली गई तो हार गया।
डाउन साइड बैटिंग करी तो नीचे चली गई तो जीत गया, ऊपर चली गई तो हार गया। कितना अमाउंट वगैरह सब आप निकालना जानते हो। अरे भाई शेयर्स के केस में नहीं करते थे क्या, आज 2500 से ऊपर चली जाएगी थ्री मंथ बाद शेयर की प्राइस, तो ऊपर जाती थी तो मैं जीत जाता था, नीचे जाने पे हार जाता था अगर अपसाइड बैटिंग करता था तो। डाउन साइड बैटिंग में नीचे जाने पे हार जा, जीत जाता था, ऊपर जाने पे हार जाता था, उतना अमाउंट जो डिफरेंस है। सेम वही चीज है, गेन लॉस निकालना सीख लिया, सारा काम वही है जो आपने किया था इक्विटी डेरिवेटिव्स में। तो एग्जाम के लिए तो कितना आसान है, देख लो एग्जाम के लिए कुछ भी नहीं है। जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस जिस पे बैटिंग लगाई उसके अकॉर्डिंग देख लो, अपसाइड बैटिंग करी, डाउन साइड बैटिंग करी, मैच्योरिटी पे जो प्राइस है डिफरेंस के according gain loss same to same वैसी ही वर्किंग है, कुछ स्पेशल नहीं। तो एग्जाम के लिए तो फ्री का मार्क्स का टॉपिक है। पर अब ये इंटरेस्ट रेट को किस तरीके से इंपैक्ट करता है, कैसे करता है, वो थोड़ा सा लॉजिक मैं बता देता हूँ, तो उसके लिए समझिएगा। देखिए जीरो कूपन जो बॉन्ड होते हैं ना, उनकी जनरली फेस वैल्यू हंड्रेड होती है मार्केट में, जनरली हंड्रेड फेस वैल्यू होती है उसकी एक बॉन्ड की, ठीक है। अब आप कितने बॉन्ड कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग टोटल वैल्यू हो जाएगी। तो जब कंपनी इशू करती है तो मैंने क्या बोला, डिस्काउंट पे इशू करती है। तो अब कंपनी कितने डिस्काउंट पे इशू करेगी, ठीक है। आज कंपनी ने बोला कि हंड्रेड रुपीज का बॉन्ड है, आप मुझे नाइन्टी रुपीज दे दीजिए, यानी टेन परसेंट के डिस्काउंट पे इशू करा कंपनी ने, नाइन्टी रुपीज दे दीजिए, मैच्योरिटी यानी मान लो मैच्योरिटी थ्री मंथ बाद है तो थ्री मंथ बाद में आपको हंड्रेड रिडीम कर देंगे, हंड्रेड वापस दे देंगे, यानी फेस वैल्यू पे रिडीम हो जाएगा। तो नाम का जीरो कूपन बॉन्ड है, पर अल्टीमेटली इन्वेस्टर ने कमा लिया ना, इन्वेस्टर ने नाइन्टी दिया था, हंड्रेड मिल गया टेन, और कंपनी के लिए टेन कॉस्ट हो गई। तो इस पर भी कॉस्ट होती है, हिडन कॉस्ट जो नाम में बस नहीं दी गई, वरना इसमें भी कॉस्ट तो है ही ना कंपनी के लिए और इन्वेस्टर के लिए रिटर्न, वरना इन्वेस्टर फ्री में पैसा थोड़ी देगा कंपनी को। अब देखो आज के दिन अगर मुझे जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस निकालनी है, जो कंपनी ने नाइन्टी रुपीज़ बोला, यानी हंड्रेड की फेस वैल्यू है, टेन परसेंट कंपनी ने बोला कि हम इसमें से डिस्काउंट हटा रहे हैं, इंटरेस्ट हटा रहे हैं, यानी नाइन्टी रुपीज़ पे इशू करके दे रहे हैं। तो जो टेन परसेंट कंपनी ने हटाया ना, वो क्या एक तरीके से इंटरेस्ट ही है, हिडन इंटरेस्ट ही तो है जो कंपनी ने हटा के इशू कर दिया कि भाई आज नाइन्टी दे दो, मैच्योरिटी पे हंड्रेड आपको दे देंगे। समझ में आया? तो अब कंपनी ने सर टेन परसेंट हटाया, यानी ये नाइन्टी की आज जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस है, ये जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस है। अब सर ये जो इंटरेस्ट रेट कंपनी हटा रही है, ये क्या कंपनी अपनी मर्जी से कुछ भी हटा देगी ऐसे? तो ये प्राइस कैसे बोल सकते हो जीरो कूपन बॉन्ड आज मार्केट में इस प्राइस पे चल रहा होगा? कंपनी तो कुछ भी इंटरेस्ट हटा सकती है ना, अपनी मर्जी से इशू कर सकती है, ऐसा नहीं है। मान लो मार्केट में इंटरेस्ट रेट चल रही है टेन परसेंट, कंपनी ने जीरो कूपन बॉन्ड हंड्रेड वाला नाइन्टी फाइव पे इशू कर दिया, कोई भी इन्वेस्टर पैसा नहीं डालेगा। इन्वेस्टर क्या बोलेगा, मार्केट में टेन परसेंट मैं कमा लूंगा पैसा, इंटरेस्ट रेट चल रही है, कहीं पे भी इन्वेस्ट करूंगा तो, और ये कंपनी में अगर मैं जीरो कूपन बॉन्ड में इन्वेस्ट करूंगा नाइन्टी फाइव मैच्योरिटी पे मिलेगा हंड्रेड, यानी फाइव परसेंट कमाऊंगा, तो मैं बेवकूफ़ हूँ क्या? कोई इन्वेस्टर पैसा नहीं देगा। ऐसे मार्केट में रेट चल रही है टेन परसेंट और कंपनी ने बोला कि हम तो थर्टीन परसेंट डिस्काउंट पे इशू कर रहे हैं, मतलब हंड्रेड माइनस थर्टीन परसेंट यानी एट्टी सेवन पे, तो कंपनी इतनी बेवकूफ़ नहीं है। मार्केट में टेन परसेंट जनरली रिटर्न चल रही है, कंपनी थर्टीन परसेंट रिटर्न दे, कंपनी अपना फालतू में नुकसान क्यों कराएगी? एक्सेप्शन हो सकता है पर जनरल सिनेरियो। तो जनरली जीरो कूपन बॉन्ड की आज के दिन ये प्राइस है, ठीक है, ये प्राइस आपको मिलेगी आज के दिन। जो मार्केट इंटरेस्ट रेट चल रही है वो हंड्रेड में से माइनस कर दो, आपको जीरो कूपन बॉन्ड की आज की प्राइस मिल जाएगी। अब देखो जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस में आज मैंने बैटिंग लगा दी, अब हम इंटरेस्ट रेट फ्यूचर के अकॉर्डिंग बात करें, इस पर मैंने बैटिंग लगा दी, डाउन साइड बैटिंग की इसकी प्राइस गिरेगी after three month, three month zero coupon bond की प्राइस गिरेगी। मैंने क्या बोला, थ्री मंथ बाद इस जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस गिरेगी, क्योंकि मेरी बैटिंग किस पे लग रही है, underlying asset zero coupon bond है, इंटरेस्ट रेट पे बैटिंग नहीं है।
ठीक है, मैंने बोला इसकी प्राइस गिरेगी। थ्री मंथ बाद देखो क्या होगा इसकी मार्केट में प्राइस। थ्री मंथ बाद देखो मार्केट में इंटरेस्ट रेट ट्वेल्व परसेंट चल रही है सपोज, तो इसकी प्राइस क्या हो जाएगी, हंड्रेड माइनस ट्वेल्व परसेंट। अरे भाई आज के दिन कंपनी जीरो कूपन बॉन्ड इशू करेगी तो किस प्राइस पे होगा, हंड्रेड माइनस ट्वेल्व परसेंट, क्योंकि आज के दिन मार्केट में ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट रेट चल रही है। तो आज के दिन मार्केट में जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस क्या हो गई, एट्टी एट, यानी कंपनी ने नाइन्टी पे डाउन साइड बैटिंग करी थी जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस पे, आज एट्टी एट हो गई, यानी टू का गेन, टू का गेन। तो सर ये दो रुपए का गेन है, ये गेन दो रुपए का नहीं है, ये परसेंटेज में गेन है, ये सर टू परसेंटेज में गेन है। परसेंटेज में कैसे सर, जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस नाइन्टी से एट्टी एट, टू का गेन समझ में आता है, पर परसेंटेज में कैसे हुआ अभी मैं समझाऊंगा। ये गेन जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस का गेन नहीं है, ये गेन अल्टीमेटली इंटरेस्ट रेट में चेंज का गेन है। आप एक चीज नोटिस करना, इंटरेस्ट रेट में एग्जैक्टली टू परसेंट का ही चेंज आया हुआ है आज के दिन। अगर आप नोटिस करोगे ध्यान से तो देखो, मैंने जब बैटिंग करी थी किस पे, price of zero coupon bond पे, उस दिन मार्केट में इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट थी। आज मार्केट में इंटरेस्ट रेट कितनी है, ट्वेल्व परसेंट, यानी एग्जैक्टली एग्जैक्टली टू परसेंट का इंटरेस्ट रेट बढ़ी है, उतना ही मेरे को गेन हुआ है। तो ये इंटरेस्ट रेट चेंज का ही गेन है। अल्टीमेटली देखो जीरो कूपन बॉन्ड की जो प्राइस है ना वो हंड्रेड में से इंटरेस्ट परसेंट माइनस करके आ रही है, तो वो टू परसेंटेज के फॉर्म में है, ठीक है। इंटरेस्ट रेट का चेंज ही है। मैंने बना बोला ना अल्टीमेटली इंटरेस्ट रेट पे ही बैटिंग लगाई है आपने, इंटरेस्ट रेट में जितना चेंज आया उतना ही आपको गेन लॉस हो रहा है ना, गेन हुआ। गेन कैसे डिसाइड हुआ, हमने जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस पे बैटिंग लगाई थी कि डाउन साइड जाएगी, तो एट्टी एट हो गई, नाइन्टी से तो टू का गेन दिख रहा है, ये टू परसेंट का गेन है। और आप देख लो ये एग्जैक्टली इंटरेस्ट रेट में जितना चेंज आया उतना है। तो सर ये तो कोइंसिडेंटली भी तो हो सकता है कि एग्जैक्टली जितना इंटरेस्ट रेट में चेंज आया, कोइंसिडेंटली नहीं है। आप कितने भी एग्जांपल लेके देख लो हमेशा यही होगा, हमेशा यही होगा, कोइंसिडेंस नहीं है, ये कोइंसिडेंस नहीं है, हमेशा यही होने वाला है, हमेशा यही होने वाला है। आप कितने भी एग्जांपल लेके देख लेना, क्योंकि आप हंड्रेड में से माइनस करते हो इंटरेस्ट रेट तब आपको प्राइस मिल रही है जीरो कूपन बॉन्ड की। इस तरीके से वर्किंग चलती है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर की। अब सर देखो यहाँ पे क्या होता है, अब एक चीज ध्यान रखना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जहां आप गलती करते हो, इंटरेस्ट रेट मार्केट में, अब आप एक चीज नोटिस जिसने करी होगी उसने देखा होगा, इंटरेस्ट रेट देखो मार्केट में अगर बढ़ी, इंटरेस्ट रेट हमारी क्यों मार्केट में बढ़ी, तो जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस क्या हुई, गिरी। तो इंटरेस्ट रेट बढ़ने से जीरो कूपन बॉन्ड की जो प्राइस है ना वो गिर जाती है। और अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट गिरेगी ना तो जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस बढ़ेगी। यानी इंटरेस्ट रेट और जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस में इनवर्स रिलेशनशिप होता है, उल्टा रिलेशनशिप। यानी मार्केट में इंटरेस्ट रेट गिरेगी तो समझना जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस कंफर्म बढ़ रही है, और मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी तो जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस गिर रही है। बेसिक बातें हैं, लॉजिक जो सिक्योरिटी वैल्यूएशन से समझते आ रहे हैं, यहाँ पे भी मैं आपको वेरीफाई करा देता हूँ। देखो यहाँ पे आप हंड्रेड में से इंटरेस्ट रेट माइनस करके, इंटरेस्ट रेट माइनस करके जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस निकाल रहे हो, तो ज्यादा इंटरेस्ट रेट माइनस करोगे तो प्राइस कम ही तो होगी जीरो कूपन बॉन्ड की, तो यानी इंटरेस्ट रेट ज्यादा होगी तो बॉन्ड की प्राइस गिरेगी, और अगर इंटरेस्ट रेट मार्केट में कम होगी तो बॉन्ड की प्राइस बढ़ेगी। आप यहां से भी देख लो, इंटरेस्ट रेट बढ़ रही है और बॉन्ड की प्राइस गिर रही है। सर कोइंसिडेंस, कोइंसिडेंस नहीं है, कितने ही एग्जाम्पल ले लो। सर अगर इंटरेस्ट रेट गिरने का एग्जाम्पल ले तो मान लो इंटरेस्ट रेट मार्केट में सेवन परसेंट हो जाती, तो आज के दिन प्राइस क्या हो जाती है मार्केट में 93, यानी 90 से 93 बढ़ गई मार्केट में प्राइस। इंटरेस्ट रेट 10% से 7% हुई तो मार्केट में प्राइस बढ़ गई जीरो कूपन बॉन्ड की। इनवर्स रिलेशनशिप होता है। तो बस अब यहाँ से मैं एक कंक्लूजन फाइनल आपको देने जा रहा हूँ। आपको समझ में आ गया कि जीरो कूपन बॉन्ड पे अगर आप बैटिंग करोगे तो अल्टीमेटली इंटरेस्ट रेट पे बैटिंग हो रही है। इंटरेस्ट रेट में जितना चेंज है उतना ही गेन लॉस आएगा, वही परसेंटेज में होगा, वो गेन लॉस परसेंटेज में होगा क्योंकि वो इंटरेस्ट का ही गेन लॉस है। वो हमेशा ध्यान रखना, वो परसेंटेज का ही होगा, वो गलती नहीं करनी अपने को। और एग्जैक्टली इंटरेस्ट के डिफरेंस को रिफ्लेक्ट करता है, ये भी आपको समझ आ गया। ज़्यादा डिटेल में तो रेगुलर बैच की बात है तो वो अपन यहाँ करेंगे नहीं। अब मैं एक फाइनल कंक्लूजन दे रहा हूँ जहाँ आप गलती करते हो। मैंने क्या बताया, इंटरेस्ट रेट और price of zero coupon bond में इनवर्स रिलेशनशिप है। तो हम बात करते हैं जब हम इंटरेस्ट रेट फ्यूचर के कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो रहे हैं तो हम बैटिंग किस पे लगा रहे हैं, हम बैटिंग लगा रहे हैं जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस पे। अब मान लो मुझे लोन लेना है, मुझे थ्री मंथ्स बाद मान लो पैसे की जरूरत है, लोन लेना है, तो मुझे डर लग रहा है मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी, तो सर मुझे इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में अपसाइड बैटिंग करनी चाहिए कि डाउनसाइड बैटिंग? बस सिर्फ एक ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ, अगर जिसने कंसेप्चुअली समझा ना उसका आंसर सही आया होगा, आपने आंसर सोच लिया होगा, मैं आंसर आपको बता देता हूँ। आपका आंसर जो भी हो, इसका आंसर है downside betting. Sir downside betting होगी इंटरेस्ट रेट फ्यूचर पे अगर आपको डर लग रहा है इंटरेस्ट रेट बढ़ने वाली है। अब कुछ लोग बोलेंगे सर डाउनसाइड बैटिंग क्यों, आपने ही तो बताया था जिस बात का डर है उसी पे शर्त लगा लो, हमें लग रहा है इंटरेस्ट रेट बढ़ने वाली है तो उसी पे शर्त लगाओ, अपसाइड बैटिंग करो। तो सर आपने कभी कंसेप्ट को समझा ही नहीं, आपने कंसेप्ट को भी रट लिया, आपने कंसेप्ट को भी रट लिया, आपने कंसेप्ट को भी रट लिया। आप देखो ये डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट जो इसमें अंडरलाइंग एसेट इंटरेस्ट रेट नहीं है, इसमें underlying asset zero coupon bond है। तो जीरो कूपन बॉन्ड पे बैट लगा रहे हो आप, तो जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस में आप अपसाइड या डाउनसाइड बैटिंग की बात करोगे। तो सर आप स्टॉक एक्सचेंज को जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस में बताओ अपसाइड बैटिंग करनी है कि डाउनसाइड बैटिंग, ना कि इंटरेस्ट रेट में। तो देखो अगर मेरे को लग रहा है इंटरेस्ट रेट बढ़ने वाली है मार्केट में, ये डर लग रहा है, तो अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी तो देखो उसका कॉन्सिक्वेंस क्या होगा, जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस गिर जाएगी। मैंने बताया ना इनवर्स रिलेशनशिप पे वेरीफाई भी कराया। मुझे डर लग रहा है इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी तो यानी जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस गिरेगी, ऐसा मुझे लग रहा है। बैटिंग किस पे हो रही है, जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस पे, तो उसकी प्राइस मुझे क्या लग रहा है गिरने वाली है, यानी डाउन साइड बैटिंग करूंगा तभी तो जीतूंगा, तो यानी डाउन साइड बैटिंग। ये कंक्लूजन था, ये मेरे को आपको समझाना था, बस ये आपको समझ आना चाहिए, पॉइंट कंप्लीट। इसके बाद कुछ नहीं है इसके अंदर। जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस पे बैटिंग लगेगी। अब आगे स्टेप्स पढ़ने से पहले एक पॉइंट और देख लो छोटा सा, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर की किसी पर्टिकुलर डेट पे प्राइस कैसे निकालेंगे। देखो कोटेड प्राइस गिवन में मार्केट में गिवन हो फ्यूचर की वो ले लोगे आप, जिस पे कॉन्ट्रैक्ट करोगे ना बाय सेल का अपसाइड डाउनसाइड बैटिंग का, लेकिन गिवन नहीं हो तो कैसे निकालोगे, 100 minus interest rate on that date. अभी तो समझाया कैसे आती है जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस किसी दिन की, 100 minus interest rate on that date. पर सर वो तो जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस है, वो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर की प्राइस थोड़ी है। अरे भाई इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में underlying asset zero coupon bond ही तो है, तो उसकी प्राइस के अकॉर्डिंग तो इसकी प्राइस आती है। तो सर उसकी तो कैलकुलेशन वगैरह कुछ वैसे स्पेशल करवाओ ना, नहीं, यहाँ पे डायरेक्टली यही तरीका फॉलो किया जाता है। इंटरेस्ट रेट फ्यूचर जिसमें जीरो कूपन बॉन्ड अंडरलाइंग हो तो उसकी प्राइस यही मान ली जाती है क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि जो जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस होगी वो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर की चल रही होगी, क्योंकि अंडरलाइंग वही है, उसी के अकॉर्डिंग चलता है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर। तो 100 minus interest rate on that date अगर क्वेश्चन में गिवन हो, प्रैक्टिकल लाइफ में तो प्राइस डायरेक्ट मिलेगी।
अब देखिए इंटरेस्ट रेट इसको हेज करने के लिए कैसे काम में लिया जाएगा, इसको चार स्टेप्स में वर्किंग करेंगे। सबसे पहला स्टेप डिसाइड करो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर को बाय करें कि सेल करें। यानी अगर कंपनी बोरोवर है, यानी कंपनी को फ्यूचर में लोन लेना है, तो डर क्या लगेगा, इसे डर लगेगा इंटरेस्ट रेट कहीं बढ़ ना जाए, तो इंटरेस्ट रेट बढ़ने का इसको डर है। यानी अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ी तो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर की प्राइस गिरेगी, क्योंकि जीरो कूपन बॉन्ड अंडरलाइंग है ना, तो उसकी प्राइस गिरेगी। अगर उसकी प्राइस गिरने वाली है तो क्या करना चाहिए, डाउन साइड बैटिंग यानी सेल IRF. ये आपका क्वेश्चन आता है और उसमें यही करना होता है। दूसरी साइड में चार्ट में जो है उसका जनरली क्वेश्चन नहीं होता है, उसमें भी आप समझ लो क्या कंपनी लेंडर है, कंपनी को थ्री मंथ बाद इन्वेस्टमेंट करना है, डर किस बात का लगेगा इन्वेस्टमेंट में, इंटरेस्ट रेट मार्केट में गिरने वाली है, इंटरेस्ट रेट मार्केट में गिरने वाली है तो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर की प्राइस बढ़ने वाली है, तो यानी इस पे क्या करना चाहिए, अपसाइड बैटिंग करोगे इंटरेस्ट रेट फ्यूचर पे, यानी बाय IRF, कंप्लीट सिंपल सा बेसिक। बस मैंने आपको इक्विटी डेरिवेटिव में जब फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट पढ़ाया था, मैंने वहां बोला था कि स्टेप वन सबसे आसान है, वो फालतू का स्टेप है। यहाँ स्टेप वन में ही आप गलती करोगे अगर लॉजिक नहीं समझा तो, बाकी के स्टेप्स तो नॉर्मल है। आप स्टेप टू, अब देखिए, अब बेसिक बातें हैं जो हमने हेजिंग में वहां देखा था सेम वैसा ही है, उससे भी आसान छोटा सा पोर्शन है यहाँ तो। Calculate number of IRF contracts to be bought और सोल्ड। इंटरेस्ट रेट फ्यूचर के कॉन्ट्रैक्ट बाय करने सेल करने वो डिसाइड कर लिया, पर कितने नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स करने हैं उसके लिए। तो जैसे इक्विटी डेरिवेटिव्स में हमने देखा था value of portfolio into beta of portfolio divide by price of one future contract, तो वैसे ही यहाँ पे अब बात करेंगे। अब हमें हैज किसको करना है, मेरे लोन को। अब हम लोन वाला पॉइंट ऑफ व्यू सोचेंगे कि मुझे फ्यूचर में पैसा लोन पे लेना है, तो मेरे लोन को हैज करना, लोन के अमाउंट के ऊपर तो इंटरेस्ट का डर लगेगा, loan amount divide by future contract की साइज क्या है, भाई एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कितने वैल्यू का है तो वो ले लो भाई, तभी तो मिलेगा। एक कितने नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करने हैं, मान लो मुझे टेन लाख रुपीज का लोन लेना है फ्यूचर में, और एक कॉन्ट्रैक्ट जो फ्यूचर का IRF का हो रहा है वो वन लाख रुपीज का हो रहा है, वन लाख रुपीज के अमाउंट के लिए हो रहा है, तो यानी मेरे को कितने कॉन्ट्रैक्ट करने हैं वो मिल गए आपको टेन कॉन्ट्रैक्ट्स। बस यही आंसर होना चाहिए, ये होना चाहिए, पर एक फीचर और देंगे। जैसे इक्विटी डेरिवेटिव में हेजिंग में multiply by beta of portfolio करते थे ना, ऐसे यहाँ पे भी इफेक्ट देंगे, पर सर लोन का कौन सा बीटा, यहाँ बीटा नहीं कुछ और चीज़ का इफेक्ट देंगे एडजस्टमेंट के लिए, वो क्या इफेक्ट देंगे समझिएगा। कई बार क्या होगा समझिए, अपने एग्जाम्पल में मुझे लोन जो है ना वो सिक्स मंथ्स के लिए चाहिए, सपोज लोन तो चाहिएगा सिक्स मंथ्स के लिए, पर मार्केट में जो इंटरेस्ट रेट का फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है ना उस वो थ्री मंथ्स की मैच्योरिटी का अवेलेबल है। जनरली मार्केट में थ्री मंथ्स के होते हैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। अब सर लोन चाहिए सिक्स मंथ्स का, तो उस पर सिक्स मंथ्स का इंटरेस्ट भरना है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है थ्री मंथ्स का, तो बताओ मेरी सिक्स मंथ्स की हेजिंग कैसे हो पाएगी सर, अब क्या करें? तो सर लोन ड्यूरेशन और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट की मैच्योरिटी, इनका जो रेशियो है ना उससे मल्टीप्लाई कर दो, यानी multiply by loan duration in months divide by future contract period in months, आपको मिल जाएगा कितने नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करने चाहिए फुल हेजिंग करने के लिए। तो ये आ जाएगा twenty contract, ten contract multiply by six by three किया, loan duration six month, future contract three month. Sir verify कराओ ना, इसके पीछे का लॉजिक बहुत आसान है। देखो मैं टेन लाख पे टेन परसेंट से अगर इंटरेस्ट निकालूं सिक्स मंथ्स का तो मेरा एक अमाउंट आएगा।
लेकिन अब मैं वो टेन लाख पे टेन परसेंट से थ्री मंथ्स का निकालूं तो सेम अमाउंट नहीं आएगा, इसलिए हमारी हेजिंग नहीं हो सकती क्योंकि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट थ्री मंथ्स का है। समझ में आ रही है बात? अब यहाँ पे आप बात समझना, अगर मैं टेन कॉन्ट्रैक्ट करता तो वो वन लाख के वैल्यू का एक कॉन्ट्रैक्ट था तो टेन लाख के कॉन्ट्रैक्ट हो जाते, तो मेरा पूरा हेज नहीं हो पाता सिक्स मंथ जितना। अब यहाँ पे थ्री बाई ट्वेल्व का जो टाइम है उसकी जगह मुझे सिक्स बाई ट्वेल्व का टाइम चाहिए, तो यानी ऊपर जो न्यूमरेटर में थ्री है उसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, यानी इस पूरी इक्वेशन को कहीं कैसे भी करके टू से मल्टीप्लाई करवाना है ना मुझे, यानी फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट मैच्योरिटी पीरियड और लोन ड्यूरेशन के अंदर जो रेशियो है उसी से मल्टीप्लाई कराना है। इसको आप टू से मल्टीप्लाई कर दो, आपको सेम अमाउंट मिलेगा यहाँ और यहाँ पे, यानी आप बस फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट पीरियड और लोन ड्यूरेशन में जो रेशियो है ना उससे मल्टीप्लाई कर देते हो। ये लॉजिक मैं आपको थोड़ा सा बता दिया इसके पीछे का, बाकी अल्टीमेटली अब आप ध्यान रखना। तो number of contracts, loan amount divide by future contract size into loan duration in month divide by future contract period in month. Step three, अब कुछ नहीं, हेजिंग हो गई, मैच्योरिटी वाला दिन आ गया, तो हेजिंग के बाद मेरे को नेट इंटरेस्ट, अगर मैंने लोन लिया तो उस पर कितना पे करना पड़ा और अगर मैंने इन्वेस्टमेंट किया तो नेट इंटरेस्ट कितना मिला, हेजिंग करने के बाद वो अपन देखेंगे, ठीक है, मैच्योरिटी पे वो देखना है। अब एक्चुअल में मान लो मैंने लोन लिया तो एक्चुअल में इंटरेस्ट मैं पे करूंगा, एक्चुअल में इंटरेस्ट पे करूंगा जो भी लोन लिया था उस पर, तो एक्चुअल इंटरेस्ट रेट से पे होगा। एक्चुअल में तो लोन एक्चुअल इंटरेस्ट रेट पे मिलेगा ना, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर पे तो गेन लॉस आएगा। तो loan amount into actual interest rate into loan duration in month by twelve, actual जो भी मार्केट में इंटरेस्ट रेट हो गई होगी। और अगर मान लो इन्वेस्ट किया तो वही रिसीव के अकॉर्डिंग आ जाएगा। आपके लोन वाला क्वेश्चन रहता है तो मैं उस अकॉर्डिंग ही समझा रहा हूँ, ठीक है। तो इंटरेस्ट पे किया तो उसे मैं माइनस में दिखा रहा हूँ और रिसीव्ड होगा तो प्लस में। आप कैसे भी दिखा सकते हो, वो आपके ऊपर है। भाई पेड को आपको प्लस में दिखाना है तो दिखाओ, फिर आपको लॉस भी प्लस में लेना पड़ेगा और गेन माइनस में। अगर पेड माइनस में दिखाया तो लॉस होगा तो वो माइनस में और गेन होगा तो प्लस में। इन सबका लॉजिक बेसिक मैथमेटिक्स है जो क्लास में मैंने आपको इस पर दस पंद्रह मिनट भी ली थी आपकी, वो यहाँ पे नहीं बताऊंगा। तो एक्चुअल इंटरेस्ट पेड वगैरह ले लोगे लोन पे। फिर उसके बाद IRF कॉन्ट्रैक्ट जो किया था इंटरेस्ट रेट फ्यूचर का, उस पर गेन या लॉस होगा तो वो आप ले लीजिए, तो नेट इंटरेस्ट पेड या रिसीव्ड मिल जाएगा आपको। एक्चुअल इंटरेस्ट पेड है और लॉस हुआ तो दोनों पेमेंट टोटल हो जाएगा। एक्चुअल इंटरेस्ट पेड है और यहाँ पे गेन हुआ तो वो नेट हो जाएगा। समझ गए, सिंपल सी कैलकुलेशन। अब gain loss on IRF contract कैसे आएगा, सेम वही इक्विटी डेरिवेटिव जैसा। इनिशियली IRF बाय किया यानी अपसाइड बैटिंग का कॉन्ट्रैक्ट, तो मैच्योरिटी पे IRF की प्राइस बढ़ गई तो गेन, गिर गई तो लॉस। इनिशियली सॉल्ट किया डाउनसाइड बैटिंग, तो मैच्योरिटी पे IRF की प्राइस बढ़ गई तो लॉस और गिर गई तो गेन। यहाँ पे IRF की प्राइस की बात हो रही है, ठीक है, यानी जीरो कूपन बॉन्ड की प्राइस वाली बात हो रही है। इंटरेस्ट रेट मत चेक कर लेना गलती से भी कि मैच्योरिटी पे इंटरेस्ट रेट बढ़ गई गिर गई, देखो कभी आप पूरा सॉल्यूशन ही गलत हो जाएगा, ठीक है। इंटरेस्ट रेट तो कहाँ काम में आएगी, IRF की प्राइस निकालने के काम में आएगी। लॉजिक मैंने आपको सब समझा दिया। तो अब गेन लॉस क्या है वो पता चल गया, गेन है कि लॉस है। अब अमाउंट तो बताओ गेन लॉस का कैसे आएगा, सेम वही number of IRF contracts into future contract size into difference between price of IRF on maturity settlement price and initially contracted price. Initial और मैच्योरिटी की प्राइस के बीच में डिफरेंस इंटू कितने अमाउंट का कॉन्ट्रैक्ट था, वो सब वही कैलकुलेशन है। लेकिन ये जो डिफरेंस आता है परसेंटेज में होता है, बस ये ध्यान रखना स्पेशल। यहाँ पे जब भी आप ये जीरो कूपन बॉन्ड का क्वेश्चन करोगे, यहाँ पे देखो ये जो डिफरेंस है ना ये परसेंटेज का होता है आपका, ये ध्यान रखना परसेंटेज का। अगर आपने परसेंटेज में लेना भूल गए तो पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा, बस ये ध्यान रखना आप ये चीज।
Multiply by future contract period by twelve. Percentage में आया तो वो इंटरेस्ट की वजह से, इंटरेस्ट का ही तो है, इंटरेस्ट पे अल्टीमेटली बैटिंग थी, तो टाइम भी आएगा, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का पीरियड कितना, उतना टाइम लोगे, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट पीरियड बाय ट्वेल्व, खत्म। Last step, step number four, net interest rate locked by company due to hedging. Hedging करने के बाद नेट INTEREST RATE क्या पड़ी कंपनी को, क्या लॉक हो गई, इंटरेस्ट, नेट इंटरेस्ट का अमाउंट तो निकाल लिया, उसकी रेट भी निकालो परसेंटेज के टर्म्स में। तो परसेंटेज के टर्म्स में निकालना हो तो नेट इंटरेस्ट का अमाउंट जो कैलकुलेट कर लिया स्टेप थ्री में वो डिवाइडेड बाय लोन अमाउंट, आपको पता चल जाएगा इस लोन पे कितना इंटरेस्ट का परसेंटेज आया। ये एक्चुअल इंटरेस्ट है, ये एक्चुअल इंटरेस्ट है over the period of loan. Loan six month का है तो ये सिक्स मंथ का है, हमें तो पर एनम में बताना होता है ना इंटरेस्ट, तो multiply by twelve divide by loan duration in month. Percentage में बताना है, कोई भी चीज को परसेंटेज में करना हो तो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। ये कोई फॉर्मूला रटने के कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ लॉजिकल मैथमेटिक्स वाली चीजें हैं, ठीक है। यहाँ कोई फॉर्मूला की बात होती नहीं इन चैप्टर्स में, सब कुछ मैथमेटिक्स है। ये मैंने बस लिख दिया है आपको रिवीजन के लिए, आपको दिक्कत ना आए एग्जाम के टाइम पे, बस। इसी के साथ ये कंप्लीट है। अब नेक्स्ट टॉपिक देखिए, Interest Rate Futures having coupon bearing bond as underlying. मैंने बोला Interest Rate Futures में बॉन्ड अंडरलाइंग होते हैं, तो बॉन्ड जीरो कूपन भी हो सकता है और कूपन बियरिंग भी हो सकता है। ऐसा बॉन्ड जिसमें कूपन हो, seven percent coupon, eight percent coupon bond, six percent coupon, ten percent coupon, कुछ भी हो सकता है। समझ में आया? तो कूपन वाले बॉन्ड भी इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में अंडरलाइंग हो सकते हैं क्या? बिल्कुल, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर वो होते हैं जिनमें बॉन्ड अंडरलाइंग हो, कैसा भी बॉन्ड हो सकता है। तो कूपन बियरिंग बॉन्ड में कैलकुलेशन करने का थोड़ा सोचने का तरीका अलग होता है, इसके अंदर वर्किंग अलग तरीके से चलती है, प्रैक्टिकल लाइफ में वो देखना है। इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं है आपके पार्ट पे सिलेबस में हेजिंग वगैरह का, इसमें बस गेन लॉस वगैरह निकालना थोड़ा सा पार्ट है, मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ, ज़्यादा इसमें डिटेल में आपको बात नहीं करनी जितनी आपने जीरो कूपन बॉन्ड वाले में करी। देखिए इसमें अपन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सेटलमेंट बाय फिजिकल डिलीवरी सोचते हुए वर्किंग करेंगे। प्रैक्टिकल लाइफ में तो आप कैश सेटलमेंट ही कर लेते हैं, लेकिन इसमें फिजिकल डिलीवरी का सेटलमेंट सोचने से ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, इसलिए अपन वो सोचेंगे। यानी ये कॉन्ट्रैक्ट होगा स्टॉक एक्सचेंज पे टू बाय और sell coupon bearing bond on a specified future date at a prefix price, कि भैया मैं ये वाला सेवन परसेंट कूपन वाला बॉन्ड आपको इस प्राइस पे आफ्टर थ्री मंथ्स बेच दूंगा या फिर आपसे बाय कर लूंगा। ये कॉन्ट्रैक्ट यानी बेचने का मतलब डाउन साइड बैटिंग, बाय करने का मतलब अपसाइड बैटिंग। आप कैश सेटलमेंट सोच सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आंसर वही आएगा, पर हम समझने के लिए फिजिकल डिलीवरी सेटलमेंट समझेंगे एक बार, जो मैं कंसेप्ट बता रहा हूँ ताकि कंसेप्ट अच्छे से समझ में आए। अब देखिए इसमें कैसे क्या वर्किंग होगी सर, इससे कैसे इंटरेस्ट रेट का इंपैक्ट आएगा, कि इस पे कैसे इंटरेस्ट रेट पे बैटिंग हो रही है, वो भी मैं एक बार फटाफट से बता देता हूँ। इसमें भी सेम वही चीज़ है, इंटरेस्ट रेट और कूपन बॉन्ड, जो कूपन बियरिंग बॉन्ड है उसकी प्राइस में इनवर्स रिलेशनशिप। मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी तो प्राइस ऑफ कूपन बॉन्ड गिरेगी, इंटरेस्ट रेट गिरेगी तो प्राइस ऑफ कूपन बॉन्ड बढ़ेगी। ये सिक्योरिटी वैल्यूएशन में भी पढ़ाया हुआ है, एक एग्जांपल से चेक कर लीजिए। सेवन परसेंट कूपन बॉन्ड है, फेस वैल्यू है टेन थाउजेंड की, फाइव ईयर्स का बॉन्ड है। आज के दिन मार्केट में इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट है। सर मार्केट इंटरेस्ट रेट और कूपन परसेंट में क्या डिफरेंस है, अलग अलग क्यों? अगर किसी का ये डाउट है ना, आपने सिक्योरिटी वैल्यूएशन को कभी समझा ही नहीं है, फिर फिर आपका सब बर्बाद है सिक्योरिटी वैल्यूएशन। बहुत बेसिक सा थिन लाइन जो भी डिफरेंस था वो वहां समझाया था। कूपन कुछ नहीं होता, कूपन तो बस एक फॉर्मेलिटी का अमाउंट होता है जो कंपनी फेस वैल्यू पे पे करने वाली है। मार्केट में इंटरेस्ट रेट का मतलब है मार्केट में इंटरेस्ट रेट क्या चल रही है आज के दिन, मार्केट में लोगों को रिटर्न क्या मिल रही है इस तरीके के बॉन्ड्स पे, उन्हें बोला जाता है मार्केट इंटरेस्ट रेट।
ठीक है, टोटल रिटर्न की बात, ये टोटल रिटर्न की बात है, ये तो फेस वैल्यू का कूपन होता है, बस फेस वैल्यू पे क्या कूपन पे हो रहा है, ठीक है। तो ज़्यादा डिटेल में बात सिक्योरिटी वैल्यूएशन पे होती है। तो अब अगर इस बॉन्ड की प्राइस निकालनी है आज के दिन क्या प्राइस होगी इस बॉन्ड की, तो प्राइस कैसे निकालते हैं बॉन्ड की, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में सिखाया है फ्यूचर के कैश फ्लो का पीवी, तो हर साल सेवन सेवन हंड्रेड का आपका कैश फ्लो का टेन थाउजेंड की फेस वैल्यू पे सेवन परसेंट कूपन, और फिफ्थ ईयर के एंड में टेन थाउजेंड का। अरे टेन थाउजेंड का ये जो फेस वैल्यू है उसी पे तो रिडीम करेगी कंपनी। टेन परसेंट की मार्केट इंटरेस्ट रेट है तो इससे आप पीवी करेंगे तो एट एट सिक्स फोर आज के दिन प्राइस होनी चाहिए इस बॉन्ड की, ये प्राइस है। सर ये तो फेयर वैल्यू है, इंट्रिंसिक वैल्यू वगैरह बोलते थे ना, हाँ भाई वो बोलते थे, पर यही तो एक प्राइस है जिसपे होना चाहिए बॉन्ड। एक्चुअल में जो प्राइस होगी ना वो इसके आसपास ही होगी, एट्टी एट हंड्रेड होगी, क्या मालूम एट्टी नाइन हंड्रेड होगी, इससे कोई ज़्यादा डेविएट नहीं करती प्रैक्टिकल लाइफ में जो प्राइस है, ज़्यादा डेविएट करेगी तो लोग प्रॉफिट भयंकर कमा लेंगे। तो प्रैक्टिकल लाइफ में सब चीज़ें इंक्लूडेड रहती है, तो लगभग आसपास ही होती है प्राइस। तो हम हमारे कंसेप्ट को समझने के लिए बस एक बार देख रहे हैं आज के दिन इस बॉन्ड की ये प्राइस चल रही है, ठीक है। अब मेरे को लग रहा है कि मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ने वाली है, ये डर लग रहा है क्योंकि मुझे लोन लेना है फ्यूचर में, ठीक है, मुझे थ्री मंथ बाद लोन लेना है, डर लग रहा है इंटरेस्ट रेट बढ़ने वाली है। मैंने क्या बोला, इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी तो बॉन्ड की प्राइस गिरेगी, तो यानी इसकी प्राइस गिरेगी, इसकी प्राइस गिरेगी, और कॉन्ट्रैक्ट किसके ऊपर हो रहा है, इस बॉन्ड के ऊपर हो रहा है, अंडरलाइंग एसेट ये बॉन्ड है, तो इस पर क्या करनी चाहिए, डाउन साइड बैटिंग। तो मैंने वही डाउन साइड बैटिंग कर ली, लॉजिक वही है सारे के सारे जीरो जीरो कूपन बॉन्ड वाले। आफ्टर थ्री मंथ देखो मार्केट में इंटरेस्ट रेट ट्वेल्व परसेंट हो गई, जैसे मैंने सोचा था बढ़ गई। आज के दिन इस बॉन्ड की प्राइस निकालना, वही पाँच साल तक सेवन हंड्रेड का कैश फ्लो अगर इस बॉन्ड का देखा जाए तो, और टेन थाउजेंड का फिफ्थ ईयर के एंड में फेस वैल्यू पे रिडम्पशन। ट्वेल्व परसेंट की रेट से अब अगर इसे पीवी करें तो आज के दिन इसकी प्राइस होनी चाहिए एट वन नाइन फोर। सर ये पीवी वगैरह बता रहे हो, ये सिक्योरिटी वैल्यूएशन का पार्ट है, ये इस चैप्टर का काम का नहीं है, लॉजिक के लिए बताया था सिर्फ आपको क्लास में। सिक्योरिटी वैल्यूएशन नहीं पढ़ा तो ये ऊपर से जाएगा। तो आज के दिन इस बॉन्ड की प्राइस एट वन नाइन फोर हो गई। तो सर जिस बॉन्ड पे मैंने बोला था एट एट सिक्स फोर में मैं आपको बेच दूंगा, डाउन साइड बैटिंग जीरो टाइम पे बोला था एट एट सिक्स फोर में थ्री मंथ बाद बेच दूंगा या डाउन साइड बैटिंग, थ्री मंथ बाद वो बॉन्ड मार्केट में एट वन नाइन फोर का हो गया, तो एट वन नाइन फोर पे खरीद के लाऊंगा, एट एट सिक्स फोर पे बोला था बेच दूंगा, सिक्स सेवेंटी का प्रॉफिट कमा लूंगा। या डाउन साइड बैटिंग सोचो तो भी सेम बात है, एट एट सिक्स फोर पे बोला था प्राइस गिरेगी, गिर गई, इतना प्रॉफिट हो गया। पर हम फिजिकल डिलीवरी अब सोचते हुए आगे समझेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। मैंने बता दिया। अब ये प्राइस में चेंज क्यों आया, मार्केट में इंटरेस्ट रेट में चेंज होने की वजह से। एग्जैक्टली उतना ही चेंज आएगा जितनी इंटरेस्ट रेट चेंज होगी। तो यहाँ पे भी आपकी इंटरेस्ट रेट पे ही बैटिंग लगती है कूपन बियरिंग बॉन्ड के थ्रू भी, इसलिए ये भी आपका इंटरेस्ट रेट फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है। अब इसमें क्या होगा, मैच्योरिटी पे मैंने आपको बताया कि वही सेटलमेंट हो जाएगा, अभी दिखाया भी। अब इसमें थोड़ी सी बातें और पढ़ लीजिए एक बार। ये जो कॉन्ट्रैक्ट होता है वो नोशनल बॉन्ड के लिए होता है। नोशनल मतलब मैंने बोला सेवन परसेंट कूपन वाला बॉन्ड मैं आपको थ्री मंथ बाद एट एट सिक्स फोर की प्राइस पे दे दूंगा, अपने एग्जाम्पल के रूप में मैं अगर बोलूँ तो इस प्राइस में मैं आपको बेच दूंगा, ये मैंने बोला। अब सेवन परसेंट कूपन वाला बॉन्ड कोई भी बॉन्ड हो सकता है, वो नोशनल बॉन्ड के लिए होता है प्रैक्टिकल लाइफ में कॉन्ट्रैक्ट। नोशनल बॉन्ड मतलब कोई भी बॉन्ड, मैंने उसको डिफाइन नहीं किया कि ये फलाना ये वाला ही बॉन्ड उठा के दूंगा, सेवन परसेंट कूपन वाला बॉन्ड। तो अब मैच्योरिटी वाला दिन आएगा ना, तो उस दिन एनएसई पर जितने भी बॉन्ड्स लिस्टेड होंगे, जितने भी बॉन्ड्स लिस्टेड होंगे ना, उनमें से उठा के मैं कोई सा भी बॉन्ड दे सकता हूँ। जरूरी नहीं है मैच्योरिटी पे भाई एनएसई पे सेवन परसेंट कूपन का एग्जैक्ट बॉन्ड मिल जाए, हो सकता है सेवन परसेंट कूपन का बॉन्ड ही ना मिले, सिक्स परसेंट कूपन का बॉन्ड रखा हुआ है एनएसई पे लिस्टेड है, तो मैं सिक्स परसेंट वाला कूपन वाला बॉन्ड उठा के भी सामने वाले बायर को चिपका सकता हूँ जिसने कॉन्ट्रैक्ट टू बाय किया था। मतलब सर मैं कोई सा भी बॉन्ड उठा के दे सकता हूँ, एट परसेंट कूपन वाला, फाइव परसेंट कूपन वाला, हाँ कोई सा भी बॉन्ड। मैच्योरिटी वाले दिन एनएसई पे जितने भी बॉन्ड्स होंगे, डिलीवरेबल बॉन्ड्स लिस्टेड होंगे, उसमें तो कोई सा भी बॉन्ड उठा के मैं दे सकता हूँ अगर मैंने कॉन्ट्रैक्ट टू सेल किया तो। तो सर यानी फिर एज ए सेलर मैं तो वो बॉन्ड उठा के देना चाहूंगा ना जिसमें सबसे ज्यादा मेरा फायदा हो। बिल्कुल मैं ऐसा ही करता हूँ। Since seller of IRF contract can deliver any bond on maturity, he will choose cheapest to deliver bond as follow. Cheapest to deliver, मैं कौन सा बॉन्ड चूज करूंगा मैच्योरिटी पे? जो मार्केट में सबसे सस्ता बॉन्ड मिल रहा होगा ना वो खरीद के लाऊंगा और वो चिपकाऊंगा एट एट सिक्स फोर की कॉन्ट्रैक्टेड प्राइस पे। समझ में आया? और बायर को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। सर इसका मतलब ये हुआ जिसने इस कॉन्ट्रैक्ट में कॉन्ट्रैक्ट टू बाय का कॉन्ट्रैक्ट किया होगा वो बेचारा तो डिसएडवांटेज पोजीशन में रहेगा। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। इससे बचने के लिए स्टॉक एक्सचेंज एक कैलकुलेशन में थोड़ा सा चेंज करता है। क्या चेंज करता है वो समझिएगा। बाकी तो नॉर्मल था, इसमें कुछ चेंज नहीं था, बस वो चीज़ ही मेरे को आपको समझानी है। स्टॉक एक्सचेंज क्या बोलता है, देखो आपने एट एट सिक्स फोर पे बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया तो उसे हमने बोल देते हैं फ्यूचर सेटलमेंट प्राइस, इस पे मैं बेचूंगा। आज के दिन मार्केट से कोई भी बॉन्ड उठाऊंगा तो वो मार्केट से उठाऊंगा तो उसकी कोटेड प्राइस पे पेमेंट जाएगा मेरा, बॉन्ड उठाऊंगा खरीदूंगा पैसा जाएगा, और यहाँ पे उसको बॉन्ड बेचूंगा कॉन्ट्रैक्टेड प्राइस जिसे हम बोल रहे हैं फ्यूचर सेटलमेंट प्राइस, पैसा आएगा। ठीक है, ये मेरा गेन लॉस होगा। तो अगर ऊपर वाले एग्जाम्पल में बात करें तो मैंने बोला एट एट सिक्स फोर पे बेचूंगा, ठीक है, ये आ गया, माइनस ये बॉन्ड की मैच्योरिटी पे प्राइस क्या होगी एट वन नाइन फोर, और मान लेते हैं सेवन परसेंट कूपन वाला ही बॉन्ड है सेम टू सेम, तो एट वन नाइन फोर माइनस किया तो सिक्स सेवेंटी का गेन। अब इसमें स्टॉक एक्सचेंज क्या करता है, ये तो सेम बॉन्ड आ गया सेवन परसेंट वाला, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें स्टॉक एक्सचेंज क्या करता है, फ्यूचर सेटलमेंट प्राइस को एक कन्वर्जन फैक्टर से मल्टीप्लाई करने की बात करता है। ऐसे केस में कन्वर्जन फैक्टर वन ही हो गया क्योंकि मैंने सेम ही बॉन्ड उठा के दे दिया जो बोला था सेवन परसेंट कूपन वाला। पर मान लो मैं सिक्स परसेंट कूपन वाला बॉन्ड उठा के ट्रांसफर करता हूँ सामने वाले बायर को, तो मैंने एट एट सिक्स फोर की प्राइस बोली थी, सिक्स परसेंट कूपन वाला बॉन्ड, यार इस कूपन के इस वाले बॉन्ड में सिक्स परसेंट कूपन है तो कम कैश फ्लो मिलेगा उस बायर को अब आगे से इस बॉन्ड के अंदर, तो इस बॉन्ड की वैल्यू भी मार्केट में कम होगी, तो इस बॉन्ड की वैल्यू मान लेते हैं एट थाउजेंड होगी, अगर उसकी एट वन नाइन फोर है आज के दिन तो इसकी एट थाउजेंड होगी। कैलकुलेशन करने मत बैठना, मैंने एक रफ बोला एट थाउजेंड होगी, तो बायर को नुकसान नजर आ रहा है ना। तो इसके लिए स्टॉक एक्सचेंज क्या बोलता है, जो आपकी फ्यूचर सेटलमेंट प्राइस है ना इसे कन्वर्जन फैक्टर से मल्टीप्लाई करो। ये कन्वर्जन फैक्टर स्टॉक एक्सचेंज खुद कैलकुलेट करता है और पब्लिश करता है, और क्वेश्चन में भी गिवन होगा, इसमें आपको दिमाग नहीं लगाना है, कैलकुलेशन आई कहाँ से, स्टॉक एक्सचेंज की वर्किंग है, इस पर आपका कोई मतलब नहीं है। स्टॉक एक्सचेंज क्या बोलता है, देख भाई एट एट सिक्स फोर में तू बेच देगा सेवन परसेंट कूपन वाला बॉन्ड, ये तूने बोला था, अब तू सिक्स परसेंट कूपन वाला बॉन्ड दे रहा है यानी सस्ता बॉन्ड दे रहा है, तो तेरे को प्राइस भी कम मिलनी चाहिए बेचने पर, तो एट एट सिक्स फोर पूरा नहीं मिलना चाहिए, इसलिए इसने बोला पॉइंट नाइन जीरो फाइव जीरो मिलना चाहिए तुझे, पॉइंट नाइन जीरो फाइव जीरो यानी इसका नाइन्टी परसेंट, इसका नाइन्टी पॉइंट फाइव परसेंट पैसा ही मिलना चाहिए तुझे, पूरा नहीं, क्योंकि तू सस्ता वाला बॉन्ड दे रहा है। समझ में आया? ऐसे मान लो मैं एट परसेंट कूपन वाला बॉन्ड ट्रांसफर करता हूँ, तो मान लो उसकी आज के दिन एटी थ्री हंड्रेड प्राइस है, ज़्यादा वैल्यू का बॉन्ड दे रहा हूँ तो उसको ज़्यादा फायदा मिल गया बायर को, ऐसा नहीं। अब इसमें स्टॉक एक्सचेंज मुझे ज़्यादा पैसा दिलवाएगा, बोलेगा देखो एट एट सिक्स फोर पे मैंने बोला था मैं तुझे सेवन परसेंट कूपन का बॉन्ड दूंगा, अगर मैं एट परसेंट कूपन वाला बॉन्ड दे रहा हूँ तो मुझे ज़्यादा पैसा मिलना चाहिए ना, तो स्टॉक एक्सचेंज ने बोला कन्वर्जन फैक्टर है वन पॉइंट जीरो फाइव जीरो, तेरे को इसका इतना टाइम्स पैसा मिलना चाहिए आज के दिन। तो ये काम स्टॉक एक्सचेंज करता है। फालतू सा पॉइंट है, बस ध्यान रखना। अब इस केस में सेलर का प्रॉफिट कैसे आएगा? सेलर देखो मार्केट में जितने भी बॉन्ड है वो सब एनालाइज करेगा कि कौन से बॉन्ड को बेच उठा के देने में सेलर को मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। तो हर डिलीवरेबल बॉन्ड पे, हर डिलीवरेबल डिलीवरेबल बॉन्ड पे सेलर अपना प्रॉफिट लॉस निकालेगा। तो सब में इक्वल नहीं आना चाहिए, इक्वल नहीं होता, थोड़ा बहुत गैप होता है सब में, ठीक है। तो सेलर हर बॉन्ड पे देखेगा अपना profit, future contract settlement price into conversion factor minus quoted price of bond on maturity. Conversion factor stock exchange determine करेगा, क्वेश्चन में गिवन होगा। स्टेप टू में जिस भी बॉन्ड को डिलीवर करने में उसको सबसे ज्यादा प्रॉफिट नजर आ रहा होगा वो बॉन्ड को वो सेलेक्ट कर लेगा, खत्म। बस ये फालतू से टॉपिक में इतना ही है, खत्म हो चुका है Interest Rate Futures। अब आ जाइए इस चैप्टर के फोर्थ पार्ट में, Interest Rate Options, जिसे आप IRO बोल सकते हैं। Interest Rate Options देखिएगा, ये पार्ट बहुत ही आसान है, अब इसमें कोई ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं आएगी, बहुत सिंपल सा पार्ट होता है ये कंसेप्ट से अगर अपन समझते हैं तो। देखिए अब आप लोग Interest Rate Options, ऑप्शंस आप समझते हैं, option contract, derivative contract. Options का मतलब चॉइस, मेरे पास चॉइस है, मैं चाहूं तो ऐसा करूं। याद आ रहा है इक्विटी डेरिवेटिव्स वाला पूरी जो फीलिंग थी वो दिमाग में बैठा के रखना है इस ऑप्शंस में। बिल्कुल सेम फीलिंग सेम लॉजिक यहाँ पे भी वर्क करेंगे, बस इंटरेस्ट रेट की वर्किंग चलेगी, इंटरेस्ट रेट के अकॉर्डिंग चलेंगे, बाकी वही लॉजिक्स चलने वाले हैं यहाँ पे भी। दिमाग में सारी चीज़ें वो आपके पहले से बैठी हुई होनी चाहिए, वरना सब ऊपर से जाएगा। तो ऑप्शंस यानी चॉइस होगी हमारे पास, कुछ ना कुछ चॉइस की बात होगी। अब देखिए Interest Rate Option में सबसे पहले टाइप का है Interest Rate Guarantee. जैसे हम इक्विटी डेरिवेटिव्स में कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन ऐसे पढ़ते थे ना, ऐसे यहाँ पे पहला है Interest Rate Guarantee. ये फालतू सा छोटा सा पॉइंट है, एक बार ये देख लो, ये कोई ज़्यादा काम का होता नहीं है, पर एक बार देख लीजिए। Interest Rate Guarantee के नाम से अगर आता है Interest Rate Option का क्वेश्चन तो आपको किस तरीके से करना है। Interest Rate Guarantee वाले ऑप्शंस में क्या होता है, इंटरेस्ट रेट की गारंटी दी जाती है। इसमें एक तरीके से फिजिकल सेटलमेंट वाली बात होती है। इसमें देखो option contract over the counter होते हैं, इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स के ओवर द काउंटर जितने भी कॉन्ट्रैक्ट है ना वो बैंक के साथ ही होते हैं। तो ये भी बैंक के साथ कॉन्ट्रैक्ट होता है, बैंक के साथ कॉन्ट्रैक्ट होता है किस चीज का, to buy the right, to buy the right to take loan at strike rate for a loan of certain maturity after specified period. मैं बैंक वाले के पास गया और मैंने बोला आज से सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स का लोन मैं चाहूँ मैं चाहूँ तो आपसे टेन परसेंट की रेट पे ले लूंगा। देखना FRA और इसमें थोड़ा सा थिन लाइन डिफरेंस है, बाकी FRA की तरह ही है। FRA में मैंने क्या बोला था, मैं आपसे आज से सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स का लोन टेन परसेंट की रेट पे ले लूंगा, तो मुझे सिक्स मंथ बाद टेन परसेंट की रेट पे लेना ही पड़ेगा, ठीक है। वहां पे FRA में मैं ले ही रहा था, तभी तो गेन या लॉस दोनों सिचुएशन पॉसिबल थी, दोनों सिचुएशन पॉसिबल थी। कैश सेटल कर रहे थे वो एक अलग बात है, पर दोनों सिचुएशन पॉसिबल थी ना, गेन भी हो सकता है लॉस भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पे मैं ऑप्शन ले रहा हूँ, ऑप्शन बायर हूँ, मैं बैंक से ऑप्शन बाय कर रहा हूँ, तो मैं ऑप्शन बायर हूँ, मेरे पास चॉइस है, राइट है, मैं चाहूँ तो मैं चाहूँ तो बैंक से सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स का लोन टेन परसेंट पे ले लूँ। इसे, इसे बोलेंगे स्ट्राइक रेट, ठीक है। यहाँ पे टेन परसेंट के स्ट्राइक रेट ऑफ इंटरेस्ट, समझ गए। बाकी सब वही लॉजिक, जैसे हम बोल रहे थे इक्विटी डेरिवेटिव में मैं चाहूँ तो थ्री मंथ बाद आपसे मैं रिलायंस का शेयर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में खरीद लूँ, सेम वैसी चीज़ यहाँ पे मैं चाहूँ तो आपसे सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स का टेन लाख रुपीज़ का लोन टेन परसेंट की रेट पे ले लूँगा, मेरी इच्छा हुई तो लूँगा वरना नहीं लूँगा, समझ में आई। तो यह मेरी चॉइस है, तो मुझे लगेगा सिक्स मंथ बाद मार्केट में अगर प्राइस इंटरेस्ट रेट बढ़ गई तो ले लूंगा टेन परसेंट पे, यहाँ एक्चुअल सेटलमेंट होगा, ठीक है। और अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ी, मार्केट में इंटरेस्ट रेट कम हो गई, तो मैं क्यों लूंगा भाई टेन परसेंट की कॉन्ट्रैक्टेड रेट पे, मेरे पास चॉइस है ना, मैं नहीं लूंगा, मैं मार्केट में ही ले लूंगा ना सस्ती रेट पे लोन। समझ में आया? ये मेरे पास फीचर रहेगा Interest Rate Guarantee में, खत्म। बस यही था ये टॉपिक। एक बार लॉजिक समझने के बाद तो कुछ बचता ही नहीं है डेरिवेटिव्स के, अगर फीलिंग समझ ली तो अब ये आगे के पार्ट अपने आप होते चले जाते हैं। तो Interest Rate Guarantee प्रीमियम भी देना पड़ेगा मुझे, क्योंकि मैंने ये चॉइस लिए तो फ्री में नहीं मिलेगी मुझे, क्योंकि सिंपल सी बात है, मुझे फायदा होगा तो मैं ये ऑप्शन एक्सरसाइज करूंगा गारंटी वाला, वरना मैं नहीं करूंगा। तो मुझे या तो फायदा होगा या कुछ नहीं होगा, मुझे लॉस तो हो ही नहीं सकता इस केस में। पर जो जिसने ऑप्शन बेचा है बैंक वाला, अगर मैंने ऑप्शन एक्सरसाइज किया तो उसे लॉस होगा, वरना उसे कुछ नहीं होगा, यानी वो बंदा तो कभी प्रॉफिट में आएगा ही नहीं। इसके लिए हम क्या करते हैं, उसे जीरो टाइम पे प्रीमियम देते हैं, Interest Rate Guarantee प्रीमियम उसे कंपनसेट करने के लिए। तो ये उसका प्रॉफिट बनेगा उस केस में जब मैं एक्सरसाइज नहीं करूंगा तो उसका प्रॉफिट लिमिटेड है, मेरा प्रॉफिट अनलिमिटेड है, ठीक है। उसका लॉस अनलिमिटेड है और मेरा लॉस लिमिटेड है जितना प्रीमियम पे किया। ये सब बातें वही है जो इक्विटी डेरिवेटिव के, इसके रीजन मत पूछना ये सब बातों के, फिर आप डेरिवेटिव रिवाइज करो। तो Interest Rate Guarantee प्रीमियम मैं बैंक को जीरो टाइम पे ही पे कर दूंगा, बिगिनिंग में ही, बिगिनिंग में ही मैं राइट बाय कर रहा हूँ ना लोन को लेने का स्ट्राइक रेट पे, राइट तो जीरो टाइम पे ही बाय कर रहा हूँ ना, तो जीरो टाइम पे ही प्रीमियम पे कर देता हूँ, ये ध्यान रखना। अब स्पेसिफाइड पीरियड के बाद मैंने बोला ना सिक्स मंथ बाद थ्री मंथ्स का लोन चाहूँ तो टेन परसेंट पे ले लूंगा, तो स्पेसिफाइड पीरियड क्या सिक्स मंथ बाद, तो सिक्स मंथ बाद अब मैं देख लूंगा मार्केट में एक्चुअल इंटरेस्ट रेट क्या स्ट्राइक रेट से ज्यादा हो गई, अगर हो गई हाँ तो ऑप्शन एक्सरसाइज कर लूंगा और स्ट्राइक रेट पे लोन ले लूंगा। मान लो टेन परसेंट पे बोला तो मार्केट में ट्वेल्व परसेंट रेट होगी तो लूंगा ना टेन परसेंट पे लोन, क्यों छोड़ूंगा, ऑप्शन है मेरे पास। लेकिन मार्केट में इंटरेस्ट रेट एट परसेंट हो गई और स्ट्राइक रेट है ten percent, actual interest rate कम है और मार्केट स्ट्राइक रेट ज़्यादा है, तो मैं ऑप्शन क्यों एक्सरसाइज करूंगा, पागल थोड़ी हूँ कि टेन परसेंट पे लोन लूँ जो मार्केट में एट में मिल रहा है, मार्केट में ही ले लूंगा एट परसेंट पे, बस खत्म। अब प्रैक्टिकल लाइफ में जो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा उसमें आपको बोलेगा बताओ इस केस में आपका टोटल इंटरेस्ट अमाउंट पेबल कितना बन रहा है लोन पे। तो टोटल इंटरेस्ट अमाउंट पेबल का मतलब क्या है, एक तो जो आप लोन एक्चुअल में लोगे उस पर इंटरेस्ट अमाउंट बनेगा as per above selected rate, वो आप देख लोगे कि भाई मार्केट में क्या रेट हो गई, उसके अकॉर्डिंग जो भी डिसीजन लिया होगा कि मार्केट रेट पे लोन लिया है कि स्ट्राइक रेट पे, clear. Loan amount into interest rate into time जो भी है, ये तो आप समझते हो ना, अभी इसका तो फॉर्मूला नहीं चाहिए अपने को।
Plus interest rate guarantee premium amount. अरे भाई ये इंटरेस्ट पे करने के लिए मैंने Interest Rate Guarantee प्रीमियम भी तो दिया था जीरो टाइम पे, वो भी तो मेरा टोटल पेमेंट है भाई। इस ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट को किया तो ये इंटरेस्ट मेरे को पे करना पड़ा जो भी रेट सेलेक्ट हुई, पर क्यों हो पाई? क्योंकि मैंने Interest Rate Guarantee प्रीमियम दिया था, तो वो भी आपको इसमें टोटल करके बताना पड़ेगा कि हाँ टोटल इंटरेस्ट अमाउंट पेबल इतना। एक क्वेश्चन होता है आपके पास, उसमें अपन इसी तरीके से करते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन है इसका जो आपको करवाया था और इसी तरीके से आपको कैलकुलेशन करवाई थी मैंने। देखिए अब आगे, तो इंटरेस्ट रेट ऑप्शन में पहला Interest Rate Guarantee मैंने कंप्लीट करा दिया, बस इतना सही था। अब दूसरा cap option and floor option, cap option and floor option दूसरे टाइप के। तो सर यहाँ पे ना बहुत तरीके के इंटरेस्ट रेट ऑप्शंस, इनमें है ना लोग एक साथ मिक्स कर देते हैं और कंफ्यूज कर देते हैं चीज़ों को, इसलिए इंटरेस्ट रेट ऑप्शन बिल्कुल अजीब लगने लगता है। ये नाम सुन के तो आपको किसी ने पहले पढ़ा होगा ना कहीं इधर उधर से, उसको झटके लग गए होंगे अभी यार ये क्या बकवास टॉपिक आ गया। पर अगर अभी आप देखोगे ना एकदम ही फर्जी सा ईजी सा टॉपिक है, कैप और फ्लोर ऑप्शन कुछ नहीं है। देखो अगर मैं इंटरेस्ट रेट ऑप्शन की बात करूं, इंटरेस्ट रेट ऑप्शन की बात अगर अपन करें, इंटरेस्ट रेट ऑप्शन, तो इंटरेस्ट रेट ऑप्शन बहुत वेराइटी के होते हैं, जिसमें से पहला मैंने बताया Interest Rate Guarantee, जो आपने पूरा सीख लिया समझ लिया। दूसरा होता है कैप ऑप्शन और एक होता है फ्लोर ऑप्शन। जैसे इक्विटी डेरिवेटिव्स में कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन दो तरीके के ऑप्शन थे, यहां बहुत तरीके के होते हैं interest rate option. Interest rate guarantee मैंने क्लियर करा दिया, वो बस सिंपल सा था। अब कैप ऑप्शन और फ्लोर ऑप्शन, कैप ऑप्शन एक तरीके से जो इक्विटी डेरिवेटिव का कॉल ऑप्शन था ना, वही इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव का कैप ऑप्शन होता है, कॉल ऑप्शन। और इक्विटी डेरिवेटिव में जो पुट ऑप्शन था ना, वो इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव में उसे हम फ्लोर ऑप्शन बोलते हैं। तो ये दो तरीके के जो ऑप्शंस हैं इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव के, ये और अपने को समझने हैं। अब ये क्या होते हैं, बहुत आसान सी बात है। पहले कैप ऑप्शन की बात करें। देखिए कैप ऑप्शन और फ्लोर ऑप्शन ये दोनों फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट लोन के लिए किए जाते हैं। किसके लिए? फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट लोन के लिए। फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट लोन के लिए ये करे जाते हैं। पहली बात तो माइंड में फिट कर लेना, ये कभी भी फिक्स इंटरेस्ट रेट के लिए नहीं होंगे। फिक्स इंटरेस्ट रेट के लिए तो हमने Interest Rate Guarantee देख लिया कि भाई इतने टाइम इतने टाइम बाद हमें एक लोन चाहिए, बस उसका कॉन्ट्रैक्ट करना था एक फिक्स रेट पे, तो उसके लिए तो ये पढ़ लिया हमने। फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट लोन के लिए अगर आपको कॉन्ट्रैक्ट डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट करना हो ना, तो कैप और फ्लोर ऑप्शन काम में आते हैं। अब कैसे आते हैं वो देखिएगा। तो फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट लोन के लिए काम में आएगा। पहले कैप ऑप्शन की बात करेंगे, फ्लोर ऑप्शन को साइड में कर दो एक बार के लिए। कैप ऑप्शन की बात करेंगे कि एग्जांपल से बताता हूँ। मान लो मुझे दो साल का लोन चाहिए, ठीक है, टू ईयर्स का मुझे लोन चाहिए। अब टू इयर्स का मैंने लोन ले लिया, सपोज मैंने लोन ले भी लिया फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे, और रीसेट पीरियड है सिक्स मंथ, यानी हर सिक्स मंथ में मार्केट इंटरेस्ट रेट के अकॉर्डिंग रीसेट होते ही रहेगी मेरा इंटरेस्ट। तो टू ईयर्स के अंदर मेरे सिक्स सिक्स मंथ के ये पीरियड आएंगे, सिक्स मंथ, ट्वेल्व मंथ, एटीन और ट्वेंटी फोर्थ मंथ के एंड पे। इसी तरीके से चार रीसेट पीरियड मेरे बन जाएंगे। अब देखिए क्या हो रहा है, आपको मालूम है इसमें क्या होगा, सिक्स मंथ लाइबोर मान लो आज टेन परसेंट है तो पहली इंस्टॉलमेंट सिक्स मंथ की इंटरेस्ट की यहाँ जाएगी टेन परसेंट के अकॉर्डिंग। फिर यहाँ पे अगर नाइन परसेंट रेट हो गई तो यहाँ से यहाँ तक का इंटरेस्ट नाइन परसेंट पे पे होगा, यहाँ नाइन पॉइंट फाइव हो गई यहाँ से यहाँ तक का नाइन पॉइंट फाइव पे पे होगा, और यहाँ इलेवन परसेंट हो गई यहाँ से यहाँ तक का इलेवन परसेंट पे पे होगा। यानी जो भी मार्केट में इंटरेस्ट रेट होगी उसके अकॉर्डिंग नेक्स्ट सिक्स मंथ्स का पेमेंट होता चला जाएगा मेरा इंटरेस्ट का, क्योंकि सिक्स मंथ का रीसेट पीरियड है। यही फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट लोन होता है, स्टार्टिंग में बताया था। इस चैप्टर में फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट लोन की क्वेश्चन में वर्किंग यहीं से चालू होती है। तो ये हमारी बेंचमार्क रेट होती है, आप जानते हो, इन्हें हम बोलते हैं बेंचमार्क रेट, जो लाइबोर अपन एग्जाम्पल के लिए लेके चल रहे हैं। अब देखिए आज के दिन मान लो जीरो टाइम पे मैंने लोन लेके बैठा हूँ और आज के दिन टेन परसेंट इंटरेस्ट रेट है, तो मुझे मालूम है कि नेक्स्ट सिक्स मंथ का इंटरेस्ट तो टेन परसेंट पे जाना कोई दिक्कत की बात नहीं है। पर रिमेनिंग ये जो पीरियड्स है, आज से सिक्स मंथ बाद, ट्वेल्व मंथ बाद, एटीन मंथ बाद, ट्वेंटी फोर मंथ बाद मार्केट में क्या रेट होगी मुझे नहीं पता, और इन दिन पे जो मार्केट में रेट होगी उसके अकॉर्डिंग मुझे नेक्स्ट सिक्स मंथ का इंटरेस्ट देना पड़ेगा, क्योंकि फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट लोन है। तो अब भाई मुझे डर लग रहा है, किस बात का डर लग रहा है कि यार मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ गई, अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ गई तो मेरे को नुकसान होगा, मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ गई तो ज़्यादा इंटरेस्ट रेट पे इंटरेस्ट भरना पड़ेगा अपकमिंग पीरियड में, क्योंकि मुझे नहीं पता आज के टाइम पे कि सिक्स मंथ बाद, ट्वेल्व मंथ बाद, एटीन मंथ बाद क्या इंटरेस्ट होगा, कोई टाइम मशीन नहीं है मेरे पास, तो मुझे डर लग रहा है। तो अब इस डर से बचने के लिए मैं कैप ऑप्शन कर सकता हूँ। कैप ऑप्शन क्या है, वो इंसान करता है जिसको डर है इंटरेस्ट रेट के बढ़ने का, जिसको डर क्या है इंटरेस्ट रेट के बढ़ने का है। तो इस कैप ऑप्शन में एक स्ट्राइक रेट फिक्स कर दी जाती है। मान लो स्ट्राइक रेट टेन परसेंट, ऑप्शन में स्ट्राइक रेट ही होती है। स्ट्राइक रेट टेन परसेंट का मतलब क्या है, अगर मैंने कैप ऑप्शन बाय कर लिया तो मेरे पास राइट आ जाएगा टेन परसेंट पे। इसका मतलब क्या है, अब आप समझ गए होंगे थोड़ा थोड़ा, जिसने दिमाग चलाया होगा तो बाकी बता देता हूँ। कैप का मतलब होता है अपर लिमिट। कैप सर के ऊपर ही पहनते हो ना, एक नॉर्मल कैप होती है सर के ऊपर पहनते हो, उस अकॉर्डिंग सोचो वो सबसे ऊपर होती है कैप, ठीक है, सर के ऊपर होती है। यानी कैप का मतलब होता है अपर लिमिट, इससे ऊपर कुछ नहीं, इससे ऊपर कुछ नहीं। यानी कैप ऑप्शन मैंने बाय कर लिया टेन परसेंट के स्ट्राइक रेट के ऊपर, यानी अगर इससे ऊपर इंटरेस्ट रेट चल गई ना तो उसका पे ऑफ मुझे मिल जाएगा। ऑप्शन में क्या मिलता है, पे ऑफ, इक्विटी डेरिवेटिव याद करना सर, ये क्या पे ऑफ वर्डिंग बोल दिया, अगर ये इसमें कंफ्यूजन है तो इक्विटी डेरिवेटिव याद करना। कैप ऑप्शन कैसे है, कॉल ऑप्शन की तरह है। अगर मार्केट में प्राइस स्ट्राइक रेट से ऊपर चली गई तो इन दोनों का जो डिफरेंस है वो मुझे पे ऑफ मिलता था ऑप्शन बायर को, ऑप्शन सेलर इतना मुझे पे करता था। याद आ रहा है आपको, बस वही चीज। तो कैप ऑप्शन टेन परसेंट के स्ट्राइक रेट पे ले लिया ना, अब क्या होगा देखो, जीरो टाइम पे टेन परसेंट की रेट है, यहाँ तो सिक्स मंथ का इंटरेस्ट पे हो जाएगा। मैं आपको एक चीज बताता हूँ राज की बात, जीरो टाइम पे जो मार्केट में इंटरेस्ट रेट होती है ना, जनरली उसकी स्ट्राइक रेट, कैप ऑप्शन की स्ट्राइक रेट उतनी ही होती है या उससे ज्यादा होती है। यानी पहले रीसेट पीरियड में, पहले रीसेट पीरियड में कभी भी इसका पे ऑफ नहीं आएगा, पे ऑफ बाद में आ सकता है। अब मान लो सिक्स मंथ के एंड में मार्केट में रेट हो गई इलेवन परसेंट, इलेवन परसेंट हो गई तो सर एक्चुअल में तो इंटरेस्ट कहाँ पे होगा, यहाँ पे ट्वेल्थ मंथ के एंड में इलेवन परसेंट पे ही पे होगा। भाई मार्केट में तो लोन मैंने फ्लोटिंग रेट पे लिया है तो इलेवन परसेंट हो गई, तो उसके अकॉर्डिंग एक्चुअल में यहाँ छह महीने का इंटरेस्ट भरना पड़ेगा मुझे।
लेकिन मैंने कैप ऑप्शन ले रखा है टेन परसेंट की स्ट्राइक रेट का, टेन परसेंट से वन परसेंट ऊपर चली गई ना, इंटरेस्ट रेट इलेवन हो गई, तो वन परसेंट का मुझे पे ऑफ मिल जाएगा लोन अमाउंट पे वन परसेंट का इस पीरियड का, सिक्स मंथ से ट्वेल्व मंथ्स के इस पीरियड का यहाँ मुझे पे ऑफ मिल जाएगा, तो नेट इंटरेस्ट मुझे कम पड़ेगा। समझ में आया? ऐसे ही ट्वेल्थ मंथ के एंड में टेन पॉइंट फाइव परसेंट रेट हो गई, तो यहाँ से यहाँ तक एटीन मंथ तक का इंटरेस्ट टेन पॉइंट फाइव परसेंट पे पे तो होगा, पर स्ट्राइक रेट कैप की क्या है टेन परसेंट, यानी पॉइंट फाइव जीरो परसेंट का मुझे यहाँ पे ऑफ भी मिल जाएगा, पैसा आ जाएगा बैंक वाले से। ऐसे ही मान लो एटीन मंथ के एंड में नाइन पॉइंट फाइव परसेंट रेट हो गई, तो ट्वेंटी फोर्थ मंथ के एंड पे मुझे नाइन पॉइंट फाइव परसेंट पे इंटरेस्ट पे करना है। अब बताओ सर कैप में पे ऑफ क्या होगा? स्ट्राइक रेट ज़्यादा है और मार्केट में इंटरेस्ट रेट कम है, पे ऑफ कुछ नहीं आना, ऊपर रहती इंटरेस्ट रेट मार्केट में ज़्यादा होती तो पे ऑफ आता। तो सर क्या यहाँ पे मैं पे करूंगा? ऐसा मत बोल देना कि मुझे पे करना पड़ेगा पॉइंट फाइव परसेंट, भाई ये ऑप्शन है या चॉइस की बात होती है। तो जो ऑप्शन बाय करता है या तो उसे पे ऑफ मिलता है या उसका पे ऑफ जीरो होता है, वो कभी भी नेगेटिव नहीं होता। रीजन इक्विटी डेरिवेटिव वगैरह में ऑलरेडी पढ़ा है और अभी भी थोड़ी देर पहले बताया था। समझ में आया? तो मुझे पे कुछ नहीं करना, मेरा पे ऑफ जीरो रहेगा इस केस में। समझ में आया? बिल्कुल बेसिक सा होता है और कुछ भी नहीं है। जैसे कि मैंने बताया पहला टेन परसेंट है तो उसका तो पेमेंट यहाँ कोई दिक्कत नहीं, लेकिन सिक्स मंथ के एंड में जैसे ही इलेवन परसेंट हुआ तो स्ट्राइक रेट से ऊपर है, तो वन परसेंट जो एक्स्ट्रा ऊपर है ना उसका पे ऑफ आएगा। इलेवन परसेंट पे पहले पूरा इंटरेस्ट पे करूंगा और यहीं पे मुझे पे ऑफ मिलेगा। पे ऑफ भी कहाँ मिलेगा? जिस दिन इंटरेस्ट का पेमेंट हो रहा है, इस इंटरेस्ट का पेमेंट यहाँ हो रहा है ना, इसी दिन ऑप्शन का भी पे ऑफ मिलता है, इसी दिन ऑप्शन का पे ऑफ मिलता है, इसी में से एडजस्ट करते हो आप, ठीक है। तो बस यही लिखा है, वही मैंने यहाँ पे नोट डाउन किया, रीड कर लीजिए। ऑन ईच रीसेट डेट अगर benchmark rate of floating interest rate loan exceed कर जाती है strike rate of cap option, यानी हर रीसेट डेट पे आप देखोगे कि मार्केट में जो इंटरेस्ट रेट है वो क्या स्ट्राइक रेट ऑफ ऑप्शन से ऊपर जा रही है, उससे ऊपर चली गई तो ऑप्शन बायर को पे ऑफ मिलेगा कैप ऑप्शन में ऑप्शन सेलर से नेक्स्ट इंटरेस्ट पेमेंट डेट पे, क्योंकि इंटरेस्ट का पेमेंट तो नेक्स्ट डेट पे होने वाला है ना, नेक्स्ट रीसेट डेट बोल सकते हो, जो कि हमारे लिए इंटरेस्ट पेमेंट डेट होती है। आज की रीसेट डेट का इंटरेस्ट कब पे होता है? अगली रीसेट डेट पे, तो उसे हम बोल देते हैं इंटरेस्ट पेमेंट डेट इस रीसेट डेट के अकॉर्डिंग। समझ में आई बात? ये दिमाग में फिट रखना। तो उस दिन ही पे ऑफ का सेटलमेंट होगा, उसी दिन पे ऑफ का सेटलमेंट होगा। कॉल ऑप्शन ही तो है, स्ट्राइक रेट से ऊपर चली गई मार्केट में रेट तो पे ऑफ मिलता है। पे ऑफ कितना मिलेगा? बहुत ईजी है, वन परसेंट का किसका? लोन अमाउंट का, तो loan amount into difference between rate, benchmark rate on reset date minus strike rate, वही वन परसेंट मल्टीप्लाई बाय कितने टाइम का रेट, जितने टाइम का इंटरेस्ट है, नंबर ऑफ डेज या month from reset date to interest payment date divide by three sixty five या ट्वेल्व। समझ में आई बात? तो यहाँ से यहाँ तक का चाहिए तो सिक्स मंथ्स का ही तो पे ऑफ लोगे आप, सिक्स मंथ्स का इंटरेस्ट भरोगे तो पे ऑफ मांगोगे तो भी सिक्स मंथ्स का ही मांगोगे ना, वन परसेंट का जो डिफरेंस है उसका, बस इतना सही है और कुछ भी नहीं है इसमें। अब यहाँ पे मैंने क्लैरिफिकेशन के लिए लिख दिया, अगर बेंचमार्क रेट रीसेट डेट पे एक्सीड नहीं करती स्ट्राइक रेट से, कम रहती है मार्केट में रेट, तो कोई पे ऑफ नहीं आएगा, पे ऑफ जीरो होगा, नेगेटिव कभी भी किसी केस में नहीं हो सकता, बस ये ध्यान रखना। खत्म, बस ये कैप या फ्लोर कॉल ऑप्शन।
अब देखिए floor option, put option, call cap option समझ आ गया तो फ्लोर में कुछ भी नहीं है। देखो फ्लोर ऑप्शन लालची इंसान करता है, कैप ऑप्शन डर वाला इंसान कर रहा था, फ्लोर लालची इंसान करता है। मान लो मैंने एक लोन ले लिया फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे, फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे लोन ले लिया, मुझे लग रहा है मार्केट में इंटरेस्ट रेट गिरने वाली है, तो सब बढ़िया बात है ना, मार्केट में इंटरेस्ट रेट गिरेगी तो कम इंटरेस्ट रेट पे आ, पेमेंट होगा मेरा, तो कैप ऑप्शन वगैरह की तो जरूरत ही नहीं है। पर मेरे को लालच है, मेरे को क्या है लालच, मैं क्या कर रहा हूँ, मैं लालची इंसान हूँ तो मैं फ्लोर ऑप्शन ले लेता हूँ। फ्लोर ऑप्शन का मतलब क्या है, मान लो फ्लोर ऑप्शन की स्ट्राइक रेट है फोर परसेंट, यानी अगर मार्केट में रेट फोर परसेंट से नीचे चली गई ना, फोर परसेंट से नीचे चली गई तो मुझे पे ऑफ मिल जाएगा। अरे फ्लोर ऑप्शन किसकी तरह, पुट की तरह। पुट में क्या होता था, मार्केट में प्राइस अगर स्ट्राइक प्राइस से नीचे चली गई तो पे ऑफ मिलता है, यानी मार्केट में प्राइस कम हो जाए स्ट्राइक से तो पे ऑफ मिलता है, उसका डिफरेंस। तो फ्लोर ऑप्शन का मतलब नाम से समझो, फ्लोर का होता है आपके जमीन नीचे, आपके नीचे होता है, तो यानी इससे नीचे कुछ नहीं, यानी अगर इससे नीचे प्राइस चली गई मार्केट में, इससे नीचे रेट चली गई इंटरेस्ट की, तो वो डिफरेंस मुझे पे ऑफ मिल जाएगा। यानी मान लो मार्केट में जैसे सिक्स मंथ बाद, मान लो पहले आज टेन परसेंट है तो यहाँ पेमेंट हो गया, सिक्स मंथ बाद मार्केट में थ्री परसेंट रेट हो गई, मैंने सोचा था नीचे जाएगी तो एक्चुअल में इंटरेस्ट थ्री परसेंट पे पे होगा, पर मैंने फ्लोर ऑप्शन बाय किया हुआ है, फ्लोर ऑप्शन बाय किया है, मार्केट में रेट थ्री परसेंट हो गई, फोर से नीचे स्ट्राइक रेट से नीचे चली गई तो वन परसेंट का पे ऑफ भी मिलेगा, तो मेरा नेट इंटरेस्ट इतना ही पड़ेगा। मैं लालची इंसान हूँ इसलिए मैंने फ्लोर ऑप्शन लिया है, समझ में आया। इसमें मेरे को इंटरेस्ट रेट की हेजिंग नहीं करनी, मैं लालची हूँ। ऐसे यहाँ पे टू पॉइंट फाइव परसेंट हो गई तो यहाँ पेमेंट तो हो जाएगा टू पॉइंट फाइव परसेंट से, लेकिन फोर से नीचे इंटरेस्ट रेट है तो वन पॉइंट फाइव परसेंट का मेरे को पे ऑफ भी मिलेगा, ये भी मुझे मिलेगा, ठीक है, पेमेंट होगा और ये मुझे मिल जाएगा, तो मेरा इंटरेस्ट और सस्ता पड़ जाएगा। लेकिन सर कभी हाँ मार्केट में इंटरेस्ट रेट ज़्यादा हो गई तो स्ट्राइक रेट से तो कोई दिक्कत नहीं, वो नॉर्मल पेमेंट होगा। भाई पे ऑफ मेरे को ऐसा मत बोल देना कि मेरे को देना पड़ेगा, क्योंकि मैं बायर हूँ, ऑप्शन बायर, तो या तो मुझे पे ऑफ मिलेगा या मेरा पे ऑफ जीरो होगा। तो मार्केट में मान लो सिक्स परसेंट रेट हो गई तो ठीक है, इस पर इंटरेस्ट पे करना है, फ्लोर का कोई पे ऑफ नहीं। बस सिंपल से याद रखो, कैप ऑप्शन अगर मैंने बाय किया है तो मार्केट में रेट ज़्यादा हो गई स्ट्राइक रेट से तो पे ऑफ आएगा, वरना जीरो, बस और कुछ नहीं। फ्लोर ऑप्शन मैंने बाय किया है तो मार्केट में रेट स्ट्राइक रेट से कम हो गई तो पे ऑफ मेरे को आएगा, वरना जीरो, ठीक है। बस एक टाइम पे आप ध्यान रखना, कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि मान लो मैंने कैप ऑप्शन भी बाय कर लिया, फ्लोर ऑप्शन भी बाय कर लिया, ऐसा जनरली नहीं मिलेगा। और अगर ऐसा हुआ ना तो हमेशा आपको एक ही चीज़ पे पे ऑफ मिलेगा, दोनों का नहीं हो सकता। या तो मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी या गिरेगी, दोनों चीज़ें एक साथ तो हो नहीं सकती। ये कुछ बेसिक बातें मैंने आपको बता दी। तो बस यही है फ्लोर ऑप्शन पुट ऑप्शन में हर रीसेट डेट पे benchmark rate floating interest rate loan की अगर नीचे चली गई स्ट्राइक रेट से तो ऑप्शन बायर को पे ऑफ मिल जाएगा। नेक्स्ट इंटरेस्ट पेमेंट डेट पे पे ऑफ कैसे आएगा, वही loan amount into strike rate minus benchmark rate into number of days from reset date to interest payment date divide by three sixty five या ट्वेल्व। अगर बेंचमार्क रेट रीसेट डेट पे स्ट्राइक रेट से नीचे नहीं जाती है तो पे ऑफ जीरो रहेगा, नेगेटिव तो किसी भी सिनेरियो में नहीं हो सकता। अब कैप या फ्लोर ऑप्शन कोई सा भी लोगे तो ऑप्शन लेने के लिए प्रीमियम देना पड़ता है जीरो टाइम पे, तो ऑप्शन प्रीमियम ऑप्शन बायर देगा ऑप्शन सेलर को बिगिनिंग पे, क्या कितना लोन अमाउंट का option premium percent, loan amount into option premium percent होता है। ये तो जानते हो, बेसिक सा पॉइंट है, फिर भी लिख दिया मैंने। अब मैं आगे पढ़ाने से पहले एक पॉइंट क्लियर कर देता हूँ जिसमें मैक्सिमम स्टूडेंट गलत करते हैं। क्वेश्चन होता है इसका, उसमें क्या होता है, मान लो जो हमने लोन लिया है वो लाइबोर प्लस टू परसेंट पे लिया सपोज, तो उसमें रेट क्या बताई गई है, फ्लोटिंग के साथ एक फिक्स कंपोनेंट भी बता दिया। अब सर मान लो लाइबोर, मैंने कैप ऑप्शन था मेरा, कैप ऑप्शन मेरा था हाँ टेन परसेंट का, कैप ऑप्शन था टेन परसेंट का, मार्केट में लाइबोर जो है ना वो नाइन परसेंट हो गई, ठीक है, मार्केट में लाइबोर क्या हो गई नाइन परसेंट। ध्यान से सुनना, मैं एक पॉइंट क्लियर कर रहा हूँ, ये पॉइंट से उस क्वेश्चन में कभी दिक्कत नहीं आएगी। देखो मेरा कैप ऑप्शन है टेन परसेंट का, टेन परसेंट का कैप ऑप्शन है ना, मार्केट में लाइबोर क्या हो गई नाइन परसेंट, मैंने लोन किस पे लिया लाइबोर प्लस टू परसेंट, तो एक्चुअल में इंटरेस्ट कितना पे होगा इलेवन परसेंट, यही तो पे होगा nine plus two eleven. Sir cap option तो टेन परसेंट का था, यानी वन परसेंट का पे ऑफ मिलना चाहिए बस। अगर किसी ने ये किया ना तो उसको जीरो मार्क्स मिलने वाले हैं, गलत हो चुका आपका सब, आपने कंसेप्ट को पूरा गलत कर दिया। अरे भाई टू परसेंट तो फिक्स्ड इंटरेस्ट था, कैप और फ्लोर ऑप्शन फ्लोटिंग इंटरेस्ट के लिए होते हैं, फ्लोटिंग के लिए होते हैं, फिक्स वाले इंटरेस्ट के लिए कैप फ्लोर ऑप्शन नहीं होते, वो तो देना ही देना है। फ्लोटिंग से कंपेयर करो, फ्लोटिंग क्या है नाइन परसेंट लाइबोर, उससे कंपेयर करो नाइन परसेंट है, कैप ऑप्शन टेन परसेंट, कोई पे ऑफ नहीं है, पे ऑफ जीरो है इस केस में। और एक क्वेश्चन है भी जिसमें आप ये गलती करते हो, तो इसमें मैंने यहाँ पे भी साफ साफ लिखा, अगर ये ऐसे भी नहीं समझते हो ना, साफ साफ लिखा है बेंचमार्क रेट अगर एक्सीड करती है स्ट्राइक रेट से, तो आपको बेंचमार्क रेट से कंपेयर करना होता है। बेंचमार्क रेट यानी लाइबोर माइबोर बीपीएलआर, वो प्लस फिक्स परसेंट वाले कंपोनेंट से कंपेयर नहीं करना होता। यहाँ पे भी साफ साफ लिखा है, फिर भी हम गलती करते हैं, ठीक है। तो कैप और फ्लोर ऑप्शन में आपकी जो रेफरेंस रेट होती है ना, जिससे कंपैरिजन होता है, वो बेंचमार्क रेट ही होती है, लाइबोर माइबोर बीपीएलआर वगैरह। प्लस वाला जो फिक्स्ड कंपोनेंट है उसको कंसीडर नहीं करते, एक्चुअल इंटरेस्ट के लिए वो कंसीडर होगा, पर पे ऑफ चेक करने के लिए उसको कंसीडर मत करना। मैंने क्लास में जब सॉल्यूशन कराया था तब भी आपको बताया था, अगर मैं एक बार दिखाना चाहूँ वो जो सॉल्यूशन मैंने क्लास में कराया था उस क्वेश्चन का, देखो मैंने जो करवाया था ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको क्लास में, तो यहाँ पे आपकी जो स्ट्राइक रेट थी ना एट पॉइंट फाइव परसेंट थी, एट पॉइंट फाइव परसेंट थी, और जो हमने लोन लिया था, सॉरी ये क्वेश्चन है, स्ट्राइक रेट थी आपकी एट परसेंट थी कैप ऑप्शन की, बस एक बार उस पर नोटिस करना, एक क्वेश्चन आपके पास, स्ट्राइक रेट एट परसेंट थी और जो लोन हमने लिया था वो लिया था लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव परसेंट पे फ्लोटिंग इंटरेस्ट। लेकिन हम कैप ऑप्शन और फ्लोर ऑप्शन को किससे कंपेयर करते हैं, ओनली लाइबोर से, बेंचमार्क रेट से, ये मैंने आपको बताया था। तो हम जब कैप ऑप्शन के लिए वर्किंग देख रहे थे तो यहाँ पे देखिएगा आपकी जो कैप ऑप्शन में स्ट्राइक रेट है एट परसेंट, तो पहले सेवन परसेंट है तो सेवन प्लस पॉइंट फाइव यानी सेवन पॉइंट फाइव पे आपका पेमेंट हो रहा था, पे ऑफ कुछ नहीं बन रहा, एट परसेंट से नीचे नीचे ही है। अब मार्केट में जब रेट एट परसेंट हुई, देखो मार्केट में रेट एट परसेंट हुई, यहाँ पे मैंने लिखा है मार्केट में लाइबोर एट परसेंट, तो एक्चुअल इंटरेस्ट किस पे होगा एट प्लस पॉइंट फाइव यानी एट पॉइंट फाइव परसेंट पे। अब बताओ इसमें पे ऑफ आएगा क्या? अब अगर आपने एक्चुअल इंटरेस्ट से कंपेयर कर लिया एक्चुअल इंटरेस्ट रेट से एट परसेंट के स्ट्राइक रेट को, तो आप पे ऑफ बोल दोगे, पर यहाँ पे देखो पे ऑफ जीरो अगर आप पे ऑफ कॉलम में देखोगे तो, क्यों? क्योंकि कंपैरिजन होता है ओनली लाइबोर बेंचमार्क रेट से, तो पे ऑफ जीरो। तो बस ये पॉइंट बताना था, ये क्लास का सॉल्यूशन जो आपको करवाए हुए हैं मैंने उसमें आपको सब डिटेल में बताया हुआ है।
चलिए अब आगे, अब इसमें एक और नोट है, एक नोट बता दिया, दूसरा नोट देखिए, बहुत आसान सा नोट है, अभी जो क्वेश्चन बताया ना वो इसी नोट का था, इंटरेस्ट रेट कॉलर। अरे सर क्या क्या बता रहे हो आप ऑप्शंस के अंदर, तो interest rate guarantee, cap option, floor option, इसमें है थोड़ा सा, पर बस अब ये लास्ट अब आप समझ जाओगे। देखो Interest Rate Guarantee बताया, कैप ऑप्शन बताया, कॉलर ऑप्शन बताया। अब एक चीज होती है इंटरेस्ट रेट कॉलर, कुछ लोग इसे अलग से ऑप्शन समझते हैं, कोई ऑप्शन ये एक स्ट्रेटेजी है। इंटरेस्ट रेट कॉलर एक स्ट्रेटेजी है जिसमें हम कैप ऑप्शन तो बाय करते हैं लोन के ऊपर और फ्लोर ऑप्शन सेल करते हैं। सर इसका मतलब क्या हुआ, सुनिएगा ध्यान से, बहुत आसान से। देखिए इंटरेस्ट रेट कॉलर क्या स्ट्रेटेजी, मैंने दो साल का लोन ले लिया फ्लोटिंग रेट पे और मुझे डर लग रहा है यार मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ ना जाए, ये डर लग रहा है, तो सर कैप ऑप्शन मैंने बाय कर लिया। कैप ऑप्शन में बाय कर लूँ भाई, हेजिंग करनी है, कैप ऑप्शन बाय कर लूंगा, ठीक है, कैप ऑप्शन बाय कर लूँ, यहाँ तक तो नॉर्मल है, यहाँ तक तो नॉर्मल है। लेकिन अब मैंने देखा यार कैप ऑप्शन बाय करने के लिए जीरो टाइम पे कुछ प्रीमियम देना पड़ेगा, ऑप्शन बाय करने के लिए प्रीमियम देना पड़ता है ऑप्शन सेलर को, तो ये मेरी कॉस्ट आएगी। अब मैं ये कॉस्ट लगाना नहीं चाहता, मुझे ये ऑप्शन फ्री में चाहिए, तो मैंने थोड़ा ज़्यादा दिमाग चलाया। मैंने क्या दिमाग चलाया, मुझे लग रहा है इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी, जो पूरे चांसेज है मेरे मेरे अकॉर्डिंग, मेरे एनालिसिस के अकॉर्डिंग, तो यानी मेरे अकॉर्डिंग इंटरेस्ट रेट गिरने के चांसेस नहीं है। पर मार्केट में किसी को ऐसा भी लग रहा होगा इंटरेस्ट रेट गिरेगी, भाई मार्केट में सब तरीके के लोग रहते हैं, पहले ही बता चुका हूँ, ये कोई का सवाल नहीं आना चाहिए सर आपको ऐसा लग रहा है तो सामने वाले को भी सेम लगना चाहिए, अगर ऐसा सवाल है तो छोड़ो फिर आप, ठीक है। तो मार्केट में किसी को लग रहा होगा कि इंटरेस्ट रेट गिरने वाली है, तो अगर किसी को लग रहा है इंटरेस्ट रेट गिरने वाली है तो वो कौन सा ऑप्शन खरीदना चाहेगा, फ्लोर ऑप्शन, तभी तो उसको फायदा होगा इंटरेस्ट रेट गिरेगी मार्केट में, तो फ्लोर ऑप्शन खरीदना चाहेगा। तो मैंने सोचा क्यों ना किसी को फ्लोर ऑप्शन बेच दूं, फ्लोर ऑप्शन बेच दूं, क्योंकि वहां से प्रीमियम कलेक्ट कर लूंगा, उस प्रीमियम से कैप ऑप्शन बाय कर लूंगा, मेरी हेजिंग हो जाएगी। तो सर फ्लोर ऑप्शन में अगर खरीदूंगा तो पे ऑफ, फ्लोर ऑप्शन बेचूंगा तो पे ऑफ देना पड़ेगा ना, फ्लोर ऑप्शन में बेचूंगा, फ्लोर ऑप्शन सेल करूंगा तो पे ऑफ आएगा नहीं, जाएगा। पर मेरे को तो क्या लग रहा है इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी, इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी तो कैप ऑप्शन में तो पे ऑफ आएगा, पर फ्लोर ऑप्शन में पे ऑफ देने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अरे फ्लोर ऑप्शन में पे ऑफ देने की मुझे जरूरत कब पड़ेगी, जब मार्केट में इंटरेस्ट रेट गिरेगी, तभी तो ऑप्शन बायर को पे ऑफ देना पड़ेगा फ्लोर ऑप्शन में। पर मुझे लग रहा है इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी, जरूरत ही नहीं पड़ेगी, बस फ्लोर ऑप्शन बेच देता हूँ, वहां से प्रीमियम आएगा, उससे कैप ऑप्शन खरीद लेता हूँ, हेजिंग भी हो गई, प्रीमियम का पैसा भी नहीं लगेगा। ये बोलते हैं डेढ़ शाने लोग, ठीक है। इंटरेस्ट रेट कॉलर स्ट्रेटेजी वो लोग करते हैं, कैप ऑप्शन बाय करते हैं, फ्लोर ऑप्शन सेल करते हैं। समझ में आया क्यों? क्योंकि ताकि वो अपना प्रीमियम नील कर सके, एक जगह से प्रीमियम कलेक्ट किया और एक का प्रीमियम पे किया, समझ में आया। इस केस में ना इनको भारी नुकसान भी हो सकता है। मार्केट में इन्होंने सोचा इंटरेस्ट रेट बढ़ेगी, मान लो बढ़ी नहीं, तो कैप ऑप्शन में पे ऑफ आया नहीं, गिर गई, तो फ्लोर ऑप्शन में पे ऑफ देना पड़ जाएगा। और क्वेश्चन जो है ना आपका उसमें ऐसा ही होगा जो मैंने करवाया था आपको। बस यही है interest rate collar strategy. Cap option buy करते हो, फ्लोर ऑप्शन सेल करते हो लोन पे, तो कैप ऑप्शन में तो पे ऑफ मिलेगा, फ्लोर ऑप्शन में पे ऑफ जाएगा। इंटरेस्ट पेमेंट डेट्स पे अब ये समझाने की जरूरत नहीं है, लॉजिकल है। इसके बाद थर्ड और आखिरी नोट है इस टॉपिक के अंदर, देखिए अगर क्वेश्चन आपको बोले बताइए कितनी इंटरेस्ट रेट रिस्क हैज कर लिया आपने ऑप्शन यूज करके, आप कैप ऑप्शन यूज करते हो इंटरेस्ट रेट रिस्क हैज करने के लिए, तो ऑप्शन यूज करके आपने कितनी इंटरेस्ट रेट रिस्क हैज कर ली अपनी, वो बताओ, यानी आपको कितना फायदा हुआ ऑप्शन करके, भाई ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट करके कितना फायदा हुआ, यानी कितना पे ऑफ मिला, यानी आपसे गेन लॉस पूछा गया। सिंपल सी बात है, गेन लॉस बताना है। तो ऑप्शन का गेन लॉस कैसे आता है, उसे हम बोलते हैं net pay off. Net pay off हमें नेट बताना भाई कितना फायदा हुआ ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होके। अरे भाई रिस्क हैज होने का मतलब क्या है, जो एक्स्ट्रा मार्केट में इंटरेस्ट रेट होने की वजह से हमें पे करना पड़ा वो वापस मिल गया हमें, वो है पे ऑफ। पर ये तो पे ऑफ मिला ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होने की वजह से, पर ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हुआ तो ऑप्शन प्रीमियम भी तो देना पड़ा था, वो फ्री का पैसा नहीं है ना, वो भी तो गया मेरी जेब से। तो नेट गेन लॉस जिसे हम बोलते हैं नेट पे ऑफ, याद करो इक्विटी डेरिवेटिव चैप्टर में, ठीक है। तो गेन लॉस जिसे हम बोलते हैं नेट पे ऑफ, वो निकालना है। तो क्वेश्चन बोले बताओ कितनी इंटरेस्ट रेट रिस्क है जो ये ऑप्शन से, तो इसका मतलब आपको नेट पे ऑफ पूछा गया है। अब नेट पे ऑफ कैसे निकालोगे सर, पे ऑफ तो अलग अलग डेट पे मिलते हैं भाई, ऑप्शन कैप ऑप्शन में आपके जितनी भी इंटरेस्ट पेमेंट डेट है वहाँ अलग अलग डेट पे पे ऑफ हो सकते हैं। तो आप नेट पे ऑफ कैसे निकालोगे, हर डेट पे निकलेगा, हर इंटरेस्ट पेमेंट डेट पे आप नेट पे ऑफ निकालोगे फिर टोटल करोगे, हर इंटरेस्ट पे पेमेंट डेट पे नेट पे ऑफ निकालोगे फिर टोटल करोगे। तो नेट पे ऑफ कैसे आता है, पे ऑफ कितना मिला, पे ऑफ कितना मिला एक पेमेंट डेट पे, माइनस प्रीमियम कितना पे किया। प्रीमियम तो सर जीरो टाइम पे एक बार में पे करते हैं, वो हर पेमेंट डेट पे थोड़ी पे करते हैं। तो जो जीरो टाइम पे प्रीमियम पे किया ना उसे अलोकेट करना पड़ेगा पेमेंट डेट पे, बस ये एक्स्ट्रा पॉइंट है, देखिएगा समझिएगा एग्जाम्पल। देखिए पे ऑफ आपको बताना है कितनी इंटरेस्ट रेट रिस्क है जो, यानी आपको net pay off gain loss बताना है। तो पे ऑफ कितना मिला ऑप्शन से, माइनस ऑप्शन प्रीमियम, यानी net pay off gain loss बताना है। लेकिन पे ऑफ जो है वो हर आप हर पेमेंट डेट पे आता है। मान लो दो साल का लोन है तो यहाँ पे देखो पहली पेमेंट डेट ये है, दूसरी ये है, तीसरी ये है और चौथी ये है। देखो पहली बार की रेट का यहाँ पेमेंट होगा, सिक्स मंथ के एंड की रेट का यहाँ पेमेंट होगा, इसका यहाँ होगा और इसकी रेट का यहाँ पेमेंट हो जाएगा। अब हम ये मान के चल रहे हैं कि हर डेट पे आपको पे ऑफ मिल रहा होगा, मैं ये मान के चल रहा हूँ हर डेट पे आपको पे ऑफ मिल रहा होगा, नहीं मिल रहा होगा तो वो जीरो होगा, ठीक है। तो हर डेट पे मैं पे ऑफ कैलकुलेट कर सकता हूँ ना चारों इंटरेस्ट पेमेंट डेट पे अपने एग्जाम्पल में। ये तो पे ऑफ है, पर मुझे नेट पे ऑफ चाहिए तो ऑप्शन प्रीमियम लेस करना है, पर ऑप्शन प्रीमियम तो मैंने जीरो टाइम पे पे किया होगा सपोज वन लाख का, तो सर अब वो कैसे निकालूं नेट गेन लॉस हर पेमेंट डेट पे, नेट पे ऑफ। तो सर इस ऑप्शन प्रीमियम को आपको अलोकेट करना पड़ेगा हर पेमेंट डेट पे। सर कैसे अलोकेट करूं? सर एक आइडिया है ना, चार पेमेंट डेट है तो डिवाइड बाय फोर कर देते हैं तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हो गया। हर पेमेंट डेट पे ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का ऑप्शन प्रीमियम अलोकेट कर देते हैं, नेट पे ऑफ मिल जाएगा, ये लेस कर देंगे। समझ में आया सर? ऐसा मत करके आ जाना आप। और ऑप्शन प्रीमियम आप डायरेक्टली अलोकेट नहीं कर सकते, आपने जो सोचा वो सही है कि उनको अलोकेट कर देंगे, लेकिन आप डायरेक्टली ऐसा अलोकेट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ऑप्शन प्रीमियम मैंने जीरो टाइम पे पे किया और इंटरेस्ट पेमेंट डेट फ्यूचर में आएंगी, तो टाइम वैल्यू ऑफ मनी को भी कंसिडर करो। यानी अब आप ये सोचो, अगर मैंने चारों पेमेंट डेट पे ऑप्शन प्रीमियम पे किया होता ऑप्शन सेलर को, तो वो ऑप्शन प्रीमियम का अमाउंट क्या होता चारों डेट पे एक्स अमाउंट, वो एक्स अमाउंट इक्वल होता, पर चारों डेट पे वो अमाउंट कितना होना चाहिए था, ताकि उसका पीवी करें तो वो आज वन लाख के बराबर आ जाए, क्योंकि जीरो टाइम पे तो मैंने वन लाख का ऑप्शन प्रीमियम पे किया है। तो चारों पेमेंट डेट पे अगर मैं ऑप्शन प्रीमियम देता, सोच रहा हूं मैं ऐसा, अगर चारों डेट पे मैं ऑप्शन प्रीमियम इंस्टॉलमेंट में देता, इंस्टॉलमेंट में देता तो वो अमाउंट कितना होता, तो वो कितना अमाउंट होना चाहिए, तो twenty five thousand, twenty five thousand, अरे नहीं, अगर इतना होता तो उसका पीवी करोगे तो वन लाख थोड़ी बनेगा, मैंने तो वन लाख दिया ना। तो चारों डेट पे जो ऑप्शन प्रीमियम का अमाउंट है वो इतना होना चाहिए ताकि उसका पीवी वन लाख के बराबर आ जाए। बस ये चीज़ है ना। तो इसे मैंने एक्स मान लिया चारों पेमेंट डेट पे जो ऑप्शन प्रीमियम अलोकेट करना है, तो यानी वो एक्स अमाउंट जो है उसका पीवी करे तो चारों पे सेम अमाउंट होगा, तो पीवी एन्युटी फैक्टर ले लोगे आप, ठीक है, पीवी एएफ जिसे बोलते हैं, उससे मल्टीप्लाई किया तो किसके बराबर आना चाहिए, वन लाख। तो एक्स कैसे निकालोगे, वन लाख, ये मल्टीप्लाई में तो सामने डिवाइड में, तो one lakh divide by PV AF, बस यही फॉर्मूला बना। Option allocate, option premium allocated to each payment date आपको निकालना पड़ेगा। वो कैसे आएगा, option premium paid at beginning divided by PVAF, PVAF। अब पीवीएएफ के लिए डिस्काउंटिंग फैक्टर चाहिए और टाइम चाहिए, तो हमारे एग्जांपल में चार पीरियड थे सिक्स सिक्स मंथ्स के, तो चार पीरियड आ गए सिक्स सिक्स मंथ्स के, तो डिस्काउंटिंग रेट क्या लें sir, discounting rate interest rate, interest rate कौन से लोगे, फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट। यहाँ ध्यान रखना फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट से पीवी करोगे, fixed interest rate for all payment dates, चार पीरियड थे अपने एग्जांपल में, तो उसके लिए फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट जो भी गिवन है ना उसका पीवीएएफ लेना। सर फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट और फिक्स दोनों गिवन हो तो सर फ्लोटिंग से ले सकते हैं क्या, नहीं, क्यों नहीं, उसका रीजन समझ लो अब आप लोग। आपको फिक्स से ही लेना हमेशा। रीजन ये है, आप ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में क्यों गए थे, क्योंकि आपको फ्लोटिंग इंटरेस्ट में डर लग रहा था इंटरेस्ट रेट बढ़ ना जाए, इसलिए आपने ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट किया, इसलिए आपने ऑप्शन प्रीमियम पे किया। अब जीरो टाइम पे मैं ये सोच रहा हूँ कि मैं ऑप्शन प्रीमियम का पैसा उधार पे लाऊंगा और फिर पे करूंगा, उसी अकॉर्डिंग सोच के हम पीवी कर रहे हैं, ठीक है, तो वो मैं पे करूंगा। तो ऑप्शन प्रीमियम का पैसा जब उधार पे लेके आऊंगा तो अगर मैं वो भी फ्लोटिंग इंटरेस्ट पे ले आऊंगा तो इस पे वापस से रिस्क होगी इंटरेस्ट रेट बढ़ने की, फिर इसको किससे ऐड करूंगा, इसके लिए एक और ऑप्शन करूंगा, ये साइकिल तो कभी कंप्लीट ही नहीं हो पाएगी। इसलिए हम अज्यूम करते हैं कि ऑप्शन प्रीमियम का पैसा जो हम उधार पे लाएंगे वो फिक्स इंटरेस्ट रेट पे लाएंगे। ये इसके पीछे का लॉजिक है, डिटेल में बात लेक्चर में हुई हुई है तो उस पर ज़्यादा डिस्कशन नहीं करना, एग्जाम में तो ये ध्यान रखना है। हर इंटरेस्ट पेमेंट डेट पे net pay off gain loss निकालना है, जो क्या आएगा पे ऑफ उस डेट का माइनस ऑप्शन प्रीमियम जो उस पर एलोकेट हुआ है। तो पे ऑफ निकालना सिखा दिया। ऑप्शन प्रीमियम एलोकेटेड कैसे आएगा ईच पेमेंट डेट का, option premium paid at beginning divide by PVF at fixed interest for all payment dates. एक एग्जांपल देख लो, मैंने वन करोड़ का लोन लिया, six month LIBOR for two years, यानी सिक्स मंथ का रीसेट पीरियड है लाइबोर का। तो कैप ऑप्शन बाय किया है एट परसेंट के स्ट्राइक रेट पे, वन परसेंट का कैप ऑप्शन का प्रीमियम है, fix interest rate seven percent per annum. Option premium बताओ ईच इंटरेस्ट पेमेंट डेट पे एलोकेट करके कितना होगा। तो ऑप्शन प्रीमियम बिगिनिंग में कितना पे किया, लोन अमाउंट का वन परसेंट वन लाख ये पे हो गया। अब देखो मेरी दो साल में छह छह महीने की चार इंटरेस्ट पेमेंट डेट आएंगे, उस पर ऑप्शन प्रीमियम अलोकेट करना है। फिक्स इंटरेस्ट रेट कितनी है, सेवन परसेंट। अब देखना आपके जो चार पीरियड है वो सिक्स सिक्स मंथ्स के हैं, तो सेवन परसेंट से डायरेक्टली चार पीरियड का पीवी फैक्टर मत निकाल लेना भाई, सेवन परसेंट तो पर एनम की रेट है, सिक्योरिटी वैल्यूएशन में समझा था पीरियड सिक्स मंथ का है तो रेट हाफ हो जाएगी, तो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट कर देना। थ्री पॉइंट फाइव परसेंट के चार पीवी फैक्टर का टोटल करना पीवीएफ थ्री पॉइंट सिक्स सेवन थ्री आएगा। बस ये बेसिक मत भूल जाना जो हम रेगुलर लेक्चर्स में पढ़ते आ रहे हैं, सिक्योरिटी वैल्यूएशन का पॉइंट है ये।
तो option premium allocated to each payment date, beginning में वन लाख पे किया, डिवाइड बाय पीवीएफ, आ गया अमाउंट, खत्म, बस सिंपल सा था। इसी के साथ Interest Rate Options भी कंप्लीट। अब इस चैप्टर का लास्ट पार्ट देख लीजिए, part fifth, interest rate swaps IRS। बहुत सिंपल सा छोटा सा पार्ट है। इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव है, derivative contract underlying interest rate वाले, जिसमें हम किस नेचर का कॉन्ट्रैक्ट है, स्वैप के नेचर का कॉन्ट्रैक्ट है। अब स्वैप मैंने इक्विटी वाले स्वैप आपको पढ़ाए थे डेरिवेटिव में, सेम वैसा ही लॉजिक इसमें चलेगा, वही वर्किंग चलेगी। वहां से मैं एक एग्जांपल देता हूं, उससे ही ये समझ में आ जाएगा आपको। वहां मैंने क्या समझाया था, मान लीजिए मैंने हंड्रेड करोड़ किसी पोर्टफोलियो में, शेयर के पोर्टफोलियो में इन्वेस्ट कर दिए। अब मुझे लग रहा है यार थ्री मंथ बाद इस शेयर पोर्टफोलियो से क्या रिटर्न आएगी, कुछ फिक्स नहीं, मार्केट में तो कुछ भी रिटर्न हो सकती है ना, जिसे हम फ्लोटिंग वेरिएबल रिटर्न बोल सकते हो, ठीक है। मुझे पता नहीं, अब मुझे डर लग रहा है, तो मैंने अपने दोस्त को अप्रोच किया था। दोस्त ने बोला था भाई तू टेंशन मत ले, थ्री मंथ बाद मैं तुझे इतनी फिक्स रिटर्न दे दूंगा, इतनी फिक्स रिटर्न दे दूंगा हंड्रेड करोड़ पे, तू तेरे पोर्टफोलियो पे जितनी भी रिटर्न कमाएगा वो मुझे ट्रांसफर कर देना। ये होता है स्वैपिंग करना, जो तेरे पास है वो मुझे दे दे, मेरे पास है वो तू ले ले, ठीक है। इच्छा पूर्ति का इंस्ट्रूमेंट है, मैं अपनी इच्छाएं पूरी कर रहा हूँ। आप दूसरे की को बंदी को देख के बोलते हो ना काश ये मिल जाए, ठीक है, काश ये मिल जाए, तो उस स्वैप के थ्रू पॉसिबल, आप चाहो तो उससे कॉन्ट्रैक्ट कर लेना, बस सामने वाला आपकी बंदी उसकी बंदी सब राजी हो, वो एक अलग बात है, ठीक है। बाकी स्वैप कॉन्ट्रैक्ट करने से आपको खुशी मिल रही होगी शायद सुन के, पर जरूरी नहीं है कि खुशी मिले, डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है, प्रॉफिट लॉस कुछ भी हो सकता है। भाई मैंने सामने वाले को बोला कि मेरी पोर्टफोलियो की रिटर्न तुझे ट्रांसफर कर दूंगा, तू फिक्स रिटर्न दे देना मुझे, मान ले टेन परसेंट थ्री मंथ बाद। तो अब थ्री मंथ बाद क्या मालूम पोर्टफोलियो पे ज़्यादा रिटर्न हो कम हो, ज़्यादा हुई तो मेरे पास से ज़्यादा चला जाएगा, आएगा कम, लॉस हो गया। मान लो पोर्टफोलियो पे थ्री मंथ बाद कम रिटर्न हुई, मेरे पास से जाएगा कम, आएगा ज़्यादा, प्रॉफिट हो गया। समझ में आया? तो कुछ भी हो सकता है। जैसे आपने देखा कि यार सामने वाले की बंदी बढ़िया है, अपन स्वैपिंग का कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, स्वैपिंग का कॉन्ट्रैक्ट किया, फिर बाद में पता चला जब पास में आई कि यार अपनी वाली बढ़िया थी, ठीक है। तो जब आपके पास होगा वो ट्रांजेक्शन एग्जीक्यूट होगा तब मालूम पड़ेगा कि प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, दूर से तो सब बढ़िया लगता है। तो यही है स्वैपिंग। स्वैपिंग आप किसी भी चीज़ की कर सकते हो, यानी एक्सचेंज करना है आपको, किसी भी चीज़ को आप एक्सचेंज कर सकते हो। वहां हम क्या कर रहे थे, इक्विटी पोर्टफोलियो की रिटर्न को एक्सचेंज करने की बात कर रहे थे, यहाँ इंटरेस्ट रेट को स्वैप, तो इंटरेस्ट रेट को एक्सचेंज करने की बात करेंगे, इंटरेस्ट रेट को एक्सचेंज करने की बात करेंगे तो इंटरेस्ट रेट किस पे होती है, लोन पे होती है, तो लोन भी साथ में चलेगा। तो मान लीजिए मैंने फ्लोटिंग रेट पे लोन ले रखा है, मैंने फ्लोटिंग रेट पे लोन ले रखा है और मुझे डर लग रहा है मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगी, मुझे डर क्या लग रहा है, मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगी, तो मैं बस वही रो रहा हूँ यार मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगी। सपोज मैंने टेन लाख का लोन ले रखा है फ्लोटिंग रेट पे, रीसेट पीरियड सिक्स मंथ है, मान लो अगली जो डेट आने वाली है ना रीसेट डेट, वो फर्स्ट जनवरी है, उस दिन जो भी इंटरेस्ट रेट हो जाएगी मार्केट में उसके अकॉर्डिंग सिक्स मंथ बाद यानी थर्टी जून को उस दिन मुझे पेमेंट करना पड़ेगा इंटरेस्ट का। मुझे डर लग रहा है यार इस दिन मार्केट में इंटरेस्ट रेट बढ़ने वाली है। मैंने ये बात अपने दोस्त मिस्टर बी को बताई कि भाई क्या करूं, मिस्टर बी बोला भाई तू परेशान मत हो, मैं तेरा दोस्त हूँ, तू टेंशन मत ले, तेरे ही मार्केट में जितनी भी इंटरेस्ट रेट होगी ना फ्लोटिंग की, वो इंटरेस्ट मैं पे करूंगा, जो भी रेट हो जाएगी फर्स्ट जनवरी को, उस दिन के बाद सिक्स मंथ्स का जो इंटरेस्ट है ना मैं पे करूंगा, मैं पे करूंगा तेरा फ्लोटिंग वाला, मैं तेरे को पे करूंगा, तू जाके लेंडर को दे देना। मिस्टर ए बोला तो कितना अच्छा दोस्त है, मेरे लिए इंटरेस्ट पे करेगा। मिस्टर बी बोला भाई सुन तो सही, फ्री में थोड़ी दूंगा, बदले में तुझे ये तो डर लग रहा है फिक्स इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगी, तेरे को ये लग रहा है काश तू फिक्स रेट, हाँ फ्लोटिंग रेट बढ़ जाएगी, काश तू फिक्स रेट पे लोन ले लेता। मिस्टर ए क्या सोचा, काश मैं फिक्स रेट पे लोन ले लेता ले लेता, तो ये अपनी इच्छा पूरी करेगा। तो मिस्टर ए बोल रहा है कि मैं तुझे फिक्स इंटरेस्ट दे दूंगा एट परसेंट पर एनम के अकॉर्डिंग, इंटरेस्ट रेट पर एनम ही होती है, कुछ नहीं बोला तो मैं तुझे सिक्स मंथ्स का एट परसेंट के अकॉर्डिंग फिक्स इंटरेस्ट रेट दे दूंगा, फिक्स्ड इंटरेस्ट पे कर दूंगा, मार्केट में जो भी रेट हो वो तू दे देना। मतलब वही बस हम लोन पे इंटरेस्ट रेट का एक्सचेंज कर रहे हैं, स्वैपिंग कर रहे हैं। तो मिस्टर बी को मैं फिक्स इंटरेस्ट पे कर दूंगा एट परसेंट के अकॉर्डिंग सिक्स मंथ्स का, फिर मार्केट में कुछ भी रेट हो मुझे नहीं पता, मिस्टर बी मार्केट में जो रेट होगी इंटरेस्ट की उसके अकॉर्डिंग सिक्स मंथ्स का मुझे इंटरेस्ट देगा और वही मैं इंटरेस्ट आगे दे दूंगा मेरे लेंडर को। तो बताओ मेरा तो जो लोन है ऑटोमेटिकली फिक्स इंटरेस्ट लोन में कन्वर्ट हो गया ना, जो मेरी इच्छा थी वो पूरी हो गई। यही है स्वैपिंग का पॉइंट, बहुत आसान से है। तो देखो मिस्टर ए क्या पे करेगा, टेन लाख का एट परसेंट सिक्स मंथ्स के अकॉर्डिंग सिक्स बाई ट्वेल्व। अभी नॉर्मली देखना है, यहाँ पे मैं एक बार ये हटा देता हूँ, ये जो चीज़ है बाद में अभी समझाऊंगा। सिक्स मंथ्स का ये मैं पे करूंगा मिस्टर बी को, मैंने ये बोला। अब मुझे मिलेगा क्या मिस्टर बी से, मुझे मिस्टर बी से मिलेगा फ्लोटिंग इंटरेस्ट। मान लेते हैं फर्स्ट जनवरी को जो मार्केट में इंटरेस्ट रेट है ना वो टेन परसेंट हो गई, तो मिस्टर बी से मुझे टेन परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा सिक्स मंथ्स का। तो सर मुझे मिलेगा ज़्यादा, मुझे मिलेगा ज़्यादा और मैंने दिया कम है, मुझे प्रॉफिट हो गया। अब मिस्टर बी बेचारा रो रहा होगा, यार मैंने अपने दोस्त की क्या ही मदद कर दी। मिस्टर बी को पे करना पड़ेगा ना फ्लोटिंग में, ये ले जाके दे दूंगा, मेरा लोन फिक्स में कन्वर्ट हो गया। यहाँ पे मान लो मार्केट में रेट फाइव परसेंट हो जाती तो क्या होता, तो भी मुझे, मैं मिस्टर ए हूँ, मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया था, वादा किया था, निभाना पड़ेगा, मैं मिस्टर बी को एट परसेंट फिक्स इंटरेस्ट पे करूंगा ही करूंगा, और मिस्टर बी मुझे सिर्फ फाइव परसेंट ही पे करेगा, मुझे फाइव परसेंट ही रिसीव होगा जो मैं लेंडर को ले जाके दूंगा। अब मैं ऐसे नहीं बोल सकता अपने फ्रेंड को, यार मैं मेरे फ्लोटिंग रेट लोन पे खुश हूँ, तू अपनी बंदी तेरे पास ही रख। नहीं, स्वैपिंग का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया ना, अब करो भाई एक्सचेंज, अब आप पीछे नहीं हट सकते। अब मुझे उसे एट परसेंट देना पड़ेगा, जो मार्केट में रेट हो गई फ्लोटिंग, उससे इंटरेस्ट लेना पड़ेगा, ठीक है, वो आगे लेंडर को दूंगा। बस इतना ही है और कुछ भी नहीं है, वही बेसिक फंडामेंटल था, कुछ स्पेशल नहीं था इसमें। <coughs> ये आपका इंटरेस्ट रेट स्वैप का टॉपिक। तो meaning of interest rate swap, it is exchange of interest payment between two parties और नोशनल प्रिंसिपल अमाउंट। दो पार्टीज आपस में इंटरेस्ट पेमेंट एक्सचेंज करने की बात करते हैं, फिक्स रेट और फ्लोटिंग रेट, एक फिक्स रेट पे पे करेगा, एक फ्लोटिंग पे पे करेगा। नोशनल प्रिंसिपल अमाउंट जरूरी नहीं है लोन का जितना अमाउंट है उसी पे किया जाए, कॉन्ट्रैक्ट में चाहूँ तो फाइव लाख पे भी कर सकता हूँ, सेवन लाख पे भी, किसी पे भी किया जा सकता है। एक पार्टी इंटरेस्ट पे करेगी फिक्स अमाउंट के अकॉर्डिंग तो उसे बोलेंगे फिक्स रेट पेयर। अपने एग्जांपल में mister A fix rate fixed amount देने की बात कर रहा था ना, तो अपने एग्जांपल में मिस्टर ए है फिक्स रेट पेयर। और मिस्टर बी क्या देने की बात कर रहा था, फ्लोटिंग इंटरेस्ट पे करने की बात कर रहा था मिस्टर बी। तो मिस्टर बी अपने एग्जाम्पल में क्या floating rate payer. Mister A को जो अमाउंट रिसीव हो रहा है वो कौन दे रहा है, मिस्टर बी। तो मिस्टर बी कौन है, फ्लोटिंग रेट पेयर। तो एक पार्टी फिक्स्ड पेमेंट करती है उसे हम बोलते हैं फिक्स्ड रेट पेयर, दूसरी पार्टी फ्लोटिंग इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग इंटरेस्ट पे करती है उसे बोलते हैं फ्लोटिंग रेट पेयर। ये बेसिक बातें हैं आपकी इंटरेस्ट रेट स्वैप की।
देखिए एग्जाम के अकॉर्डिंग ये टॉपिक और भी आसान होता है जितना समझने में आसान है। तो एग्जाम के अकॉर्डिंग आप इसमें types of interest rate swaps होते हैं, बहुत ईजी टॉपिक है, कुछ भी नहीं है, फ्री के मार्क्स है अगर एग्जाम में आ गया तो ये बस फॉलो कर लेना जो लिखा हुआ है नोट्स में। इंटरेस्ट रेट स्वैप के मार्केट में टाइप्स चलते हैं, दो टाइप्स आपको देखने हैं। पहला है plain vanilla swap. Plain vanilla swap, vanilla सुन के आइसक्रीम आपके मुंह में आ जाती है, ठीक है, आपके दिमाग में आइसक्रीम चलने लग जाती है, प्लेन वनीला स्वैप, जिसे जेनरिक स्वैप या कूपन स्वैप भी बोलते हैं। तो इसका नाम है ना प्लेन वनीला, वो आइसक्रीम का क्यों रखा गया वो मैं आपको बताता हूँ। देखो प्लेन वनीला स्वैप है ना, जनरल नेचर का स्वैप है जो मार्केट में जनरली किया जाता है। अगर मार्केट में आप जनरली इंटरेस्ट रेट स्वैप कर, करने जाओगे तो ये वाला ही स्वैप होगा, ये वाला ही कॉन्ट्रैक्ट होगा जिसे प्लेन वनीला बोलते हैं, जेनरिक स्वैप, जिसे कूपन स्वैप भी बोल दिया जाता है। जनरल नेचर में यही स्वैप किया जाता है, जनरली यही स्वैप किया जाता है मार्केट में, जनरली इसी नेचर का इंटरेस्ट रेट स्वैप किया जाता है। क्योंकि इस, ये जो बंदे ने प्लेन वनीला स्वैप बनाया होगा पहली बार, वो बंदा आइसक्रीम का शौकीन रहा होगा, उसे आइसक्रीम पसंद होगी। तो जैसे वनीला आइसक्रीम कॉमन होती है ना, प्लेन वनीला, जब आप आइसक्रीम का नाम लेते हो तो पहले दिमाग में प्लेन वनीला ही आती है। तो वनीला फ्लेवर एक कॉमन फ्लेवर है, वैसे ये कॉमन स्वैप का नेचर है प्लेन वनीला स्वैप। बस इस तरीके से ध्यान रखो, जेनरिक स्वैप, कूपन स्वैप कुछ भी बोला जा सकता है। तो स्वैप में होता क्या है, एक बंदा फिक्स रेट पे पेमेंट करेगा, एक फ्लोटिंग रेट पे पेमेंट करेगा, दोनों नेट सेटल कर सकते हैं। सिंपल सी बात है ना। देखिए अब आप लोग यहाँ पे समझिएगा, अब आप लोग, मैं सामने वाले बंदे को टेन परसेंट फिक्स रेट पे इंटरेस्ट पे करूंगा और ये मुझे फ्लोटिंग रेट पे एट परसेंट पे फिक्स इंटरेस्ट पे करूंगा और ये मुझे फ्लोटिंग जो भी मार्केट में रेट होगी उतना इंटरेस्ट देगा। तो हम नेट सेटल कर सकते हैं ना। मैं बोल रहा हूँ कि एट परसेंट पे दूंगा, सपोज एट परसेंट के अकॉर्डिंग जो मेरा अमाउंट आया वो मेरा अमाउंट आ गया, ये आ गया आपका अमाउंट, एक सेकेंड, यार फोर्टी थाउजेंड का अमाउंट, फोर्टी थाउजेंड मैं सामने वाले को पे करूंगा, टेन लाख का एट परसेंट। अगर मैं सिक्स मंथ्स की बात करूँ तो फोर्टी थाउजेंड मैं सामने वाले को पे करूंगा। मैं कौन, mister A, mister A pay करेगा। और मिस्टर ए को रिसीव कितना होगा, मिस्टर बी फ्लोटिंग फ्लोटिंग पे पे करेगा। फ्लोटिंग कितनी होगी मार्केट में, सपोज टेन परसेंट हो गई, तो यानी ये फिफ्टी थाउजेंड पे करेगा। यानी मिस्टर ए को रिसीव क्या होगा, मिस्टर ए को रिसीव होगा फिफ्टी। तो नेट मिस्टर ए को क्या फायदा हो रहा है, टेन थाउजेंड नेट मिस्टर ए को रिसीव हो रहा है, नेट रिसीव हो रहा है मिस्टर ए को, मिस्टर ए को नेट रिसीव कितना हो रहा है, टेन थाउजेंड। तो मिस्टर ए बोले मैं पहले आपको चालीस हज़ार फिक्स इंटरेस्ट दे देता हूँ, आप मुझे फिर फिफ्टी थाउजेंड का फ्लोटिंग इंटरेस्ट दे देना। तो इतना करने के बजाय हम नेट सेटल कर सकते हैं ना भाई, चालीस हज़ार मैं दूंगा, फिफ्टी थाउजेंड आप दोगे, तो नेट मेरे पास टेन थाउजेंड आया और आपके पास से गया, तो आपको टेन थाउजेंड का लॉस, मुझे टेन थाउजेंड का प्रॉफिट। बस यही कैलकुलेट करना आपको सीखना है, यही है इसके अंदर प्लेन वनीला स्वैप में यही बता रहा हूँ, जो समझा दिया वही है और कुछ नहीं है। तो बस यही चीज़ आपको बतानी है, तीन स्टेप्स के फॉर्म में बताऊंगा, बहुत ईजी सा है, कुछ भी नहीं है। बस इसमें थोड़ी सी कुछ अजम्पशन चलती हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली बात देखिए, प्लेन वनीला स्वैप जो मार्केट में होता है ना स्वैप का कॉन्ट्रैक्ट, तो मार्केट में अगर आप करने जाओगे तो जब इंटरेस्ट कैलकुलेशन होगी ना तो मंथ्स के बेसिस पे नहीं होती, डेज के बेसिस पे होती है, और एक साल में 360 डेज अज्यूम करे जाते हैं। इंटरेस्ट कैलकुलेट करने के लिए एक साल में 360 डेज अज्यूम करे जाते हैं। तो सर आपने सिक्स बाई ट्वेल्व क्यों लिखा और जो पर अमाउंट कैलकुलेट किया वो मंथ्स में ही कैलकुलेट कर दिया? अरे भाई आसान भाषा में समझाने के लिए। अब एक्चुअल वर्किंग तो अब समझो, पहले ही कॉम्प्लिकेट थोड़ी कर देता। तो इंटरेस्ट कैलकुलेशन करनी है ना तो 360 डेज एक साल में अज्यूम करो आप, एक साल में 360 डेज होते हैं ऐसा अज्यूम करके चलोगे और उस अकॉर्डिंग इंटरेस्ट निकालोगे। यानी in this swap interest amounts are calculated assuming 360 days in a year. एक साल में 360 दिन होते हैं ऐसा अज्यूम करके आप इंटरेस्ट अमाउंट कैलकुलेट करोगे। प्रैक्टिकल लाइफ में यही प्रैक्टिस स्टार्टिंग से चलती आ रही है जब से ये स्वैप मार्केट में आया है, तो वही प्रैक्टिस आज भी आज भी कंटिन्यू है, वही अपन देख लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मार्केट की ट्रेड कमर्शियल प्रैक्टिस है, वो जो प्रैक्टिस है वही अपन भी फॉलो कर लेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब स्टेप्स क्या फॉलो करने हैं नेट सेटलमेंट के लिए, वही सेम। सबसे पहले देख लो फिक्स रेट पेयर कितना पे करेगा, दूसरा interest payment by floating rate payer. अरे भाई फिक्स रेट पेयर कुछ पे करेगा, फ्लोटिंग रेट पेयर कुछ पे करेगा, इन दोनों का ही तो नेट करना है। थर्ड स्टेप में नेट सेटलमेंट कर लोगे। तो फिक्स रेट पेयर कितना पे करेगा, बहुत सिंपल सा है, हमने क्या किया लोन अमाउंट उठाया, इसे हम बोल रहे हैं नोशनल प्रिंसिपल अमाउंट। अरे कॉन्ट्रैक्ट कितने भी अमाउंट का हो सकता है ना, तो notional principal amount multiply by fixed rate of interest. इसे इस कॉन्ट्रैक्ट में प्लेन वनीला स्वैप के अंदर मार्केट में एआईसी रेट बोला जाता है, all in cost rate, all in cost rate आपका प्रैक्टिकल लाइफ में लिखा जाएगा all in cost rate in in this swap is eight percent. इसका मतलब यह है कि स्वैप के अंदर जो भी फिक्स्ड रेट पेयर है ना वो एट परसेंट पे पेमेंट करेगा। अल्टीमेटली टेक्निकल लैंग्वेज में फिक्स्ड अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट को ऑल इन कॉस्ट बोला जाता है। एन का मतलब notional principal amount, AIC question में आ जाए अब एआईसी या ऑल इन कॉस्ट, समझ जाना फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट गिवन है और कुछ भी नहीं है, ये टाइम पास की वर्डिंग है। ऑल इन कॉस्ट यानी that is fixed interest rate multiply by अब कितने दिन का इंटरेस्ट, अरे भाई नंबर ऑफ डेज भी तो चाहिए, divide by 360, number of days चाहिए ना, इंटरेस्ट रेट तो पर एनम होती है। कितने दिन का इंटरेस्ट, सिक्स मंथ्स की बात हो रही थी हमारे को, तो फर्स्ट जनवरी से थर्टी जून, सिक्स मंथ्स का। अब यहाँ पे मंथ्स में तो कैलकुलेशन नहीं करनी, डेज में करनी है, तो डेज सर निकालते हैं। सर जनवरी में thirty one days, February twenty eight, March thirty one, April thirty, May thirty one और जून थर्टी, टोटल 181 डेज। सर अगर लीप ईयर हो, अरे भाई फेब्रुअरी में ट्वेंटी नाइन हो जाएगा, एक्सेप्शन दिमाग में मतलब अगर हुई तो देख लेंगे वो भी, ठीक है। तो 181 डेज, तो सर यहाँ 181 डेज ले लो, 181 बाई थ्री सिक्सटी नहीं। अब दूसरी अजम्पशन, इस स्वैप की दूसरी अजम्पशन, अरे सर कितनी अजम्पशन बताओगे इस स्वैप में, बस यही इंपॉर्टेंट है कि अजम्पशन आपको पता होनी चाहिए जो मार्केट में चलती है। मार्केट में इसमें एक ये अजम्पशन चलती है कि जो फिक्स्ड रेट पेयर है, फिक्स्ड रेट पेयर है इस स्वैप में जो इंटरेस्ट पे करेगा वो ये मानते हुए करेगा कि एक महीने में थर्टी डेज होते हैं, एक महीने में सिर्फ थर्टी डेज होते हैं, इससे ज़्यादा नहीं होते। यानी ये जनवरी मंथ का इंटरेस्ट पे करेगा तो थर्टी डेज के अकॉर्डिंग ही करेगा, ये फेब्रुअरी मंथ का इंटरेस्ट पे करेगा तो भी थर्टी डेज के अकॉर्डिंग ही करेगा, चाहे उसमें ट्वेंटी एट ही क्यों ना हो एक्चुअल में। यानी हर मंथ में थर्टी डेज अज्यूम करके ये इंटरेस्ट पे करेगा। तो सिक्स मंथ है, फर्स्ट जनवरी टू थर्टी जून, तो थर्टी इंटू सिक्स यानी वन एट्टी डेज का ये इंटरेस्ट पे करेगा। सर ये मार्केट में स्टार्टिंग से प्रैक्टिस चलती आ रही है, वही आज भी फॉलो करी जाती है और वही हम क्वेश्चंस में भी फॉलो करेंगे।
समझ में आया? बस यही ध्यान रखना है। N into A I C into number of days till settlement date divide by three sixty. N A I C समझा दिया, number of days are taken by assuming thirty days in a month, खत्म। बहुत आसान है, बस ये अजम्पशन पता होनी चाहिए। अब interest payment floating rate payer कितना करेगा? सेम वही principal amount notional N into floating interest rate market में कितनी हुई वो तो वही ले लेंगे, floating interest rate into number of days by three sixty. यहाँ पे भी सर वही थर्टी डेज अज्यूम करके वन एटी डेज ले लेना है, यहाँ पे वो नहीं चलेगा। अरे सर क्या है, बस यही है इसके अंदर जो ध्यान रखना है। तीन अजम्पशन, पहली इंटरेस्ट नंबर ऑफ डेज के अकॉर्डिंग निकलेगा, एक साल में थ्री सिक्सटी डेज अज्यूम करे जाते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में, वही क्वेश्चंस में चलेगा। दूसरा, फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट पेयर एक महीने में थर्टी डेज मानते हुए इंटरेस्ट पे करेगा, लेकिन फ्लोटिंग रेट पेयर हर महीने में जो एक्चुअल नंबर ऑफ डेज होंगे उसके अकॉर्डिंग इंटरेस्ट पे करेगा। इसके केस में कोई अजम्पशन नहीं चलेगी कि एक महीने में थर्टी डेज अज्यूम करें, एक्चुअल नंबर ऑफ डेज के अकॉर्डिंग इंटरेस्ट। जैसे जनवरी में थर्टी वन है तो थर्टी वन ही लेगा, फरवरी में ट्वेंटी एट है तो वही लेगा, तो इसके अकॉर्डिंग वन एट्टी वन डेज, यानी ये वन एट्टी वन डेज के अकॉर्डिंग इंटरेस्ट पे करेगा फ्लोटिंग रेट पेयर। ये मार्केट में जनरल प्रैक्टिस चलती आ रही है, आपको फॉलो करना है। अब आपको लगेगा सर ये तो भेदभाव हो रहा है, फिक्स्ड रेट पेयर वन एट्टी डेज के अकॉर्डिंग इंटरेस्ट पे कर रहा है, फ्लोटिंग वाला बेचारा वन एट्टी वन के अकॉर्डिंग। क्या करें, मार्केट में जनरल कॉमन प्रैक्टिस है जो चलती आ रही है, देखो कॉमन प्रैक्टिस रिप्लेस नहीं करी जाती है, आप चाहो तो रिप्लेस कर सकते हो, प्रैक्टिकल लाइफ में कभी होगा तो वो चेंज हो जाएगा। पर जैसे मैं आपको बताता हूँ ना, इनके कोई रीजन लॉजिक ऐसे नहीं होते कि इस प्रैक्टिस के पीछे कोई लॉजिक भी है क्या। जैसे मैं आपको बताऊं कि शादियां होती हैं लोगों की, तो उनमें फंक्शंस होते हैं, तो शादी में बहुत तरीके के फंक्शंस हैं, बस लोग वो फॉलो कर रहे हैं। कुछ फंक्शंस ऐसे हैं जिनके लोगों को पता ही नहीं कि क्यों हो रहे हैं, किसी ने किसी रीजन रीजन की वजह से कभी स्टार्ट कर दिया होगा और वो बस आज चलता आ रहा है, ठीक है। कभी कोई चाहेगा तो वो बंद कर देगा, ठीक है, कभी बंद कर दिया तो कर दिया, बस फिर वो प्रैक्टिस चेंज हो जाएगी। सेम वही चीज़ इसमें, जैसे पहले दहेज प्रथा, सती प्रथा ये चलती थी, किसी ने किसी रीजन की वजह से कभी चालू करी होंगी, आज बंद है। तो एक प्रैक्टिस है जो मार्केट में बस चलती रहती है, वही चीज़ यहाँ पे भी काम करती है। अब सर यहाँ पे चलो प्रैक्टिस है, समझ में आ गया, पर जो बेचारा फ्लोटिंग रेट पेयर है उसके साथ तो भेदभाव हो रहा है ना। मैं आपको बताऊँ प्रैक्टिकल लाइफ में भेदभाव नहीं होता। प्रैक्टिकल लाइफ में सबको पता है कि मार्केट की प्रैक्टिस क्या है, फिक्स रेट पेयर थर्टी डेज के अकॉर्डिंग देगा, floating rate payer actual number of days, तो फ्लोटिंग रेट पेयर को नुकसान होगा। तो इसके लिए जब कॉन्ट्रैक्ट होता है ना स्वैप का, तो फिक्स रेट पेयर की जो रेट डिसाइड होती है ना कॉन्ट्रैक्ट में, वो पहले ही एडजस्ट कर ली जाती है उस अकॉर्डिंग। यानी मार्केट में आज के दिन सपोज सेवन पॉइंट नाइन परसेंट rate चल रही है, तो फिक्स रेट पेयर की कॉन्ट्रैक्ट में रेट लिख दी जाएगी एट परसेंट कि भाई तुझे एट परसेंट देना पड़ेगा फिक्स्ड रेट पे इंटरेस्ट, क्योंकि पहले ही एडजस्ट कर देंगे, वो जो भी होगा एडजस्टमेंट वो पहले ही करके रखते हैं दोनों, ठीक है। ये चीज़ है ताकि इनको कोई नुकसान ना रहे, ये मैंने आपको बता दिया। अब third step, net settlement amount difference कर लो, payment by fixed rate payer और floating rate payer, step one minus step two. Gain loss आप देख लोगे, फिक्स्ड रेट पेयर के अकॉर्डिंग देखना है तो मैंने पे कितना किया, मुझे रिसीव कितना हुआ, तो ज़्यादा रिसीव हुआ तो गेन, पे ज़्यादा हो गया तो लॉस, सिंपल सी बात है। कंप्लीट हो चुका है ये आपका प्लेन वनीला स्वैप।
अब सेकंड टाइप ऑफ स्वैप है plain vanilla overnight index swap, O I S swap भी बोलते हैं इसको शॉर्ट फॉर्म में। ये जो अपन ने अभी प्लेन वनीला स्वैप ऊपर पढ़ा था ना, उसी की एक्सटेंडेड फॉर्म है, उसी का ही नया मॉडल है, नया वर्जन है, और कुछ भी नहीं है, उसी का ही नया मॉडल है। यानी किसी चीज़ का नया मॉडल होता है तो बेस फीचर तो वही रहते हैं ना, तो सेम इसमें प्लेन वनीला स्वैप में जो फीचर्स है ना सेम एज इट इज रहेंगे, बस एक एक्स्ट्रा एक एक्स्ट्रा एडिशनल फीचर है। वो एडिशनल फीचर पता है क्या है? आपने प्लेन वनीला स्वैप में नोटिस किया कि जो बेचारा फ्लोटिंग रेट पेयर है ना, उसके साथ भेदभाव हो रहा था, वो नुकसान में जा रहा था। तो plain vanilla overnight index swap में फ्लोटिंग इंटरेस्ट पेयर के साथ एक और भेदभाव किया जाएगा, एक और नुकसान दिया जाएगा इसको। प्लेन वनीला स्वैप वाले सारे फीचर तो हैं ही, इसके अलावा इसके साथ एक और भेदभाव किया जाएगा। क्या भेदभाव किया जाएगा? फ्लोटिंग इंटरेस्ट पेयर का जो इंटरेस्ट है ना वो डेली बेसिस पे कंपाउंड होगा। नाम है इसका overnight swap, overnight index swap. Overnight यानी रातों रात, रातों रात, यानी फ्लोटिंग इंटरेस्ट पेयर जो है, जैसे अपने एग्जांपल में मिस्टर बी फ्लोटिंग इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग पेमेंट करेगा, तो वो जो पेमेंट करेगा ना, इंटरेस्ट पेमेंट कैलकुलेट करेगा पे करने के लिए, आज के दिन इंटरेस्ट निकालेगा, अगले दिन जो जीरो टाइम पे प्रिंसिपल था और इंटरेस्ट था उस पे इंटरेस्ट निकालेगा, उससे अगले दिन जीरो टाइम का प्रिंसिपल और दोनों दिन का इंटरेस्ट उस पे इंटरेस्ट निकालेगा, यानी डेली इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट भरेगा, डेली इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट भरेगा। बेचारे का इंटरेस्ट पे डेली कंपाउंडिंग होगी फ्लोटिंग रेट पेयर के पे। फिक्स इंटरेस्ट वाले का नॉर्मल सिंपल इंटरेस्ट, लेकिन फ्लोटिंग इंटरेस्ट पेयर का डेली कंपाउंडिंग होगी, डेली कंपाउंडिंग होगी। एग्जांपल से समझना एक बार। देखिए फ्लोटिंग इंटरेस्ट पेयर कैसे पे करेगा। फर्स्ट जनवरी को मान लो आज के दिन का निकालना है, तो टेन लाख के अमाउंट पे ten percent one by three sixty कर लिया पहले, तो पहले दिन का इंटरेस्ट। अब दूसरे दिन क्या होगा, सेकंड जनवरी को प्रिंसिपल जो था और वो जो इंटरेस्ट ये था, ये दोनों ले लो, इन दोनों पे टेन परसेंट एक दिन का वापस लगेगा, ये वापस टू सेवेंटी एट आ गया। यहाँ पे अमाउंट छोटा लिया अपन ने, अगर बड़ा अमाउंट लेते ना ये इंटरेस्ट चेंज हो जाता, ठीक है, तो वो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये सेम आने दो, अपने को कोई उससे दिक्कत की बात नहीं है। बाकी क्वेश्चन जो आता है ना उसमें बड़े अमाउंट रहेंगे तो अमाउंट डिफरेंट ही आएगा। फिर थर्ड थर्ड जनवरी को ये वाला अमाउंट प्लस ये इंटरेस्ट, इन टोटल पे टेन परसेंट एक दिन का लगेगा, ठीक है। यहाँ पे सर सेम ही तो इंटरेस्ट आ रहा है, नॉर्मली चलने देते, सेम इसलिए आ रहा है क्योंकि अमाउंट छोटा है। बाकी ओवर द पीरियड अगर अब आप नेक्स्ट डेट पे निकालोगे, मान लो यहाँ पे फोर्थ जनवरी अगर मैं दिखाऊँ तो अब बैलेंस कितना हो गया, थाउजेंड फाइव फाइव सिक्स पहले था टू सेवन एट, तो हो गया thousand eight thirty four into ten percent into one by three sixty. अब अगर आप ये अमाउंट निकालोगे तो ये अभी टू सेवन एट ही आ रहा है, ठीक है, अभी बहुत आगे जाके आएगा ये, तो कभी ये टू सेवेंटी नाइन भी हो जाएगा क्योंकि अमाउंट छोटा। अगर ये मैं करोड़ में अमाउंट लेता तो ये इंटरेस्ट चेंज होना चालू हो जाता, और ये फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट भी डेली चेंज होगी इस केस में, वो भी अपन कंसिडर करेंगे जब क्वेश्चन होता है इसका, ठीक है। बस ये ध्यान रखना है कि डेली इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट चार्ज होगा, इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट चार्ज होगा, ये आपको ध्यान रखना है plain vanilla overnight index swap के अंदर। Plain vanilla overnight index swap में इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट चार्ज होगा, ये आपको ध्यान रखना है, बस इसके अलावा और कुछ भी नहीं है फ्लोटिंग रेट पेयर के लिए। अब इसमें एक नोट मैंने लिखा है, ये नोट ध्यान से पढ़ लेना। कई बार क्वेश्चन में ऐसा बोलता है अज्यूम 365 डेज इन ईयर, और plain vanilla overnight index swap का क्वेश्चन आया। अब आप बोलोगे सर स्वैप में तो एक साल में 360 डेज अज्यूम करते हैं, मतलब 360 डेज लेके क्वेश्चन सॉल्व कराया, आपको जीरो मार्क्स मिलेंगे। क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट ने बोल दिया ना 365 डेज, तो फिर आप 365 डेज लेके ही इंटरेस्ट निकालना, फिर अपने कंसेप्ट का दिमाग भूल जाते हो। क्वेश्चन जो बोल देना वो फाइनल है, उसमें जो बोल दिया वो हम फॉलो करते हैं। बहुत जगह मैं बताता आ रहा हूँ, यहाँ पे मैंने लिख भी दिया क्योंकि आप ये फालतू गलतियां करते हो। फिर आप पेपर में लिख के आओगे और बोलोगे सर मैंने तो अपने 360 डेज के अकॉर्डिंग ही करके आ गया, मार्क्स मिलेंगे ना, जीरो मिलेंगे, फिर आप कुछ नहीं मिलना। इंस्टीट्यूट महान है, कुछ नहीं कर सकते, लिख दिया उन्होंने तो बस वो फॉलो कर लो, फिर उसमें दिमाग मत लगाओ, ये ध्यान रख लेना। ये कंप्लीट है टॉपिक। अब इसमें लास्ट टॉपिक देख लीजिए, use of interest rate swap to reduce the cost of borrowing. हम इंटरेस्ट रेट स्वैप को यूज में लेके अपनी बोरोइंग की कॉस्ट को रिड्यूस कर सकते हैं। बोरोइंग की कॉस्ट को वास्तव में रिड्यूस किया जा सकता है, हेजिंग बोल लो इसको एक तरीके से, स्वैप को यूज में लेके। अगर मुझे लोन लेना है ना, आज के दिन मार्केट में जो इंटरेस्ट रेट है उससे मुझे सस्ता लोन मिल सकता है अगर मैं स्वैप को यूज़ करूँ। ये वास्तव में होता भी है, मैंने प्रैक्टिकल लाइफ में इसमें काम भी किया, आपको बताया था। जो मेरी आर्टिकलशिप की फर्म थी उसमें एक क्लाइंट था, उन्होंने इंटरेस्ट रेट स्वैप किया था और इस पर मैंने ही वर्किंग करी थी, वैल्यूएशन वगैरह इस सब का जो भी वर्किंग थी। तो ये प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकली फीजिबल भी और प्रैक्टिकली कंपनीज करती भी हैं ये, क्योंकि इससे वास्तव में एक्चुअलिटी में आपकी इंटरेस्ट रेट कम हो जाती है, एक्चुअलिटी में आपकी इंटरेस्ट रेट कम हो सकती है, चांसेस होते हैं अगर ऐसा कुछ सिनेरियो बन जाए तो। अब ये होता कैसे है इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ फटाफट से, अब ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे यहाँ पे अपन रिवीजन के अंदर। इसमें क्या होता है, एक कंपनी है उसको तो मान लीजिए फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट पे लोन चाहिए और दूसरी कंपनी है उसे फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे लोन चाहिए, तो वो दोनों अपनी बोरोइंग कॉस्ट को रिड्यूस कर सकते हैं इंटरेस्ट रेट स्वैप में एंटर होके। दोनों अपनी इंटरेस्ट रेट कम कर सकते हैं इंटरेस्ट रेट में स्वैप होके, इंटरेस्ट रेट स्वैप में एंटर होके। देखो ये जो चीज़ है ना तभी एप्लीकेबल होगी जब एक कंपनी आज के दिन एग्जिस्ट कर रही है जिसे फिक्स इंटरेस्ट पे लोन चाहिए, एक कंपनी एग्जिस्ट कर रही है जिसे फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट पे लोन चाहिए, लगभग सेम अमाउंट का सेम टेन्योर का लगभग, ठीक है। तो ये प्रैक्टिकली मिलना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए मैंने बोला कि इसको यूज़ किया जा सकता है रेट कम करने के लिए, प्रैक्टिकली फिजिबल है, मिल जाता है ऐसा। वो कैसे मिलते हैं क्या मिलते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ऐसे सिनेरियो कम ही बन पाते हैं, इसलिए ज़्यादा पॉसिबल नहीं हो पाता। पर अगर इंटरेस्ट रेट स्वैप का सिनेरियो बनता है तो आपकी हंड्रेड परसेंट आपकी जो इंटरेस्ट रेट है उसमें कुछ ना कुछ तो कमी आएगी आएगी, आपकी कॉस्ट ऑफ बोरिंग रिड्यूस तो होगी होगी अगर आपने इंटरेस्ट रेट स्वैप आपका कॉन्ट्रैक्ट हो गया किसी पार्टी के साथ। अब कैसे होती है वो मैं एक एग्जांपल से समझाऊंगा आपको बाद में। टॉपिक देखिए क्लास में भी पहले अपन इसको एग्जांपल से समझते हैं, इस टॉपिक को तभी समझ आता है। देखिए ए और बी लिमिटेड दो कंपनी है और ये दोनों लोन ले सकती हैं किस इंटरेस्ट रेट पे। अब इसको मैंने एक एग्जांपल से समझाया था, एक बार बी लिमिटेड को भूल जाओ। ए लिमिटेड मार्केट में गई, आप बैंक वाले के पास लोन लेने के लिए इसको लोन की जरूरत थी, ए लिमिटेड को लोन की जरूरत थी फ्लोटिंग रेट पे। आ, ये ए लिमिटेड बैंक के पास गया लोन लेने और बैंक से बोला कि मुझे लोन चाहिए एक फिक्स अमाउंट का फिक्स टेन्योर का। तो बैंक वाले ने बोला कौन सी रेट पे लोगे भाई, फिक्स पे कि फ्लोटिंग पे? तो मैंने बोला कि भाई दोनों रेट बता दे। तो बैंक वाले ने मुझे ये रेट भी फिक्स की बताई और ये फ्लोटिंग की बताई। मैंने बोला ठीक है, एल प्लस पॉइंट फाइव जीरो यानी LIBOR plus point five zero seven percent fix की रेट।
ऐसे ही आज के दिन बी लिमिटेड जो है ना, वो भी बैंक वाले के पास गया और बोला कि भैया मुझे लोन चाहिए, वही लगभग सेम अमाउंट सेम टेन्योर का था इसका भी। और इससे भी पूछा भैया क्या रेट लगेगी फिक्स की फ्लोटिंग की, तो बैंक वाले ने इसे बोला फिक्स की 8.20% और फ्लोटिंग की एल प्लस 0.70%। सर ऐसा बैंक वाले ने आज के दिन ही बताया, लगभग सेम अमाउंट सेम टेन्योर के लोन पे। सर ऐसा क्यों, बैंक भेदभाव क्यों कर रहा है? बैंक दो लोगों को सेम टाइप का लोन सेम अमाउंट का सबको सेम अलग अलग इंटरेस्ट रेट क्यों बता रहा है? क्वेश्चन गलत है क्या? नहीं, प्रैक्टिकल लाइफ में ऐसा होता है, ऐसा होता है। ऐसा क्यों होता है उसका रीजन है। रीजन क्या है भाई, मैंने बताया था लोगों की क्रेडिट रेटिंग। ए लिमिटेड हो सकता है बैंक का परमानेंट कस्टमर हो, बैंक को अच्छा खासा बिजनेस देता हो और इसकी क्रेडिट रेटिंग अच्छी हो तो इसको इंटरेस्ट रेट कम बताता है बैंक। और बी लिमिटेड नया नया कस्टमर है, ज़्यादा इसका बिजनेस नहीं है, क्रेडिट रेटिंग इसकी ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो बैंक इसको ज़्यादा इंटरेस्ट रेट पे लोन दे रहा है। और प्रैक्टिकल लाइफ में भी यही होता है, ऐसे ही धंधा चलता है, बिजनेस ऐसे ही चलता है और कोई तरीका नहीं है बिजनेस चलाने का। बिजनेस ऐसे ही चलाया जाता है, कस्टमर वाइज देखा जाता है किस कस्टमर से क्या चार्ज करना है। समझ में आई बात? प्रैक्टिकल लाइफ में यही होगा। तो अब देखो क्या है, ए लिमिटेड जो है ना बैंक वाले को बोलता है कि भैया मेरे को तो चाहिए फ्लोटिंग रेट पे लोन। ए लिमिटेड क्या बोलता है, मेरे को तो चाहिए फ्लोटिंग रेट पे लोन। और बी लिमिटेड बोलता है मेरे को चाहिए फिक्स्ड रेट पे लोन। बी लिमिटेड बोलता है मेरे को चाहिए फिक्स्ड रेट पे लोन। इन दोनों की ये इच्छा है। तो ए लिमिटेड को तो मार्केट में सही रेट मिल रही है इंटरेस्ट की, इसको कोई दिक्कत की बात नहीं है क्योंकि इसकी क्रेडिट रेटिंग अच्छी है। पर बी लिमिटेड को पता है कि इसकी क्रेडिट रेटिंग अच्छी नहीं है, उसकी क्रेडिट रेटिंग अच्छी नहीं है इसलिए बैंक वाले ने उसको ज़्यादा इंटरेस्ट रेट बताई है, ये तो पता है बी लिमिटेड को। तो बी लिमिटेड अभी लोन कंफर्म करके नहीं आया और ना ही ए लिमिटेड अभी कंफर्म करके आया। बी लिमिटेड अपने घर पे आता है और थोड़ा परेशान है, अपने दोस्त को फ़ोन मिलाता है। उसका दोस्त खुशकिस्मती से पता कौन निकलता है, ए लिमिटेड। ए लिमिटेड इसका दोस्त निकलता है और ये अपने दोस्त को बोलता है यार आज मैं बैंक में गया था और मैंने बोला फिक्स इंटरेस्ट पे क्या लोन दोगे इतने अमाउंट का इतने टेन्योर का, तो उसने 8.2% इंटरेस्ट बताया। और आ, इसने बोला कि यार दोस्त तुझे भी पता है मेरी क्रेडिट रेटिंग अच्छी नहीं है, तो बैंक वाले ने मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट दी है, मार्केट में लोगों को कम ही इंटरेस्ट रेट देता होगा। तो ए लिमिटेड बोला भाई तू क्या बात कर रहा है, आज मैं भी सेम अमाउंट का पूछने गया था लोन, मुझे भी चाहिए था, अब बैंक वाले ने मुझे फिक्स इंटरेस्ट रेट का जो लोन है ना सेवन परसेंट पे बताया क्योंकि मेरी क्रेडिट रेटिंग अच्छी है, मेरी क्रेडिट रेटिंग अच्छी है। तो बी लिमिटेड ने ए लिमिटेड से रिक्वेस्ट करी, भाई एक काम करना, तू मेरे बिहाफ पे तू मेरे बिहाफ पे सेवन परसेंट पे लोन ले ले और मुझे दे दे, मैं तेरे को सेवन परसेंट दे दूंगा, तू बैंक को दे दे। तो ए लिमिटेड ने बोला भाई तू मेरा दोस्त है, मैं ले तो लूँ तेरे बिहाफ पे, लेकिन मुझे भी लोन चाहिए आज के दिन, मुझे भी लोन चाहिए, मुझे भी लोन चाहिए, मैं लोन आज के दिन मैं लोन ले लूँ पर मुझे भी चाहिए, पर मुझे फिक्स फ्लोटिंग रेट पे चाहिए। तो बी लिमिटेड ने बोला क्या दिक्कत है, तू फिक्स रेट पे ले ले बैंक वाले से लोन, वो मुझे ट्रांसफर कर देना, मैं तुझे सेवन परसेंट दे दूंगा, तो बैंक को वो देता रहना, और तेरा फ्लोटिंग रेट लोन एक अलग से ले ले बैंक वाले से। तो अब मैं प्रैक्टिकल लाइफ की एक बात और बताता हूँ, बैंक से जब आप लोन लेते हो ना, लोन पास करवाना बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ऐसा नहीं जाके बात कर ली दो मिनट में लोन मिल गया, ठीक है। एक टाइम पे एक ही लोन मिलता है, बहुत सारे कंडीशन डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब देने पड़ते हैं। एक टाइम पे ऐसे नहीं कि आपको दो तीन लोन एक बार में मिल जाते हैं, वो नहीं होते। तो मेरे को अभी एक टाइम पे एक ही लोन मिल सकता है, एक टाइम पे दोनों पार्टीज को एक एक लोन ही मिल सकता है।
तो बी लिमिटेड ने ए को बोला कि यार तो फिक्स रेट पे लोन लेके मुझे दे दे, मेरे को फ़ायदा हो जाएगा। ए ने बोला तेरे को तो फ़ायदा हो जाएगा, पर मैं क्या करूँ, मुझे भी तो पैसे की ज़रूरत है, मुझे भी तो पैसे की ज़रूरत है भाई, मुझे भी पैसे की ज़रूरत है, मुझे भी लोन चाहिए, मैं लोन ले लूँगा, वो तेरे को दे दूंगा, तेरे को तो फ़ायदा हो गया, तेरा इंटरेस्ट बच गया, तेरा तो काम हो गया, तू मेरा दोस्त है, मुझे कोई नुकसान नहीं हुआ, पर मेरे को लोन चाहिए, मेरे पास पैसा कहाँ से आएगा, मेरे पास पैसा कहाँ से आएगा। तो बी लिमिटेड ने इसको एक उपाय बताया, देख अगर तू मेरे बिहाफ पे, तू मेरे बिहाफ पे लोन ले लेगा, तू मेरे बिहाफ पे फिक्स रेट पे लोन ले लेगा, तो इस ट्रांजेक्शन में, इस ट्रांजेक्शन के अंदर अपने को 1.20% की बचत हो जाएगी। कितनी बचत हो जाएगी? 1.20% अपन बचा लेंगे, अपन बचा लेंगे, ये इतना, इतना इंटरेस्ट मेरे को बचेगा, बी लिमिटेड ने बोला। वो बोला, मैंने बोला कि भाई वो तेरे को बचेगा, सही बात है, लेकिन मेरे को जो लोन चाहिए उसका बता। तो बी लिमिटेड ने क्या बोला, तू तो ले ले फिक्स रेट पे लोन और मैं ले लेता हूँ फ्लोटिंग रेट पे लोन। ए लिमिटेड ने बोला भाई सुन, चल मैं फिक्स रेट पे लेता हूँ तो 1.2% की बचत होगी, पर तू अगर फ्लोटिंग रेट पे लोन लेता है और मुझे ट्रांसफर करता है तो भाई मेरे को फ्लोटिंग रेट पे सस्ता मिल रहा है, देख एल प्लस पॉइंट फाइव तेरे को एल प्लस पॉइंट सेवन पे मिल रहा है। ऐसा मैंने बी लिमिटेड को बोला। बी ने बोला भाई सुन तो सही, अगर मैं फ्लोटिंग रेट पे लोन लेता भी हूँ, मैं ले लेता हूँ बी लिमिटेड, मैं फ्लोटिंग रेट पे लोन ले लेता हूँ, इस रेट पे ले लेता हूँ मैं लोन, और वो लोन तेरे को ट्रांसफ़र कर दूंगा, तो फ्लोटिंग इंटरेस्ट मेरे को देता रहना, मैं आगे बैंक को दे दूंगा। तो दोनों के पास लोन भी आ गया। तो अब यहाँ पे देख, यहाँ पे नुकसान तो हो रहा है, साफ साफ दिख रहा है नुकसान हो रहा है। ए लिमिटेड फ्लोटिंग पे लेता तो एल प्लस पॉइंट फाइव पे मिलता, बी लिमिटेड लेगा तो एल प्लस पॉइंट सेवन पर भाई यहाँ पे पॉइंट टू जीरो परसेंट का नुकसान हो रहा है, पॉइंट टू जीरो परसेंट का लॉस हो रहा है, लेकिन प्रॉफिट हमें one point two zero percent का होगा ना, ये भी तो देख ओवरऑल ट्रांजेक्शन में। तो फिर भी नेट वन परसेंट का अपने को फायदा होगा भाई, नेट वन परसेंट का अपने को फायदा होगा। तो ए लिमिटेड ने बोला भाई वो तो तुझे हो रहा है, मेरे को थोड़ी। तो बी लिमिटेड ने बोला भाई सुन, इस वन परसेंट को अपन आपस में बांट लेंगे, अपन आपस में एक रेशियो में बांट लेंगे, सपोज आधा आधा, पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव या कोई अदर रेशियो कि भाई सिक्सटी परसेंट ए लिमिटेड तू रख लेना, point six zero, point four zero percent मैं रख लूंगा ये बेनिफिट। यही होता है स्वैप, यही होता है स्वैप। अभी कैसे होता है बेनिफिट, कैसे बटेगा, क्या बटेगा, बस यही समझना है आपको। अब इसको थोड़ा सा और समझाता हूँ इसी चीज़ को मैं, और फिर मैं दिखाऊंगा प्रैक्टिकली ये प्रोसेस होता कैसे। देखो तो ए लिमिटेड को क्या चाहिए था, देखो ए लिमिटेड को चाहिए था फ्लोटिंग, बी को चाहिए था फिक्स, पर इन्होंने क्या डिसाइड किया कि ए लिमिटेड फिक्स ले लेगा और बी ले लेगा फ्लोटिंग ले लेगा। बी कौन सा ले लेगा, फ्लोटिंग ले लेगा, जिससे इनको फायदा हो जाएगा। कैसे होगा आप ध्यान से सोचना। अगर ये दोनों पार्टीज, अब सोचना कैलकुलेशन में वापस से दिखाऊंगा और भी लॉजिकल तरीके से, दोनों पार्टीज को जो जो लोन चाहिए था डायरेक्टली अगर वो बैंक के पास जाके वही लोन ले लेते तो इनको टोटल कॉस्ट क्या पड़ती है इंटरेस्ट के टर्म में, टोटल देखना 8.2% और एल प्लस पॉइंट फाइव टोटल करना, L plus point five plus eight point two यानी L plus eight point seven percent total cost की बात कर रहे हैं दोनों पार्टीज का मिला के।
लेकिन अगर ये दोनों स्वैपिंग कर लेते हैं, यानी जो लोन चाहिए उसके अलावा दूसरा लोन ले लें और आपस में इंटरचेंज कर लें, स्वैप कर लें, तो इसमें सेवन परसेंट पड़ेगी और L plus point seven, total करना कितना हुआ, seven plus L plus point seven, L plus seven point seven zero percent. यहाँ पे देखो अगर डायरेक्टली लेते तो L plus eight point seven percent पड़ती, स्वैप के through L plus seven point seven percent. साफ साफ इन दोनों के बीच में डिफरेंस देख लो कितना दिख रहा है, एल से L cancel, eight point seven minus one seven point seven यानी वन परसेंट का गेन। अभी यही तो वेरीफाई कराया था वन परसेंट का गेन, तो वन परसेंट का गेन साफ साफ दिख रहा है अगर हम स्वैप कर लेते हो। समझ में आए तो ठीक है, वरना रेगुलर देखना बैच वापस कॉन्सेप्ट के लिए पूरा वापस से फिर भी मैंने बताया, क्योंकि ये टॉपिक एग्जाम के लिए तो फ्री के मार्क्स का है, एग्जाम के लिए तो अभी स्टेप दूंगा फ्री में मार्क्स आएंगे, पर कंसेप्ट फिर भी बता रहा हूँ मैं, कंसेप्ट में दिक्कत आती है लोगों को। तो वन परसेंट का गेन हुआ और ये आपस में बांट लेंगे, इनकी इंटरेस्ट कॉस्ट कम हो जाएगी, इनकी इंटरेस्ट कॉस्ट कम हो जाएगी, कितनी होगी क्या होगी वो सब भी मैं समझाऊंगा, बस इतना ही प्रोसेस एक बार समझो, बस यही चीज़ है मेन, तो यही था इसके अंदर। स्वैप में गेन नजर आ रहा है और वो गेन आपस में बांट लिया जाएगा। अब देखिए आप लोग, सर ये सब कहानी तो आपने सुना दी, पर क्या ऐसा प्रैक्टिकली फीजिबल है कि दोनों कंपनीज को सेम टाइम पे सेम अमाउंट का सेम टेन्योर का लगभग लोन चाहिए, है ना, अलग अलग इंटरेस्ट रेट पे, एक को फ्लोटिंग एक को फिक्स, और वो दोनों एक दूसरे के दोस्त भी निकले? प्रैक्टिकली ये फीजिबल नहीं है, एक दूसरे के दोस्त निकले बिल्कुल फीजिबल नहीं है, बहुत रेयर कोइंसिडेंस है ये, तो हो जाए तो अच्छी बात है, कर लो भाई। तो प्रैक्टिकली कैसे होगा सर? प्रैक्टिकली है ना, बैंक वाले जो है, बैंक वाले ये धंधा भी करवाते हैं, बैंक वाले लोगों को क्रेडिट रेटिंग के बेसिस पे अलग अलग इंटरेस्ट रेट पे लोन दे देते हैं और उसके बाद उनकी स्वैपिंग करवा देते हैं, उनके बाद उनका स्वैपिंग का धंधा भी करवाते हैं, बैंक वाले स्वैपिंग का काम भी करवाते हैं, इन्हें बोलते हैं फिर स्वैप बैंक। कोई भी बैंक के पास चले जाओ आप, लोन किसी और बैंक से ले लो, स्वैपिंग किसी और से करा लो, करवा देते हैं अगर अवेलेबल है सिनेरियो। तो अब बैंक वाले ने बोला कि मैं ना मिलवा दूंगा, ए लिमिटेड बैंक वाले के पास गया कि स्वैपिंग हो सकती है क्या, बी लिमिटेड गया, ए और बी आपस में एक दूसरे को नहीं जानते, पर स्वैप बैंक इनको बीच में कोऑर्डिनेट करेगा और ये कमीशन खाएगा, बीच में फ्री में नहीं बैठा है, कमीशन खाएगा। तो स्वैप में एक परसेंट का गेन दिख रहा था ना, अब स्वैप बैंक क्या बोलेगा, मुझे भी चाहिए, ठीक है। मैंने बताया था ना जैसे लुखा छिपी मूवी में पंकज त्रिपाठी जो है, जब कार्तिक आर्यन बैठा होता है किसी के साथ, वो उसके पीछे पीछे आता है, वो देखता है ये फ़ायदा ले रहा है, तो वो भी आके बोलता है मुझे भी चाहिए, मुझे भी चाहिए। तो ऐसे स्वैप बैंक बीच में उछलता उछलता आया, देखा कि ए और बी लिमिटेड को अपनी इंटरेस्ट कॉस्ट कम करना है, तो ये बीच में उछलता आके क्या बोलता है मुझे भी चाहिए, क्योंकि इन दोनों को तो मिलवाएगा यही, तो ये भी लेगा कमीशन, ये भी लेगा कमीशन। बोल रहा है देखो वन परसेंट का तुम्हें स्वैप में फ़ायदा हो रहा है ओवरऑल, मेरे को तुम पॉइंट ट्वेंटी परसेंट का कमीशन दे दो, यानी point eight zero percent net gain फिर भी दिख रहा है ना, हम बोलेंगे डन कर भाई, पॉइंट एट जीरो परसेंट का नेट गेन हम आपस में बांट लेंगे। मान लो इक्वल इक्वल बांटा तो point four zero percent, point four zero percent, समझ में आया, बस खत्म, यही स्वैप है, यही स्वैप है। तो बस इस एग्जाम्पल से देख लीजिए, दोनों पार्टीज के लिए लोन की इंटरेस्ट रेट बताई, ए लिमिटेड को फ्लोटिंग पे चाहिए, बी को फिक्स पे चाहिए। ये क्वेश्चन एक तरीके से ये एग्जाम्पल ही क्वेश्चन है आपका, ऐसे ही क्वेश्चन आता है। स्वैप बैंक जो है स्वैप अरेंज करा सकता है, पर उसको ट्वेंटी बेसिस पॉइंट्स का कमीशन चाहिए। सर बेसिस पॉइंट, अरे भाई बेसिक्स ऑफ AFM से बता रहा हूँ, हंड्रेड बेसिस पॉइंट्स यानी वन परसेंट, ट्वेंटी बेसिस पॉइंट यानी पॉइंट टू जीरो परसेंट।
गेन जो आएगा स्वैप में फिर वो दोनों पार्टीज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगी, क्वेश्चन में लिखा है। अब बताइए क्या स्वैप जो है वो बेनिफिशियली अरेंज किया जा सकता है? अगर नेट गेन आया तो किया जा सकता है, अगर गेन नहीं आया, मान लो कुछ गेन आया ही नहीं, लॉस आया या जीरो आया तो स्वैप नहीं हो सकता। तो अब वो बताना आपको सबसे पहले। तो स्टेप वन में आप वही निकालोगे, determining whether swap is beneficial. कैसे देख लो, अगर हम रिक्वायर्ड लोन को डायरेक्टली लेते तो टोटल Interest RATE क्या पड़ती, रिक्वायर्ड लोन क्या था, ए का फ्लोटिंग और बी का फिक्स, टोटल कर लो। अगर हम स्वैप के थ्रू जाएं यानी अदर लोन की Interest RATE, ए ले लेगा फिक्स पे, बी ले लेगा फ्लोटिंग पे, उसका टोटल। तो टोटल गेन आपको दिख रहा है वन परसेंट पर स्वैप बैंक भी अपना कमीशन मांगेगा, मुझे भी चाहिए करके पॉइंट टू परसेंट, तो नेट गेन कितना हो गया पॉइंट एट जीरो परसेंट, यानी स्वैप बेनिफिशियल है। इस नेट गेन को दोनों पार्टी इस क्वेश्चन में लिखा है इक्वली बांट लेंगे, यानी point four zero point four zero percent खत्म। दूसरा क्या पूछा है, अगर स्वैप बेनिफिशियल है यानी एंड इफ यस, अगर हाँ तो आपको कैलकुलेट करनी है net interest rate cost of loan to both companies by using swap. दोनों कंपनीज को नेट Interest RATE की कॉस्ट क्या पड़ी अब स्वैप यूज करने पर, क्या कॉस्ट पड़ी, बहुत आसान है। देखो दोनों को पॉइंट फोर जीरो परसेंट का बेनिफिट मिल रहा है ना स्वैप में। अब देखो ए को कौन सा लोन चाहिए था, अब वही देखना है, ए को कौन सा लोन चाहिए था, फ्लोटिंग। तो ए अगर फ्लोटिंग रेट लोन लेता तो मार्केट में रेट क्या पड़ती है ए को, एल प्लस पॉइंट फाइव, इसमें इसको पॉइंट फोर परसेंट का बेनिफिट मिल गया अब स्वैप के थ्रू। तो इसकी सेकंड स्टेप, बस दो स्टेप में आंसर आता है इसका। Second step calculation of net interest rate cost of loan by using swap. A limited के लिए फ्लोटिंग Interest RATE मार्केट में एप्लीकेबल क्या है, L plus point five minus share in net gain point four, तो एल प्लस पॉइंट टेन परसेंट इसको कॉस्ट पड़ेगी। और बी लिमिटेड को कौन सा लोन चाहिए था, fixed interest. Fixed interest rate B limited के लिए मार्केट में क्या थी, एट पॉइंट टू परसेंट। स्वैप में बेनिफिट कितना मिला, पॉइंट फोर परसेंट, तो eight point two minus point four, तो ये share in net gain less किया तो आ गया सेवन पॉइंट एट परसेंट, ये इसकी कॉस्ट है। तो यहाँ ये टॉपिक पूरा कंप्लीट है। मैं प्रोसीजर एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने एक लॉजिक दिया था, कुछ लोग यहाँ पे थोड़ा उल्टा सीधा सोचेंगे तो वो बोलेंगे कि सर ए लिमिटेड ने फ्लोटिंग रेट पे तो लोन लिया ही नहीं, उसने तो फिक्स पे लिया है, फ्लोटिंग रेट पे तो बी ने लोन लिया, तो एल प्लस पॉइंट सेवन में तो पॉइंट फोर माइनस करो ना। नहीं भाई, ए को ये जो नेट गेन आया है ना, ये अपने को उसके खुद की मार्केट Interest RATE पे है। यहाँ पे जो वो पॉइंट टू परसेंट का जो लॉस वगैरह था वो यहाँ एडजस्ट कर चुके, देखो ठीक है, उन सब का इम्पैक्ट दे चुके। ये भी मैं वेरीफाई करा दूंगा, चाहे क्लास में करवाया था मैंने, इसी तरीके से चलेगा। सेकंड स्टेप में जो आपको मार्केट में लोन चाहिए था उसकी Interest RATE देखो आपकी खुद की, उसमें से शेयर इन नेट गेन ले हुए आप, आपके ऊपर जो एप्लीकेबल रेट है उसमें आप नेट गेन का शेयर मांगोगे। ऐसा नहीं सामने वाला जो रेट पे लोन ले रहा है उस पर शेयर इन नेट गेन करोगे। आपको जो लोन चाहिए था उस पर मार्केट में क्या रेट है उसमें नेट गेन का शेयर लोगे, उसमें बेनिफिट लोगे आप, ठीक है। वेरीफाई चाहिए वापस करा दूंगा, एक बार टॉपिक देख लो। तो स्टेप्स क्या फॉलो होंगे, सेम वही। सबसे पहले बताइए बेनिफिशियल स्वैप है क्या। अगर दोनों पार्टी रिक्वायर्ड लोन डायरेक्टली लेती है टोटल Interest RATE परसेंट, दोनों पार्टी स्वैप के लिए जाती है नहीं interest rate of other loan, total interest percent, total gain या लॉस, स्वैप बैंक का कमीशन हटा दो तो net gain loss, net gain आता है तो बेनिफिशियल स्वैप किया जा सकता है, अदरवाइज नहीं। ये नेट गेन को दोनों पार्टी स्वैप डील में बांट लेंगी जो भी एग्रीमेंट में लिखा है उस अकॉर्डिंग।
Second step, net interest rate cost क्या पड़ी स्वैप में वो देख लीजिए। जो पार्टी जिसको फिक्स रेट पे लोन लेना था तो उसको फिक्स रेट जो भी एप्लीकेबल थी मार्केट में minus share in net gain. वो पार्टी जिसको फ्लोटिंग रेट पे लोन लेना था तो उसके ऊपर मार्केट में floating rate applicable minus share in net gain. Complete swap. मैं एक बार लॉजिक बता ही देता हूँ चलो इसका कि ये इसी तरीके में कैसे स्वैप बन गया। तो मैंने एक एग्जाम्पल से बताया था, फटाफट समझो, ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे। देखो ए को चाहिए था फ्लोटिंग रेट पे लोन, लेकिन स्वैप कर रहा है तो ये फिक्स्ड लोन ले लेगा मार्केट में सेवन परसेंट पे। बी को चाहिए था फिक्स रेट पे लोन, तो स्वैप कर रहा है तो मार्केट में लोन ले लिया था इसने फ्लोटिंग रेट पे L plus point seven percent पे। क्लियर। अब देखिए बी लिमिटेड जो है हमारे जो लास्ट में नेट इंटरेस्ट रेट कॉस्ट आई उसमें बी लिमिटेड की फिक्स इंटरेस्ट रेट पे कितनी पड़ रही थी, सेवन पॉइंट एट परसेंट। तो बी लिमिटेड ने फ्लोटिंग लोन ले लिया तो वो फ्लोटिंग लोन उसको चाहिए नहीं, वो स्वैप बैंक को दे देगा, स्वैप बैंक ले जाके ए को दे देगा क्योंकि ए को फ्लोटिंग चाहिए था। ऐसे ही ए ने फिक्स रेट लोन लिया, वो ए को चाहिए नहीं, ये ले जाके स्वैप बैंक को दे देगा, स्वैप बैंक ले जाके बी लिमिटेड को दे देगा फिक्स रेट लोन क्योंकि उसी को चाहिए था। समझ में आया, क्लियर है इतनी बात। अब देखिए बी लिमिटेड ने फिक्स रेट लोन स्वैप के थ्रू ले लिया तो स्वैप बैंक को इसको फिक्स इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आगे। कितना, इसको कितनी कॉस्ट पड़ रही थी, सेवन पॉइंट एट परसेंट। एक बार ये अपन ले लेते हैं वेरीफाई करवाने के लिए, सेवन पॉइंट एट परसेंट ये स्वैप बैंक के पास आ गया seven point eight percent. Swap bank इस फिक्स इंटरेस्ट में से आगे ए लिमिटेड को ट्रांसफर करेगा कितना, सेवन परसेंट। अरे ए लिमिटेड को सेवन ही क्यों देगा सर, सेवन पॉइंट एट मिला है तो। अरे भाई ए लिमिटेड जो है उसको अपने लेंडर को सेवन परसेंट फिक्स इंटरेस्ट देना है, जबकि ए लिमिटेड को फिक्स लोन चाहिए नहीं था तो उसको तो पूरा सेटल करना है, लेंडर से उसको कोई लेना देना नहीं। ये स्वैप बैंक को बोलेगा देख भाई मैंने फिक्स लोन लिया था वो तेरे को आगे दे दिया, उसका इंटरेस्ट मुझे दे ताकि मैं अपने लेंडर को सल्टा सकूँ, ठीक है, मुझे उससे लेना देना नहीं है। तो सेवन परसेंट इसको स्वैप बैंक आगे ट्रांसफर कर देगा ताकि इसका सेटलमेंट कर सके, तो इसका सेटलमेंट हो जाएगा। समझ में आया। और इसने बी लिमिटेड से सेवन पॉइंट एट परसेंट ले लिया, स्वैप बैंक ने यहाँ कितना कमा लिया, point eight zero percent profit, seven point eight में से सेवन ट्रांसफर करके। अब देखो बी लिमिटेड जो है उसने भी तो फ्लोटिंग रेट लोन लिया हुआ है, उसका फ्लोटिंग का इंटरेस्ट उसे पे करना है, वो कहाँ से आएगा, ए लिमिटेड से, क्योंकि बी लिमिटेड ने जो फ्लोटिंग रेट लोन लिया था वो स्वैप बैंक को ट्रांसफर कर दिया था, स्वैप बैंक ने ए लिमिटेड को दे दिया था। तो अब ए लिमिटेड अपना फ्लोटिंग पे इंटरेस्ट किसको पे करेगा, स्वैप बैंक को। ए लिमिटेड को नेट इंटरेस्ट कॉस्ट अपने एग्जाम्पल में कितनी पड़ी, एल प्लस पॉइंट टेन, ये इतना पे करेगा। स्वैप बैंक आगे जाके फ्लोटिंग इंटरेस्ट बी लिमिटेड को कितना देगा, एल प्लस पॉइंट टेन नहीं, अरे भाई बी लिमिटेड को तो अपने लेंडर को एल प्लस पॉइंट सेवन देना है ना। बी लिमिटेड बोलेगा देखो भैया फ्लोटिंग रेट लोन से मुझे लेना देना नहीं था, मुझे तो फिक्स चाहिए था, फ्लोटिंग रेट लोन पे लेंडर को एल प्लस पॉइंट सेवन देना है मुझे, तो आप मुझे एल प्लस पॉइंट सेवन ही दो। तो स्वैप बैंक से ये एल प्लस पॉइंट सेवन कलेक्ट करेगा और इसका नेट सेटलमेंट हो जाएगा, ये खत्म ट्रांजेक्शन। समझ में आया। तो इस ट्रांजेक्शन में स्वैप बैंक को क्या हुआ, देखो एल प्लस पॉइंट टेन आया, गया कितना एल प्लस पॉइंट सेवन, यानी पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट का यहाँ इसने लॉस करवा लिया। तो नेट स्वैप बैंक ने अपना पॉइंट टू जीरो परसेंट का प्रॉफिट रख लिया। पूरा स्वैप का ट्रांजेक्शन कंप्लीट, देखो सब चीज़ों का सेटलमेंट हो चुका है। स्वैप बैंक को पॉइंट टू जीरो परसेंट का प्रॉफिट आ चुका है, देखो वापस से चाहे दिखा देता हूँ, पूरा स्वैप कंप्लीट हो चुका है ट्रांजेक्शन।
अगर यहाँ आप देखोगे तो जो ए लिमिटेड है उसको सेवन परसेंट फिक्स मिल गया था और सेवन परसेंट फिक्स लेंडर का उसने सेटल कर दिया। बी लिमिटेड को एल प्लस पॉइंट सेवन मिल गया था और फ्लोटिंग लेंडर का उसने सेटल कर दिया था। बी लिमिटेड ने बस इतना अल्टीमेटली फिक्स रेट पे इंटरेस्ट पे किया जो उसको फिक्स लोन चाहिए था, स्वैप में हो गया, और ए को फ्लोटिंग चाहिए था तो उसने अल्टीमेटली स्वैप में इतना पे किया। और ये सब करने पे स्वैप बैंक को अल्टीमेटली नेट प्रॉफिट point two zero percent का हुआ, यानी अल्टीमेटली पूरा स्वैप स्ट्रक्चर हो गया, यानी ये जो रेट अपन ने निकाली ना एकदम करेक्ट है। तो ये रेट आते कैसे हैं, जो रेट हमारे ऊपर एप्लीकेबल है जिस पे हमें लोन चाहिए उसमें से हम शेयर इन नेट गेन हटाते हैं। बाकी डिटेल लॉजिक रेगुलर लेक्चर में हो ही रखा है। बस इतना ही था इस टॉपिक में, और इसी के साथ आपका ये पूरा interest rate risk management chapter के कंसेप्ट मैंने आपको डिटेल में रिवाइज करा दिए हैं। आपको इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं आई होगी। तो अब आप लोग नोट्स एक बार पढ़ लीजिएगा, और फिर वही जो भी आप में से क्लास स्टूडेंट हैं तो आप जो QUESTION BANK के सॉल्यूशंस मैंने आपको क्लास में कराए थे वो सब आप उससे गो थ्रू करना, सॉल्यूशन जो अपने लिखे थे उन्हीं से रिवाइज करना, डायरेक्टली सॉल्यूशन देखोगे नहीं होगा। और जो स्टूडेंट केवल रिवीजन वीडियो अटेंड कर रहे हैं, जिन्होंने मेरी क्लास वगैरह नहीं ली है, कहीं और से पढ़ा है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। रिवीजन वीडियो सुना है, पूरा डिटेल में मैंने कंसेप्ट बताया है, नोट्स पढ़ना और QUESTION BANK के सॉल्यूशन पहले खुद से बनाना, डायरेक्ट कोई भी सॉल्यूशन नहीं देखेगा, पहले खुद से सॉल्व करना है स्टेप्स के अकॉर्डिंग, फिर अपना आंसर मैच कर लेना। डायरेक्ट देखोगे ना तो ऊपर नीचे चीज़ें दिखेंगी, फिर आप लोग मुझे मैसेज करोगे सर ये क्या कर दिया, ठीक है। फिर मैं यही बोलूँगा या तो आप जो क्लास में मैंने क्लास वाले स्टूडेंट है तो क्लास सॉल्यूशन देखें, जो क्लास वाले नहीं है तो आप लोग फिर पहले अपना सॉल्यूशन खुद स्टेप से करो जो मैंने बताया, फिर मैच करो, फिर भी डाउट आए तो फिर मुझे मैसेज करो। तो आपको ये प्रोसीजर फॉलो करना है, ऐसा नहीं कि बस रिवीजन वीडियो सुना और डायरेक्टली जो टीचर से जहाँ से भी आपने पढ़ा होगा उनकी बुक से या मॉड्यूल से या QUESTION BANK से आपने क्वेश्चन देखा और वहीं से आप मैच करने लगे कि सर कैसे मैच कराएँ, तो फिर आपका कुछ नहीं होगा, फिर तो कोई सेंस ही नहीं बनेगा। आपको खुद से सॉल्यूशन करने पड़ेंगे। और जिन्होंने क्लास ले रखी है आप क्लास वाले सॉल्यूशन रेफर करना, वही अल्टीमेटली रिवीजन में हेल्प करेंगे। वो पूरे डिटेल में आपको करवा रखे मैंने अच्छे से, अभी रेफरेंस के लिए यूज़ में भी लिया था मैंने एक दो क्वेश्चन का, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, बहुत ईजीली ये चैप्टर हो जाएगा, एकदम सिंपल सा चैप्टर था, सारा अच्छे से मैंने समझा दिया। तो आपको अगर अच्छा लगा हो तो आप ज़रूर जो वीडियो है उसको लाइक भी करना, कमेंट में आप बता दीजिएगा कुछ भी हो, और अगर कोई क्वेरी वगैरह हो तो वो भी आप कमेंट्स में ही डाल देना चाहिए। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने जूनियर्स वगैरह को, फ्रेंड्स वगैरह को आप सजेस्ट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। तो बस आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much. Hare Krishna.